Hello guys, what's up, क्या हाल चाल है सबके? I hope all of you are fine. This is your NV sir and start करेंगे आज का वन शॉट। आज का जो वन शॉट है that is on the chapter determinants. ठीक है, तो determinants को एकदम कंप्लीट हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो अगर किसी ने नहीं भी पढ़ रखा है तो भी डेफिनेटली आप ये वाला जो लेक्चर है इसको अटेंड कर सकते हो। बहुत ही डिटेल में हम इसको करने वाले हैं, प्लस बहुत सारे रिसेंट ईयर के जो क्वेश्चन है उसको भी हम सॉल्व करेंगे। इनफैक्ट jee main और एडवांस लेवल दोनों के लिए ये जो वन शॉट है वो सफिशिएंट रहेगा। तो डेफिनेटली आप ये जो पूरा लेक्चर है उसको देखना and I I can guarantee you कि आपका जो टॉपिक है वो बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे कवर हो जाएगा। ठीक है, तो सब कुछ हम कवर करने वाले हैं, थ्योरी वाइज हम सब कुछ कवर करेंगे। मैट्रिसेस का एक अलग से वन शॉट हमने बना रखा है, तो अगर आपने मैट्रिसेस वाला वन शॉट नहीं देखा तो डेफिनेटली आप उसको भी देख लेना। बट अभी के लिए हम स्टार्ट करेंगे determinants. Determinants में जितने भी थ्योरी है, जितने भी क्वेश्चंस है, बहुत सारे previous year questions, recent year questions, JEE main के क्वेश्चन, jee advance के क्वेश्चन, तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी हो जाएगी एंड प्लस आपका जो थ्योरी है वो भी कवर हो जाएगा। ठीक है, बट बिफोर we start एक बार फटाफट बता दो, है ना, कैसे है सब लोग, क्या हाल चाल है सबके? All of you are fine, I can see the chat also. तो डेफिनेटली यार एक बार फटाफट चैट में आग लगा दो एंड जल्दी से सब लोग जुड़ जाओ। उसके बाद स्टार्ट करेंगे determinants का वन शॉट। आपको I think format अब तक पता लग ही गया होगा। अपना Bounceback series चल रहा है एंड Bounceback series में हम हर एक चैप्टर का वन शॉट यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड आज का जो वन शॉट है, है ना, डेफिनेटली वो हम करने वाले हैं determinants का। तो determinants देखो वैसे तो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मैट्रिसेस एंड determinants दोनों अलग अलग चैप्टर नहीं है। इनफैक्ट मैट्रिसेस के कुछ कॉन्सेप्ट्स determinants में यूज होते हैं, determinants की कुछ प्रॉपर्टीज होती है जो मैट्रिसेस में यूज होती है। तो बेसिकली दोनों कोई चैप्टर अलग अलग नहीं है, दोनों एक ही चैप्टर है। बट यहाँ पे सिंस ये जो वन शॉट है काफी लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए हमने इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लिया। एक मैट्रिसेस का अलग वन शॉट है उसको आप देख सकते हो, determinants का अलग वन शॉट है जिसको आप अभी देख रहे हो। ठीक है, तो डेफिनेटली स्टार्ट करेंगे। यस सर, कैसे हो आप? बस मैं तो बढ़िया हूँ, तुम लोग बताओ, है ना। How are you all, good afternoon. और बताओ क्या हालचाल, सब ठीक है? All of you are good? Start करें फिर, एक बार लिख दो let's begin, है ना, एंड उसके बाद स्टार्ट करते हैं। I think सब लोग आ गए क्या? एक बार अपनी अपनी अटेंडेंस मार्क कर देना, लाइक का बटन दबा दो फटाफट से, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। यस, ऑल गुड। कैसी चल रही है तैयारी, है ना? 2022 aspirants, how is the जोश? हाय सर। <laughs> ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। चलो बढ़िया, तो स्टार्ट करते हैं। I think सब लोग, काफी सारे बच्चे ऑलरेडी आ चुके हैं, है ना। तो बिफोर we start definitely आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड साथ ही साथ ये जो टेलीग्राम चैनल है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, T dot M E slash Unacademy atoms, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, इसको डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड साथ ही साथ अगर आपको कंप्लीट नोट्स और लेक्चर्स चाहिए तो आप, आपको ये लिंक विजिट करना पड़ेगा, live daily dot me slash atoms. ये पूरा का पूरा लिंक अपने ब्राउजर में टाइप कर दो विदाउट एनी स्पेस, है ना, live daily dot me slash atoms. तो डेफिनेटली आपको वहां पे Bounceback series का पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जहां पे नोट्स भी है, लेक्चर्स भी है, हर एक चैप्टर का वन शॉट है एंड डेफिनेटली बहुत डिटेल में हमने इसको कवर किया है। तो अगर आपके पास स्पेशली टाइम थोड़ा कम है, है ना। जो JEE two, two zero two two aspirant है उनके पास तो अब दो महीने ही बचे। अप्रॉक्सीमेटली आप मान के चलो कि मार्च के सेकेंड वीक तक आपका जो एग्जाम है वो एक्सपेक्टेड है अभी तक तो <laughs> ठीक है, इसके बाद पोस्टपोन होता है तो कुछ कह नहीं सकते, बट हाँ मतलब, अ, एक्सपेक्टेड डेट वही होगा, मार्च के सेकेंड वीक के आसपास का आप मान के चलो, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली दो महीने का टाइम आपके पास बचा है। Uh, if you want to make the most out of the remaining time तो डेफिनेटली आप यहाँ से वन शॉट्स देखना स्टार्ट कर दो। काफी डिटेल्ड वन शॉट है, इनफैक्ट केमिस्ट्री फिजिक्स के भी वन शॉट्स आपको इसी लिंक पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। नोट्स डाउनलोड करके अपने शॉर्ट नोट्स बना लेना। अगर किसी ने अभी तक शॉर्ट नोट्स नहीं बनाए तो जल्दी से उस पर्टिकुलर जो प्रोसेस है उसको एक्सिलरेट करो एंड फटाफट शॉर्ट नोट्स आपके पास हर एक चैप्टर का होना चाहिए। जैसे ही वन शॉट खत्म होता है अगले दिन आपके शॉर्ट नोट्स बन जाने चाहिए, ठीक है। उतना डिसिप्लिन आपको रखना पड़ेगा, अदरवाइज, uh, मजा नहीं आएगा, ठीक है। चलो बाकी, uh, अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आ रहे हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सेस मिल जाता है। Once you come on the platform तो यहाँ पे बहुत सारे एजुकेटर्स है, best of the best educators आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। एंड सबसे ब-, अच्छी बात है कि ये सारे एजुकेटर्स आपको एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, है ना। जो कोटा के एजुकेटर्स है, टॉप एचओडीज है, vibrant classes, Bansal classes, Nucleus, even China batch आपका स्टार्ट हो गया है जिसमें चैतन्य और नारायण के एजुकेटर्स है। तो एक तरह से this is the super set of all the coachings, है ना। इंडिया की सारी कोचिंग आपको अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी। तो डेफिनेटली आप बेस्ट टीचर्स को एक्सेस कर सकते हो, उनसे पढ़ सकते हो, लाइव क्लासेस होती है, रिकॉर्डिंग्स भी आप देख सकते हो अगर आपने क्लास मिस कर दी। प्लस आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं, डीपीपीज मिल जाती है, स्टडी मटेरियल मिल जाता है, टेस्ट सीरीज आपकी होती है, ठीक है। तो एक तरह से पूरा इकोसिस्टम आपको मिल जाएगा, जो भी आपको JEE के लिए चाहिए वो सारी चीजें अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, ये एक पेड प्लेटफॉर्म है, बट डेफिनेटली यहाँ पे आप मल्टीपल बैचेस को एक्सेस कर सकते हो। जैसे अभी अपना मंजिल बैच चल रहा है, rapid revision is going on, ठीक है। मंजिल बैच में इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स हम बहुत ही डिटेल में कवर कर रहे हैं, थ्योरी भी है, प्रैक्टिस भी है, है ना। बहुत सारे रिसेंट ईयर जो पीवाईक्यूज है वो भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, डीपीपीज भी आपको ऑलरेडी मिल रही है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसको ज्वाइन कर सकते हो मंजिल बैच, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, एटलीस्ट आपका जो इलेवेंथ का रिविजन है वो सॉर्ट हो जाएगा। एंड साथ ही साथ ट्वेल्थ का रिवीजन अगर आप करना चाहते हो तो उसके लिए रैपिड रिवीजन बैच है, तो दोनों को पैरेलली आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो दोनों बैचेस को parallelly also you can follow. Yes, यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिख जाएंगे, प्लस और आइकॉनिक दोनों में से कोई भी आप एक, अ, सिलेक्ट कर सकते हो। मल्टीपल ऑप्शंस आर अवेलेबल, आप ड्यूरेशन अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो, बट NVLIVE यूज कर लेना, इससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा, चाहे वो प्लस का हो या आइकॉनिक हो। कोई भी सब्सक्रिप्शन आप परचेस कर रहे हो, आप ये जो पर्टिकुलर कोड है NVLIVE, इसको यूज करके आप सब्सक्रिप्शन यहाँ पे परचेस करोगे तो डेफिनेटली आपको मल्ट-, मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट हो जाएगा। एंड, uh, साथ ही साथ आप यहाँ पे बहुत सारी स्पेशल क्लासेस को भी अनलॉक कर सकते हो, आपकी जितने भी स्कॉलरशिप एग्जाम्स होती है वो भी आपके लिए अनलॉक हो जाएगी, ठीक है। तो डेफिनेटली इसको यूज कर लेना। बाकी हाँ, रिसेंटली अभी एक ऑफर भी आया है, अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ के बीच में परचेज करते हो तो ट्वेंटी फोर प्लस थ्री है और एटीन प्लस टू है, ठीक है। तो इसके साथ आपको इतने महीने का एक्सटेंशन मिल जाएगा, तीन महीने का फ्री मिल जाएगा और उधर आपको दो महीने का फ्री मिल जाएगा, ठीक है। IIT JEE plus subscription offer है, प्लस के ऊपर आपका ये ऑफर वैलिड है, आइकॉनिक के लिए वैलिड नहीं है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसको एक बार एक्सप्लोर करना, अभी मेरे ख्याल से अच्छा मौका है, अगर आपने अभी तक नहीं लिया है तो एक बार प्लान कर सकते हो, है ना। जो भी बच्चे स्पेशली यहाँ पे ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स हैं उनके पास तो काफ़ी सारा टाइम है। मंजिल बैच आपका ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है जिसमें ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स भी इनफैक्ट आ सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी थ्री वाले जो एस्पिरेंट है उनका तीन महीने के अंदर इलेवेंथ का रिविजन हो जाएगा एंड प्लस अगले साल का आपका जो ट्वेल्थ का बैच है वो भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। जल्दी स्टार्ट होगा तो जल्दी खत्म भी होगा, तो आपको ज़्यादा टाइम मिलेगा ट्वेल्थ के रिविजन के लिए। तो डेफिनेटली मंजिल बैच को आप एक बार एक्सप्लोर करो एंड डेफिनेटली इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अभी काफ़ी अच्छा मौका भी है, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं। Yes, pre requisite as such कुछ है नहीं, है ना, इसके लिए बहुत ज़्यादा कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, इंडिपेंडेंट चैप्टर है तो आप इसको देख सकते हो, फाइन। तो स्टार्ट करते हैं determinants, एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जितना भी बेसिक होता है उसको फटाफट से कवर कर ले, तो उसके बाद फिर हम सीधा आएंगे jee main और जो एडवांस के क्वेश्चन है वहां पे, है ना। तो स्टार्टिंग में आप समझ लो कि डिटर्मिनेंट होता क्या है। I think कुछ लोगों को पता भी होगा तो एक बार रिविजन हो जाएगा, है ना। determinants होता क्या है, उसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, इतनी चीजें हम पढ़ लेंगे। उसके बाद सारे क्वेश्चंस एक साथ, सारी प्रॉपर्टीज मैं आपको एक साथ पढ़ा दूंगा, उसके बाद सारे क्वेश्चंस। तो जब क्वेश्चन आएगा तो एक्चुअली आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि हाँ भाई इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लगाए, है ना। ए, एक प्रॉपर्टी पढ़ाऊंगा, एक क्वेश्चन कराऊंगा तो मजा नहीं आएगा। तो बेटर है कि सारी प्रॉपर्टी एक साथ मैं आपको पढ़ा दूंगा। तो स्टार्टिंग में आप मान के चलो कि जो स्टार्टिंग में एक घंटा है वो थ्योरी थ्योरी है, उसके बाद हम क्वेश्चन ही क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो पहले स्टार्टिंग में थ्योरी, फिर बाद में क्वेश्चंस, फाइन। तो पहले आप समझ लो यहाँ पे determinants का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है, what is the difference between determinants and matrices. तो मैट्रिक्स जो होता है उसकी डेफिनेशन हमने पढ़ी थी कि it is arrangement of numbers. तो determinants में और मैट्रिसेस में डिफरेंस ये है कि जो मैट्रिसेस होते हैं ना वो रेक्टेंगुलर होते हैं, उसमें कितने भी रोज हो सकते हैं, उसमें कितने भी कॉलम्स हो सकते हैं। इनफैक्ट हमने ऐसे भी मैट्रिसेस देखे थे जिनका ऑर्डर था फाइव क्रॉस थ्री या टू क्रॉस थ्री या थ्री क्रॉस फोर, है ना। तो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स ऐसा जरूरी नहीं है कि इक्वल हो, बट determinants जो होते हैं ना वो हमेशा स्क्वायर होते हैं। मतलब determinants का ऑर्डर या तो वन क्रॉस वन होगा या टू क्रॉस टू होगा या थ्री क्रॉस थ्री होगा या फोर क्रॉस फोर होगा। बट हमारे सिलेबस में जो determinants है वो केवल थ्री क्रॉस थ्री तक के ही है। मतलब वन क्रॉस वन आप अपने को पढ़ना है, टू क्रॉस टू पढ़ना है, थ्री क्रॉस थ्री पढ़ना है, उसके बाद वाले नहीं पढ़ना है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। और जो भी determinants होती है उसकी हमेशा एक स्केलर वैल्यू होती है। तो डिटर्मिनेंट को ओपन करके उसको एक्सपैंड करके आप डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकाल सकते हो। तो यही एक्चुअली अपने को पढ़ना है कि अगर कोई भी डिटर्मिनेंट आ गया तो उसकी वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। इनफैक्ट I think काफी सारे बच्चों को ये आता भी होगा कि थ्री क्रॉस थ्री का जो डिटर्मिनेंट होता है उसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, टू क्रॉस टू का जो डिटर्मिनेंट होता है उसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये सारी चीजें अगर आपको आती है तो डेफिनेटली एक बार रिवाइज कर लो, अगर जिनको नहीं आती है वो थोड़ा ध्यान से यहाँ पे समझना, ठीक है। एक एक करके यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले रिप्रेजेंटेशन। तो कोई भी अगर डिटर्मिनेंट है, जैसे फॉर एग्जांपल ये टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट है, ये ए बी सी डी जो है इनको बोलते हैं एलिमेंट्स, और उनका रिप्रेजेंटेशन होता है दो डंडे के अंदर, एक एक डंडा दूसरा डंडा, मॉड टाइप का रिप्रेजेंटेशन होता है, बट ये एग्जैक्टली मॉड नहीं है, डिटर्मिनेंट का वैल्यू नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब इस तरह का रिप्रेजेंटेशन होता है, दो डंडे के अंदर आप एक कैपिटल अल्फाबेट को डाल दो, this is determinant of A. या आप इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चंस में, बहुत सारी बुक्स में इस तरह का भी आपको रिप्रेजेंटेशन मिल जाएगा। डेट ए, डेट ए मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ ए। अरे चमक गया ना, ये सब सिंपल सिंपल है रिप्रेजेंटेशन, फाइन। तो किस तरह से डिटर्मिनेंट को रिप्रेजेंट करेंगे वो तो आपको पता होना चाहिए ना, तो बस इस तरह से रिप्रेजेंट करता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए, ये भी आपका है डिटर्मिनेंट ऑफ ए, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। और आगे बढ़ते हैं, अगर कोई भी वन क्रॉस वन का डिटर्मिनेंट है तो उसका वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। वन क्रॉस वन मतलब there is only one row, there is only one column, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी वन ही है, मतलब एक ही एलिमेंट है। तो अगर मान लो कोई एक डिटर्मिनेंट है और वो वन क्रॉस वन का है, वन क्रॉस वन का कोई डिटर्मिनेंट है, तो उसमें एक ही एलिमेंट होगा, और मान लो कि वो वाला जो एलिमेंट है वो है माइनस थ्री। आप बताओ कि डिटर्मिनेंट का वैल्यू, जो भी एलिमेंट होता है ना वही डिटर्मिनेंट का वैल्यू होता है। तो यहाँ पे इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू क्या आएगा, अगर आपसे कोई पूछेगा कि find out the value of determinant of A, है ना, तो value of determinant of A will be minus three, बस सिंपल। अगर कोई भी वन क्रॉस वन का है, समझ में आ गया ना, वन क्रॉस वन का अगर कोई डिटर्मिनेंट है तो उसका जो भी एलिमेंट है वही डिटर्मिनेंट की वैल्यू है। अब यहाँ पे ये ध्यान रखना कि ये डिटर्मिनेंट है, मॉड नहीं है, नेगेटिव हो सकता है। अगर एलिमेंट नेगेटिव है तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू भी नेगेटिव आएगा। अगर मान लो कोई वन क्रॉस वन का डिटर्मिनेंट ऐसा है, मान लो ये एक बी एक डिटर्मिनेंट है, ठीक है, वो भी वन क्रॉस वन का है, वन क्रॉस वन का है, और उसके अंदर है मान लो एक ही एलिमेंट है, तो यहाँ पे जो भी एलिमेंट होगा ना, आप डब्बा बना लो या तो, है ना, यहाँ पे जो भी एलिमेंट होगा वही डिटर्मिनेंट का वैल्यू होगा। तो this will be equal to डब्बा, ये चमक गया है ना, अंदर जो भी एक एलिमेंट ही होगा, वन क्रॉस वन है। अगर वन क्रॉस वन है तो there will be only one element, क्योंकि एक रो है और एक कॉलम है, तो there is only one row, there is only one column. अच्छा, इसको भी हमने इस तरह से याद किया था कि जो रो होता है वो हमेशा हॉरिजॉन्टल होता है, ऐसे याद किया था ना, रो, तो रो इज हॉरिजॉन्टल और जो कॉलम होता है वो वर्टिकल होता है, क्योंकि कॉलम ये सी लिखा हुआ है, ठीक है, तो सी और आर चमक गया ना, ऐसे हमने याद किया था कि रो इज हॉरिजॉन्टल, तो एक ही रो है और एक ही कॉलम है, चमक गया होगा। अच्छा, टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट वैल्यू कैसे निकालते हैं? अगर कोई टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट है, मान लो ऐसा वन टू थ्री फोर, इसका वैल्यू निकालने के लिए सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो और बीच में माइनस आएगा। तो बेसिकली इसका वैल्यू निकालने के लिए पहले नीचे फिर ऊपर, ठीक है, तो one into four minus two into three, तो बस ये आ जाएगा, मतलब अल्टीमेटली इसका आंसर है फोर माइनस सिक्स, तो माइनस टू आ जाएगा। ये चमक गया, यस और नो?
ये चमक गया होगा हमारे ख्याल से। तो ये बहुत ही सिंपल है, टू क्रॉस टू का और वन क्रॉस वन का डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालना बहुत ही आसान है, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन का आंसर बताओ, ये वाला क्वेश्चन एक बार फटाफट ट्राई करो। टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट है, बहुत ही बेसिक है, अगर आपको समझ में आ गया तो फटाफट से ए बी सी डी में से आंसर बता दो, ठीक है। ये ये वाला क्वेश्चन तो बहुत बेसिक है, है ना, तो फटाफट कर लेते हैं। यहाँ पे आपका आ जाएगा a plus one into a minus one ना, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है, बीच में माइनस आता है हमेशा, और यहाँ पे हो जाएगा a plus two into a minus two, है ना। टू क्रॉस टू को ओपन करना है तो ये a square minus one square और यहाँ पे आ जाएगा a square minus two square, ठीक है। तो ये a square a square cancel हो जाएगा, तो माइनस वन और प्लस फोर, मतलब अल्टीमेटली इसका आंसर थ्री आ जाएगा, ठीक है। Option D is the answer, option D is the answer, simple. इसका आंसर भी बता दो, चलो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा one minus cos square theta, ठीक है, ये आ जाएगा ना, मतलब a plus b a minus b, तो a square minus one square minus cos square theta और माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ये भी साइन स्क्वायर थीटा ही तो है, one minus cos square theta is sine square theta only ना, तो ultimately what is the answer, zero is the answer, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी आ जाएगा, ये भी सिंपल, ठीक है, एकदम बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। और आगे बढ़ते हैं, फटाफट से बात करते हैं। जब थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट निकालना होगा ना, तो उसके लिए अपने को ये सब डिफाइन करना पड़ेगा, तभी हम यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट वैल्यू समझ सकते हैं। तो सबसे पहले डेफिनेशंस पे आ जाओ। थ्री क्रॉस थ्री पे आने से पहले सबसे पहले आप समझो कि माइनर क्या होता है, कोफैक्टर क्या होता है, माइनर कैसे निकालते हैं। अब देखो जितने भी एलिमेंट है, ये थ्री क्रॉस थ्री का एक डिटर्मिनेंट है, जितने एलिमेंट है उतने माइनर होंगे। आप हर एक माइनर को निकाल सकते हो। यहाँ पे टोटल कितने एलिमेंट है, total nine elements are there because three rows are there, three columns are there. तो एलिमेंट्स कितने हैं, और एक जनरल डिटर्मिनेंट को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, A one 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 two one three, मतलब बेसिकली अगर किसी का नाम है टू वन, तो ये ये रिप्रेजेंट करता है कि बेसिकली वो सेकेंड रो में प्रेजेंट है और फर्स्ट कॉलम में प्रेजेंट, उसका नाम ए टू वन ही क्यों है, तो two is the number of row and one is the number of column. वो सेकेंड रो में प्रेजेंट है और वो फर्स्ट कॉलम में प्रेजेंट है, तो जिस रो में वो प्रेजेंट है और जिस कॉलम में वो प्रेजेंट है उसके हिसाब से उसका नाम नामकरण किया जाता है, ठीक है, समझ गए ना। तो ए टू वन उसका नाम क्यों पड़ा, उसका नाम ए टू वन इसीलिए पड़ा क्योंकि वो सेकेंड रो में है और वो फर्स्ट कॉलम में है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, यस। तो ये आपको अगर समझ में आ गया तो अब बताओ माइनर इसमें कितने निकाल सकते हैं हम? टोटल नाइन माइनर्स कैलकुलेट कर सकते हैं, सबका वैल्यू। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको कैलकुलेट करना है M one one minor one one, तो आप क्या करोगे, एम वन वन का सिंपल मतलब है फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर दो, है ना। तो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर दो, तो जो भी आपका बचा वही आपका माइनर है। तो A two two, A two three, ये बचा, ये बचा, ये बचा और ये बचा ना, ए थ्री टू और ए थ्री थ्री, तो ये आपका माइनर आ जाएगा। इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हो, ये टू क्रॉस टू का एक डिटर्मिनेंट है, तो वैल्यू निकाल लोगे ना माइनर का। सिमिलरली मान लो अगर मैंने आपसे पूछा कि एम वन टू निकालो आप, तो ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, एम।
वन टू, तो एम वन टू के लिए फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, मतलब बेसिकली जिसमें ए वन टू प्रेजेंट है ना उसको डिलीट कर दो। तो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम इसको डिलीट कर दो। तो कौन कौन बचा, तो अब हमारे पास बचा ए टू वन, उसके नीचे है ए थ्री वन, यहाँ पे आपका बच गया ए टू थ्री और ए थ्री थ्री, ठीक है। तो ये आपका माइनर आ गया। तो इसी तरह से आप सारे माइनर कैलकुलेट कर लोगे, एम वन टू, सिमिलरली आप एम वन थ्री भी कैलकुलेट कर सकते हो, सिमिलरली आप यहाँ पे एम टू वन भी कैलकुलेट कर सकते हो, एम टू टू भी कैलकुलेट कर सकते हो, एम टू थ्री भी कैलकुलेट कर सकते हो, एम थ्री वन भी कैलकुलेट कर सकते हो, एम थ्री टू भी कैलकुलेट कर सकते हो और एम थ्री थ्री भी कैलकुलेट कर सकते हो। इन सबका वैल्यू आप कैलकुलेट कर लोगे क्या? मतलब बेसिकली आपको डिलीट करना है। जैसे फॉर एग्जांपल इसका वैल्यू मुझे कैलकुलेट करना है, तो सेकंड रो और सेकंड कॉलम को डिलीट कर दो, ठीक है। सेकंड कॉलम और सेकंड रो इसको डिलीट कर दो, बेसिकली जिसमें ए टू टू प्रेजेंट है उसको डिलीट कर दो, वो वाला रो और वो वाला कॉलम। तो बचा क्या क्या, तो बचा ए वन वन, ये चमका कि नहीं, ए वन थ्री ये बचा, यहाँ पे ए थ्री वन और ए थ्री थ्री, ठीक है। तो बस इसको आप डाल दो और ये टू क्रॉस टू का एक डिटर्मिनेंट बन गया। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप वैल्यू निकाल सकते हो। तो सिंपल ये सारे माइनर आप निकाल लोगे। अगर माइनर निकाल लोगे तो अब अगला डेफिनेशन है कोफैक्टर। तो कोफैक्टर का सिंपल डेफिनेशन है C I J is minus one की power I plus J. Okay, इसमें केवल माइनस वन की power I plus J extra आ जाएगा, बाकी माइनर की तरह ही होता है ये भी। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपसे कोई पूछेगा सी वन वन, तो सी वन वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन की पावर वन प्लस वन है ना, आई प्लस जे और एम वन वन। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सी वन वन का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये माइनस वन की पावर इवन है ना, तो that will become plus one, तो ये प्लस वन हो जाएगा, तो वन इंटू माइनर, तो that will be minor only ना, तो इसका वैल्यू आ जाएगा same as M one one. तो जो भी आपका एम वन वन का वैल्यू है वही वैल्यू आएगा सी वन वन का, it will be the same thing, C one one will be same as M one one. लेकिन सी वन टू अगर मैं आपसे पूछूँगा सी वन टू, तो उसका डेफिनेशन आएगा माइनस वन की पावर वन प्लस टू। अब यहाँ पे ऑड नंबर आ गया ना, अगर ऑड नंबर आ गया तो फिर इसका वैल्यू आएगा माइनस, क्योंकि ये माइनस वन बन जाएगा, माइनस वन बन जाएगा तो minus of M one two. Similarly अगर आपसे कोई पूछेगा सी वन थ्री, तो ये आएगा माइनस वन की power one plus three into M one three, चमक गया होगा, तो ये भी क्या आएगा, ये भी एम वन थ्री के बराबर ही आएगा। तो कौन कौन से नेगेटिव आएँगे, कौन कौन से कोफैक्टर नेगेटिव आएँगे, है ना। ये तो पॉजिटिव ही आएगा, देखो ये वाला अगर आप देखोगे तो ये पॉजिटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा क्योंकि वन प्लस टू, जहां पे भी ऑड होगा ना, माइनस वन की पावर ऑड तो नेगेटिव आएगा, अगर माइनस वन की पावर इवन है तो पॉजिटिव ही आएगा। तो यहाँ पे देखो ना वन प्लस टू तो ये थ्री है, थ्री मतलब ऑड है, तो ये नेगेटिव आएगा, ठीक है। मतलब बेसिकली ये वाला जो कोफैक्टर है ये पॉजिटिव आएगा, फिर अगला वाला नेगेटिव आएगा, फिर अगला वाला पॉजिटिव आएगा, ये वाला two plus one three, two plus one three है तो नेगेटिव आएगा, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे नेगेटिव आएगा, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव आएगा, फिर पॉजिटिव। तो ये जो चार कोफैक्टर होते हैं ना, ये चार कोफैक्टर नेगेटिव होते हैं, बाकी सारे पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। केवल ये जो चार कोफैक्टर है, कौन कौन सा, एक ये वाला है ना, ए वन टू है ना, बाकी सब आप डिलीट कर दो। ये चार कोफैक्टर जो होता है ना, ये वाला, ये वाला और ये वाला, इन इन चारों के कोरस्पॉन्डिंग जो भी कोफैक्टर होते हैं केवल वो नेगेटिव होता है, ठीक है। तो आप डायरेक्टली इसको याद कर लो ताकि मतलब फ्यूचर में भी हम थोड़ा जल्दी कैलकुलेशन कर सके। कौन कौन से चार नेगेटिव होते हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ठीक है। ये जो चार कोफैक्टर होते हैं केवल ये चार नेगेटिव होते हैं, बाकी सारे पॉजिटिव होते हैं। अंडरस्टूड? नेगेटिव मतलब बेसिकली माइनर का नेगेटिव। अब माइनर का वैल्यू खुद में नेगेटिव आ सकता है, समझ गया ना। मतलब बेसिकली माइनस आप किसके आगे लगाओगे, इन चारों के आगे। अगर आपसे पूछा जाएगा सी वन टू तो that is minus of M one two, C two one तो minus of M two one, C three two तो वो होगा minus of M three two, और इसमें भी माइनस लगाएंगे, बाकी सब में आगे माइनस नहीं लगाएंगे, सिंपल एज that, ठीक है ना। तो ये भी क्लियर हो गया मेरे ख्याल से। अब डिटर्मिनेंट का वैल्यू कैसे निकालते हैं, देखो डिटर्मिनेंट का वैल्यू आप छह तरीके से निकाल सकते हो, सब में आपका आंसर सेम ही आएगा। मतलब that is the beauty of mathematics, <laughs> ठीक है। तो आप जो डिटर्मिनेंट है उसको किसी भी रो या किसी भी कॉलम के अबाउट उसको ओपन कर सकते हो, है ना। You can open with respect to row one, you can also expand with respect to column two, है ना। रो वन के रिस्पेक्ट में ओपन करो, रो टू के रिस्पेक्ट में ओपन करो, रो थ्री के रिस्पेक्ट में ओपन करो, कॉलम वन, कॉलम टू या कॉलम थ्री, किसी के भी रिस्पेक्ट में, किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम के रिस्पेक्ट में उसको ओपन करो, value of determinant will be the same, answer same ही आएगा, है ना। तो कैसे ओपन कैसे करते हैं, तो देखो अगर आपको रो वन के रिस्पेक्ट में ओपन करना है तो रो वन के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स है, ये आपका रो वन है, रो मतलब हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो रो वन में कौन कौन से एलिमेंट है, ए वन वन, फिर ए वन टू और फिर ए वन थ्री। इनको बस आप कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर कौन सा होगा, ए वन वन के कॉरस्पॉन्डिंग सी वन वन, यहां पे आ जाएगा सी वन टू और यहां पे आ जाएगा सी वन थ्री, और सबको ऐड कर दो, तो बस यहां से आपका डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाएगा। समझ गया ना। मतलब अगर कोई भी रो ले लो, जैसे रो वन है तो रो वन के एलिमेंट्स ले लो, कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर ले लो और मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो। जैसे फॉर एग्जांपल आपको कॉलम टू के रिस्पेक्ट में ओपन करना है तो कॉलम टू के एलिमेंट्स ले लो, बस सिंपल, ये कॉलम टू, तो कॉलम टू में कौन कौन है, ए वन टू है, फिर ए टू टू है और ए टू थ्री है, इनको कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, सी टू टू और सी टू थ्री और फिर प्लस कर दो, तो बस ये भी आपका क्या आएगा, ये भी आपका डिटर्मिनेंट का वैल्यू ही आएगा। और इनफैक्ट आप ये निकालो, ये निकालो, it will be the same. किसी भी रो या किसी भी कॉलम के रिस्पेक्ट में आप डिटर्मिनेंट को ओपन कर सकते हो, आपका आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। इसके एग्जांपल्स भी करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक डिटर्मिनेंट है, है ना, इसको किसके रिस्पेक्ट में ओपन करें, चलो तुम बताओ, है ना, तुम जिसके भी रिस्पेक्ट में बोलोगे उसके रिस्पेक्ट में ओपन करके देखेंगे और आंसर अपना सेम आना चाहिए, है ना। तो एक तो हम कर लेते हैं with respect to row one ही कर लेते हैं, Okay, with respect to row one कर लेते हैं और एक और आप बता दो। तो रो वन के रिस्पेक्ट में इसको ओपन करना है ना, रो वन मतलब ये रो वन के रिस्पेक्ट में ओपन करेंगे तो बेसिकली एलिमेंट्स कौन कौन से, ये आएगा ना A one one, A one two और ए वन थ्री, और कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो C one one, C one two और सी वन थ्री, ठीक है। अब इन सब का वैल्यू पुट कर दो तो आपका डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाएगा। लेट्स से कि ये जो डिटर्मिनेंट है वो डेल्टा है ना, इस डिटर्मिनेंट को मैं डेल्टा बोल देता हूँ फॉर एग्जाम्पल। तो वैल्यू निकालना, ए वन वन मतलब ये पहला एलिमेंट, तो पहला जो एलिमेंट है उसका वैल्यू है टू, फिर जो दूसरा एलिमेंट है उसका वैल्यू है माइनस थ्री, और जो तीसरा एलिमेंट है उसका वैल्यू है वन, ठीक है। सबके आगे प्लस लगा दो, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस। अब ये सी वन वन का वैल्यू निकालो, तो सी वन वन का वैल्यू अलग से निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पे सी वन वन, ठीक है। अच्छा वैसे अगर आपको डायरेक्टली शॉर्टकट पता है तो आप डायरेक्टली शॉर्टकट भी लगा सकते हो। आपको डायरेक्टली पता है भाई कौन सा कोफैक्टर नेगेटिव होता है। कोफैक्टर ये पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है ना। मतलब रो वन को देख लो ना आप, हमने याद किया था। अगर आप रो वन को देखोगे तो कौन सा कोफैक्टर नेगेटिव होता है, केवल ये वाला। रो वन के अंदर केवल ये जो बीच वाला कोफैक्टर होता है ना, केवल वो नेगेटिव आएगा, बाकी सब माइनर के बराबर ही आएंगे, है ना। तो आप डायरेक्टली यहाँ पे क्या कर सकते हो, केवल ये वाला जो कोफैक्टर है वो नेगेटिव आएगा, तो ये जो प्लस साइन है उसको माइनस में बदल दो, केवल ये वाला जो कोफैक्टर है ये नेगेटिव आएगा, बाकी सारे प्लस ही आएंगे, ये भी प्लस आएगा, ये भी प्लस आएगा। और बस आप यहाँ पे माइनर से मल्टीप्लाई कर दो, ये चमका कि नहीं, माइनर से मल्टीप्लाई कर दो, या इसको अलग से ही करके दिखा देता हूं मैं। आप एक काम करो, है ना, ये वैल्यूज आप अलग से ही निकाल लो, मतलब कंफ्यूजन में मत रहना। आप डायरेक्टली एक काम कर सकते हो, C one one, C one two और सी वन थ्री का वैल्यू अलग से ही निकाल लो। तो सी वन वन कितना आएगा, वो आएगा एम वन वन के बराबर। सी वन टू कितना आएगा, वो आएगा minus of M one two के बराबर। और सी वन थ्री कितना आएगा, वो आएगा एम वन थ्री के बराबर। अब एम वन वन कैसे निकालेंगे, तो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आ रहा है ये, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे एम वन टू का वैल्यू निकालो, तो एम वन टू का वैल्यू के लिए फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को डिलीट करो, ठीक है, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को डिलीट करो, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तो फाइव इंटू टू टेन और टेन प्लस वन तो इलेवन आ रहा है, और उसके आगे माइनस लगा दो तो माइनस इलेवन आ रहा है इसका वैल्यू। और इसका वैल्यू कैलकुलेट करना एम वन थ्री, तो बेसिकली फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम को डिलीट करो, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, तो फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम, तो ये आ जाएगा एट, इसका वैल्यू एट आ रहा है, सबका वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, तो ये फोर, फिर ये माइनस इलेवन और फिर ये एट, तो बस ये यहाँ से कैलकुलेट करना, तो ये eight plus thirty three plus eight है ना, ऐसा आ रहा है eight plus thirty three plus eight, तो अल्टीमेटली ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ रहा है फोर्टी नाइन आ रहा है क्या, ओके फोर्टी नाइन आ गया इसका वैल्यू। अच्छा सिमिलरली मान लो कि मुझे किसी और रो या फिर किसी और कॉलम के रिस्पेक्ट में इसको ओपन करना है, अब आप एक कोई भी एक रो या कोई भी एक कॉलम बता दो जिसके रिस्पेक्ट में हम इसको ओपन करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं है ना, कोई भी एक ले लो, जो भी तुम्हारी मर्जी है। मैं यहाँ पे कॉलम टू ले लेता हूँ क्योंकि उसमें एक जीरो भी प्रेजेंट है तो कैलकुलेशन कम पड़ेगा। <laughs> ठीक है, तो आप कॉलम टू ले लो। कॉलम टू के एलिमेंट्स कौन कौन से होते हैं? कॉलम टू के ये तीनों एलिमेंट है ना, और उसके कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना, वैल्यू पुट कर देना, मतलब बेसिकली। तो ये वाला एलिमेंट होता है ए वन टू, फिर उसके बाद ए टू टू और उसके बाद ए थ्री टू, है ना। ये वन टू, ये टू टू और ये थ्री टू। कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर तो C one two, C two two और सी थ्री टू, और बस अब सबका वैल्यू पुट कर दो। ठीक है, तो ए वन टू का वैल्यू कितना है? इसका वैल्यू है माइनस थ्री। ठीक है, फिर इसका वैल्यू कितना है? इसका वैल्यू है जीरो, और इसका वैल्यू कितना है थ्री टू का, तो थ्री टू का वैल्यू है फोर। अब यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग जो भी आपके को फैक्टर्स है उनका वैल्यू पुट कर दो। ये सी टू टू निकालने की जरूरत ही नहीं है ना, क्योंकि अल्टीमेटली जीरो से मल्टीप्लाइड है, तो सी टू टू मत निकालो, आप केवल सी वन टू और सी थ्री टू निकाल दो। तो सी वन टू का वैल्यू कितना आएगा? वो आएगा minus of M one two, क्योंकि ऑड है ये, ओके। और सी थ्री टू ये भी ऑड है, तो ये भी आएगा माइनस ऑफ ये, ठीक है। तो कॉरस्पॉन्डिंग माइनर निकाल लो। ये एम वन टू कैसे निकालें? एम वन टू के लिए फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, ठीक है। तो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को डिलीट कर दो, तो बेसिकली आ जाएगा टेन प्लस वन, ये इलेवन आ रहा है, ठीक है, मतलब माइनस इलेवन आ जाएगा ओवरऑल। और यहाँ पे थ्री टू, थ्री टू मतलब थर्ड रो सेकंड कॉलम, तो थर्ड रो और सेकंड कॉलम को डिलीट करना जरा, थर्ड रो और सेकंड कॉलम, तो ये आ जाएगा माइनस टू और माइनस टू, तो माइनस फोर आ जाएगा, और आगे एक और माइनस है तो प्लस बन जाएगा ना, तो माइनस इलेवन, तो यहाँ पे आप पुट कर दो माइनस इलेवन, तो यहाँ पे आप पुट कर दो प्लस फोर, तो अल्टीमेटली ये आ गया थर्टी थ्री और प्लस सिक्सटीन, तो देखो वही आ रहा है फोर्टी नाइन ही आएगा, है ना। मतलब that is the beauty of आंखों में चमक आई कि नहीं? कितने लोगों को आंखों में चमक आ गई, एक बार फटाफट बताओ, ये क्लियर है? आंखों में चमक आना काफी इंपॉर्टेंट है, ये चमका कि नहीं? चमक गया होगा, आंखों में चमक आ गई, यस, तो समझ में आ गया, फाइन। तो आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम के रिस्पेक्ट में उसको ओपन कर लो, आंसर आपका सेम ही आएगा, जहां मर्जी उसको ओपन करो, ठीक है। यस, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, इसका वैल्यू निकालो। चलो एक और डिटर्मिनेंट है, आप ये सेम ही है क्या? अच्छा सेम ही है, चलो छोड़ो, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर कोफैक्टर की प्रॉपर्टी पे आ जाओ। ये प्रॉपर्टी भी काफी इंपॉर्टेंट है, है ना, मतलब इनफैक्ट इसके ऊपर काफी सारे क्वेश्चन भी बन जाते हैं, तो प्रॉपर्टी को समझो, ठीक है। ये प्रॉपर्टी जो है इसका नाम तो वैसे कोफैक्टर प्रॉपर्टी है, बट इसमें आप अलग नाम रख लो, इस प्रॉपर्टी का नाम रख लो अदला बदली। अदला बदली अलाउड नहीं है, <laughs> ठीक है। इस प्रॉपर्टी का नाम आप रख लो अदला बदली, अदला बदली अलाउड नहीं है। कहने का क्या, कहने का मतलब ये है कि अगर आप कोई भी एक रो ले लो या कोई भी एक कॉलम ले लो, यू कैन टेक एनीथिंग। जैसे फॉर एग्जांपल मैं रो वन को ले लेता हूँ, ओके। तो रो वन में कौन कौन से एलिमेंट है?
ये सारे एलिमेंट है, है ना। अदला बदली अलाउड नहीं है, ऐसे याद करो। अदला बदली कर दोगे तो वैल्यू जीरो आएगा, ऐसे याद करो, अदला बदली अलाउड नहीं है। तो यहाँ पे कोई भी एक रो ले लो और उसके कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर ले लो। कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर मतलब ए वन वन के साथ C one one, A one two के साथ C one two, A one three के साथ सी वन थ्री, मतलब जो उसके कोफैक्टर, इसका कोफैक्टर ये है ना, तो उसके साथ उसी के कोफैक्टर लो, अदला बदली मत करो। तो इसका जो वैल्यू, मतलब अगर आप कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर ले लोगे तो ये तो आपका डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाएगा यहां से, है ना। कोई भी एक रो ले लो और उसके कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, you will get the value of determinant. लेकिन अगर आपने कोई भी एक रो ले लिया और कोफैक्टर किसी और रो के ले लिए, जैसे मान लो आपने रो वन लिया है ना, आपने रो वन लिया और कोफैक्टर बदल दिया, अदला बदली कर दी, आपने कोफैक्टर मान लो रो थ्री के ले लिए, रो टू के, किसी भी और रो के ले लिए, उसके नहीं लेने, बस कॉरस्पॉन्डिंग नहीं लेने, है ना। अगर आपने मान लो रो थ्री के कोफैक्टर ले लिए, मतलब सी थ्री वन, फिर सी थ्री टू और सी थ्री थ्री, तो इसका वैल्यू अगर आप निकालोगे ना तो इसका वैल्यू जीरो ही आएगा हमेशा, ठीक है। दिस प्रॉपर्टी, मतलब ये प्रॉपर्टी है, ये हमेशा जीरो ही आएगा, आप करके दे, देख सकते हो। अगर आप ये निकालोगे ना, कोई भी एक रो ले लो, कोफैक्टर किसी और के ले लो और उनको मल्टीप्लाई करके ऐड करोगे तो जीरो ही आएगा। कोई भी एक कॉलम ले लो, कोफैक्टर किसी और के ले लो तो जीरो ही आएगा। अगर कोई भी एक रो ले लोगे, कोफैक्टर उसी के लोगे तो वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट आएगा। अगर कोई भी एक कॉलम लोगे, कोफैक्टर उसी के लोगे तो भी वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट आएगा। मतलब अगर कोरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर है then you will get the value of determinant. अगर अदला बदली कर दी, कोरस्पॉन्डिंग नहीं है तो जीरो आएगा हमेशा, ठीक है। आप निकाल के भी देख सकते हो, मतलब इस एग्जाम्पल में निकाल लो, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ये फर्स्ट वाला रो ले लो, है ना, आप निकाल के देखो ना, इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं, A one one, A one two, A one three, और कोफैक्टर मान लो इसके ले लो आप C three one, C three two और सी थ्री थ्री, ये निकाल के देखना, इसका वैल्यू अगर आप निकाल के देखो तो जीरो आ रहा होगा। अब एक बार करो, ट्राई करो, इसका वैल्यू पुट करो तो ये तो टू है, है ना, इसका वैल्यू माइनस थ्री है और इसका वैल्यू आप ले लो कितना है वन, ठीक है। तो सबका वैल्यू पुट कर दो बस, और इन तीनों के वैल्यू भी पुट करो, तो इन तीनों के वैल्यू सी थ्री वन, तो सी थ्री वन तो थ्री प्लस वन फोर है, तो एम थ्री वन के बराबर होगा, ठीक है। फिर C three two that will be minus of M three two, और सी थ्री थ्री निकालो तो that is M three three. अब ये माइनर्स निकाल लो बस, तो माइनर निकालने के लिए थर्ड रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट करो, थर्ड रो और फर्स्ट कॉलम, ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली आपका आ जाएगा थ्री, इसका वैल्यू तो थ्री आ रहा है, इसका वैल्यू कैलकुलेट करना, तो अगेन इसमें है थर्ड रो और सेकंड कॉलम, तो ये सेकंड कॉलम को डिलीट कर दो, माइनस टू और माइनस टू, माइनस फोर है तो प्लस फोर हो जाएगा, ये आगे माइनस भी है, और थ्री थ्री मतलब थर्ड रो थर्ड कॉलम, तो थर्ड रो और थर्ड कॉलम को डिलीट करो, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ रहा है, तो ये प्लस सिक्स आ रहा है, तो ये इसका वैल्यू सिक्स आ रहा है, है ना। तो आप सब्सटीट्यूट करो, यहाँ पे थ्री पुट करोगे, यहाँ पे फोर पुट करोगे और यहाँ पे सिक्स पुट करोगे, तो एक बार चेक करो ये कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है क्या, जीरो ही आएगा। प्रॉपर्टी पे भरोसा रखो, मैथमेटिक्स पे भरोसा रखो और एनवी सर पे भरोसा रखो, <laughs> ठीक है, ये जीरो ही आएगा। तो ये प्रॉपर्टी क्लियर है क्या, अदला बदली अलाउड नहीं है, अदरवाइज जीरो आ जाएगा, ठीक है। It will always be zero. कोई भी एक रो ले लो या कोई भी एक कॉलम ले लो, को फैक्टर किसी और के ले लो, है ना, मतलब को फैक्टर किसी और के ले लो तो आपका जीरो ही आएगा। कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर ले लोगे तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाएगा विच इज फोर्टी नाइन, है ना। तो हमने देखा ना रो वन और कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर, तो फोर्टी नाइन आ रहा है। ये ये कौन सा था, ये था कॉलम टू और कॉरस्पॉन्डिंग को फैक्टर, तो भी फोर्टी नाइन आ रहा है, लेकिन अदला बदली कर दोगे तो जीरो आएगा। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं shortcut to find the value of determinant. तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू अभी तक हमने जो भी पढ़ा वो काफी कॉम्प्लिकेटेड था, इसका एक शॉर्टकट भी होता है, शॉर्टकट इज वेरी इजी। तो शॉर्टकट से भी आप डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकाल सकते हो, है ना। शॉर्टकट पढ़ाने से पहले आप एक बार फिर से रिवाइज करो कि टू क्रॉस टू का हमने डिटर्मिनेंट वैल्यू कैसे निकाला था। अगर मान लो कोई भी टू क्रॉस टू का एक आ, इस तरह का डिटर्मिनेंट है तो उसका वैल्यू हमने कैसे निकाला था। हम पहले ये नीचे जाता है ना, हमारा जो एरो है वो पहले नीचे जाता है और फिर हमारा जो एरो है वो बाद में ऊपर जाता है, है ना। तो पहले नीचे फिर माइनस और फिर बाद में ऊपर। तो ये जो बेसिक फॉर्मेट है इसको आप ध्यान रखना, तो आपको शॉर्टकट भी याद हो जाएगा। पहले कहाँ जाते हैं, पहले नीचे जाते फिर ऊपर उठते। पहले लाइफ में नीचे जाओगे तभी तो ऊपर उठोगे, पहले नीचे जाना कंपलसरी होता है, तो पहले नीचे जाओ फिर लाइफ में ऊपर उठो, बीच में माइनस आएगा, <laughs> ठीक है। तो ऐसे याद कर लो। अब देखो शॉर्टकट क्या है, तो शॉर्टकट सिंपल ये ये जो शॉर्टकट है इसको हम बोलते हैं रूल ऑफ सारूस। सारूस भाई साहब ने ये बताया था, ये हमारा नहीं है, बहुत पुराना है, ठीक है। तो अगर कोई भी एक डिटर्मिनेंट है, डायरेक्टली मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ, अगर आपको शॉर्टकट से इसका वैल्यू निकालना है, इसका आंसर देखो आपको पता ही है फोर्टी नाइन है, बट आपको शॉर्टकट से निकालना है तो कैसे करोगे, देखो ध्यान से देखना, है ना। इसका वैल्यू निकालना है तो जो भी आपका कॉलम वन है, है ना, उसको करो कॉपी और यहाँ पे पेस्ट, तो टू टू और वन, ये समझ में आया। सबसे पहला स्टेप आपको क्लियर, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, धीरे धीरे बताऊंगा तो आप समझ लेना। अगला क्वेश्चन आप जल्दी कर देना, ठीक है। तो ये समझ में आया, कॉलम वन को कॉपी पेस्ट कर दो, फिर कॉलम टू को भी कर दो, ये जो कॉलम टू है उसको भी कॉपी पेस्ट कर दो, तो माइनस थ्री फिर जीरो और फिर फोर, ठीक है, minus three zero four, minus three zero four. तो कॉलम वन और कॉलम टू को कर दो कॉपी पेस्ट। अब लाइफ में पहले कहाँ जाते हैं, पहले नीचे जाते हैं, तो जो भी आपका पहला एलिमेंट है वहीं से स्टार्ट करते हैं। कहाँ से स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट एलिमेंट से। तो फर्स्ट एलिमेंट से स्टार्ट करो और लाइफ में पहले नीचे जाओ, तो ऐसे नीचे जाओगे तो ये तीनों, फिर ये तीनों, है ना, और फिर ये तीनों, तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है। ये चमका, लाइफ में पहले कहाँ जाना है, पहले नीचे जाना है, तो फर्स्ट वाले एलिमेंट से स्टार्ट करो, नीचे जाओ, नीचे जाओ, नीचे जाओ। अब इन सबको मल्टीप्लाई करो, तो two into zero into five, तो जीरो ही आएगा, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो minus three into minus one into one, तो थ्री आएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई करते जाओ बस, और इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, एट, ठीक है। बीच में माइनस लगा दो बस, बीच में माइनस लगा दो। बीच में माइनस लगाने के बाद फिर से आप स्टार्ट करोगे फर्स्ट एलिमेंट से, जो सबसे लास्ट वाली रो है उसमें फर्स्ट एलिमेंट, और फिर ऊपर जाओ, है ना। तो यहां से स्टार्ट करो, फर्स्ट वाले एलिमेंट से स्टार्ट करो और ऊपर आपको जाना है, ठीक है। तो ये तीनों आ जाएंगे, तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करो और इन तीनों को मल्टीप्लाई करके वहां पे जो दूसरा ब्रैकेट है उसमें लिख दो। तो ये ये तो जीरो ही आएगा पहला वाला तो, ठीक है, क्योंकि इसमें जीरो है। ये four into minus one into two, तो ये आ जाएगा माइनस एट, ठीक है, माइनस एट। और ये five into two ten, ten into तो माइनस थर्टी आ गए। अल्टीमेटली बस this is the answer, eleven plus thirty eight तो फोर्टी नाइन आ गया बस, ठीक है। तो ये थोड़ा अच्छा मेथड है, मतलब directly you can find out the value of determinant. ये चमका column one column two copy paste, उसके बाद नीचे जाना है, फिर बीच में माइनस आएगा, फिर ऊपर जाना है। जैसा टू क्रॉस टू में करते थे वैसा ही, और टू क्रॉस टू में भी तो ऐसा ही करते थे ना, पहले नीचे करते थे और फिर ऊपर करते थे, बट उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स बहुत कम है तो नीचे एक ही एरो आएगा। अब यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री का है तो नीचे तीन तीन एरो आएंगे, फिर ऊपर भी तीन तीन एरो आएंगे, समझ गया ना। तो बस उतना ही डिफरेंस है, इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स थोड़े ज्यादा है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। चलो इसका आंसर निकालो, इसका आंसर आप शॉर्टकट से निकालो तो कॉलम वन को कॉपी पेस्ट करेंगे टू वन टू, कॉलम टू को कॉपी पेस्ट कर लेंगे तो थ्री वन टू, और फिर आप पहले नीचे फिर ऊपर, ठीक है। तो पहले नीचे जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाना है, तो इनको मल्टीप्लाई करो फटाफट। मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फिर सिक्स फिर टू, ठीक है, माइनस लिख दो बीच में, और फिर ऊपर जाना है, तो ये ऊपर, ये ऊपर, ये ऊपर, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा टू, फिर अगला वाला आ जाएगा फोर, और फिर अगला वाला आ जाएगा थ्री, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये टू से टू कैंसिल हो गया, ये कितना आ जाएगा एट माइनस सेवन वन आ जाएगा इसका आंसर। तो फाइनल आंसर इसका कितना है, जल्दी हो जाएगा मतलब। तो ये भी आप यूज कर सकते हो for finding out the value of three cross three determinant. अगर कोई थ्री क्रॉस थ्री का आता है ना तो इस तरह से भी आप निकाल सकते हो। बाकी आपको जो भी अच्छा लगे, मतलब ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि आप यही यूज करो। अगर आपको पुराना वाला पसंद है, है ना, थ्री क्रॉस थ्री का कोफैक्टर माइनर वाला, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, है ना। जहाँ पे हमने ये ये मेथड भी कोई बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं है, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हो। फोर्टी नाइन फोर्टी नाइन इससे भी आ ही जाता है अल्टीमेटली, तो ये भी यूज़ कर सकता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही करेक्ट है, बाकी आपकी मर्जी है। <laughs> ठीक है, यस, मैंने तो आपको मतलब बताना मेरा काम है, बाकी कौन सा फॉलो करना वो आपका काम है, वो आप अपना दिमाग लगाओ कि भाई कौन सा अच्छा है कौन सा अच्छा नहीं है, वैसे दोनों ही अच्छे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट की बात करते हैं। अब सारी प्रॉपर्टीज एक साथ आप पढ़ लो, ओके। तो total like eleven properties आप देर, इलेवन या ट्वेल्व प्रॉपर्टीज है, एक एक करके लिखते जाना सब लोग, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी क्या है? पहली प्रॉपर्टी ये है कि अगर कोई भी एक डिटर्मिनेंट है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए या फिर determinant of A transpose, transpose मतलब रोज और कॉलम्स को हम इंटरचेंज कर देते हैं ना, उसको बोलते हैं ट्रांसपोज। तो दोनों का डिटर्मिनेंट वैल्यू सेम ही आएगा। इसका आप एक एग्जांपल भी ले सकते हो, टू क्रॉस टू का ले लो सिंपल। अगर जैसे आप इसका निकालोगे डिटर्मिनेंट, या फिर रोज और कॉलम्स को स्वैप कर दो, इधर वन टू है ना, तो वन टू आप वर्टिकल कर दो, ये हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल कर दो, ट्रांसपोज ले लो, है ना। तो इसका डिटर्मिनेंट, क्या दोनों का डिटर्मिनेंट सेम ही आएगा? यहाँ पे अगर आप डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालोगे तो फोर माइनस सिक्स, यहाँ पे भी अगर आप डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालोगे तो फोर माइनस सिक्स सेम ही तो आ रहा है, ये चमका कि नहीं? तो अगर आप किसी भी ए का डिटर्मिनेंट लो या ए ट्रांसपोज का determinant low, it will always be same. और डिटर्मिनेंट ऑफ आई, आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, अगर टू क्रॉस टू का आइडेंटिटी है या फिर थ्री क्रॉस थ्री का आइडेंटिटी है या फोर क्रॉस फोर का है, है ना, किसी भी ऑर्डर का है, उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू वन ही आएगा, ठीक है। Determinant of identity will always be one. तो बस ये पहली प्रॉपर्टी, सिंपल। आगे बढ़ते हैं, दूसरी प्रॉपर्टी क्या है? दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपके पास ऐसा है ए बी सी, यहाँ पे है पी क्यू आर और यहाँ पे है एक्स वाई जेड, ये कोई भी एक डिटर्मिनेंट है, ठीक है। अगर आप किसी भी दो रो को या फिर किसी भी दो कॉलम को स्वैप करते हो, है ना, कोई भी दो रो को स्वैप कर दो या किसी भी दो कॉलम को स्वैप कर दो, रो को कॉलम के साथ मत करना, रो को रो के साथ स्वैप करो या कॉलम को कॉलम के साथ स्वैप करो, तो फिर एक माइनस साइन आ जाएगा बीच में, ठीक है। तो ऑलवेज जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपने रो वन और रो टू को स्वैप कर दिया फॉर एग्जांपल, है ना, तो जो रो वन है वो एक्चुअली रो टू बन जाएगा और जो रो टू है वो रो वन बन जाएगा। तो जब भी आप दो रो को स्वैप करोगे ना, तो हमेशा एक माइनस साइन आता है आगे, ठीक है, it will always be minus. अगर आप इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालोगे तो हो सकता है लेट से फॉर एग्जांपल इसका 49 आ रहा है तो इसका फिर माइनस फोर्टी नाइन आ रहा होगा हमेशा, ठीक है। तो जो भी इसका वैल्यू होगा उसका माइनस होगा इसका वैल्यू, समझ गया ना। तो हमेशा जब भी आप किसी भी दो रो को या किसी भी दो कॉलम को स्वैप करोगे तो एक माइनस साइन बीच में आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, दैट इज द प्रॉपर्टी। और आगे बढ़ते हैं, साइक्लिक ऑर्डर में आप रोटेट कर सकते हो, दैट इज अलाउड। जैसे फॉर एग्जांपल यही ले लो आप, A B C, X Y Z और पी क्यू आर, ये कोई भी एक डिटर्मिनेंट है, तो आप साइक्लिक ऑर्डर में रोटेट कर सकते हो। साइक्लिक ऑर्डर मतलब जो रो वन है वो रो टू बन जाएगा, जो रो टू है वो रो थ्री बन जाएगा, और जो रो थ्री है वो वापस रो वन बन जाएगा। तो एक पूरी साइकिल में घुमा दो उसको, row one will become row two, row two will become row three, row three will become row one. तो साइक्लिक ऑर्डर में आप घुमा सकते हो। Value of the determinant will remain same, value same ही रहेगा, मतलब ये एबीसी नीचे आ जाएगा, ठीक है, जो एक्स वाई जेड है और नीचे आ जाएंगे, और जो पी क्यू आर है वो ऊपर चले जाएंगे। तो इसका वैल्यू निकालो या इसका वैल्यू निकालो, it will be the same. Cyclic order में आप रोज को भी या फिर कॉलम को भी कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो कि कॉलम को रोटेट कर दिया, ये यहाँ पे चला गया, ये यहाँ पे चला गया और ये वापस यहाँ पे आ गया, है ना। तो कॉलम को भी आप साइक्लिक ऑर्डर में रोटेट कर सकते हो, घुमा सकते हो, और रोज को भी आप साइक्लिक ऑर्डर में घुमा सकते हो, ठीक है। बट साइक्लिक ऑर्डर होना चाहिए, कोई एक डायरेक्शन में आपको चलना है, दोनों डायरेक्शन में मत चलने लग जाना, ठीक है। साइक्लिक मतलब जैसे इस डायरेक्शन में आप जा रहे हो तो ये रो, ये जो कॉलम वन है वो कॉलम टू बनेगा, जो कॉलम टू है वो फिर इधर मत शिफ्ट कर देना, इधर आगे ही बढ़ते रहना है, ठीक है। ये column two will become column three, और इसके आगे सेंस कुछ नहीं है तो वो वापस आ जाएगा, वो कॉलम वन में आ जाएगा, ठीक है ना। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो साइक्लिक ऑर्डर में आपको रोटेट करना है। यस, ये क्लियर है क्या? इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और आगे बढ़ते हैं, अगली प्रॉपर्टी क्या है? अगली प्रॉपर्टी ये है, है ना, ये प्रॉपर्टीज के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस इनफैक्ट आते हैं, तो सुपर इंपॉर्टेंट है, सारी प्रॉपर्टी आपको याद होनी चाहिए, एक भी प्रॉपर्टी हम छोड़ नहीं सकते, ठीक है। तो दूसरा ये है कि अगर कोई भी दो रो है ना, जैसे मान लो यहाँ पे एबीसी है, यहाँ पे भी एबीसी है, तो कोई भी दो रो यहाँ पे चाहे कुछ भी हो, है ना, कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम अगर एग्जैक्टली सेम है, अगर आइडेंटिकल है, if two rows are same और if two columns are same, then the value of determinant will always be equal to zero, है ना। If two rows are equal और if two columns are equal, then the value of determinant will always be equal to zero. चमक गया? तो फोर्थ प्रॉपर्टी ये भी सिंपल। फिफ्थ वाली प्रॉपर्टी है स्केलर मल्टीप्लिकेशन। अच्छा, हमने मैट्रिसेस में देखा था कि जब भी हम स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई हो जाता है, लेकिन डिटर्मिनेंट में ऐसा नहीं होता है। अगर मैट्रिक्स है, जैसे मान लो ये तो डिटर्मिनेंट है, बट अगर ये मैट्रिक्स होता और फिर आप स्केलर से मल्टीप्लाई कर रहे होते तो ये जो स्केलर है ना वो हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई होता। बट यहाँ पे डिटर्मिनेंट में प्रॉपर्टी होती है कि जो भी आपका स्केलर है वो किसी भी एक रो में या किसी भी एक कॉलम में आप उसको मल्टीप्लाई करो, मर्जी आपकी है। जैसे मैंने यहाँ पे रो वन में मल्टीप्लाई कर रखा है, है ना। आप इनफैक्ट ऐसा भी कर सकते थे कि सर नहीं नहीं नहीं, मेरा तो मन है कि मैं ना कॉलम टू में मल्टीप्लाई करूं के को, तो आप के को किसी भी एक रो में या फिर किसी भी एक कॉलम में मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन सब में नहीं, ठीक है। कोई भी एक रो या कोई भी एक कॉलम, वो that is your choice, it's your choice, <laughs> ठीक है, समझ गए ना। तो ये जो स्केलर होता है उसको किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम में ही आप मल्टीप्लाई कर सकते हो अगर डिटर्मिनेंट है तो। अगर मैट्रिक्स है तो हर एक में करना पड़ेगा, in all the elements, but determinant में थोड़ा अलग होता है, समझ गए होंगे मेरे ख्याल से, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये वाली प्रॉपर्टी तो आई थिंक हमने मैट्रिसेस में भी पढ़ी थी, सुपर इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्केलर को बाहर निकालोगे तो हमेशा वहां पे के रेस टू एन आएगा इनटू डिटर्मिनेंट ऑफ ए, ठीक है। जब भी आप स्केलर को निकालोगे बाहर तो हमेशा वहां पे के रेस टू एन आएगा, और ये भी उसी प्रॉपर्टी की वजह से है, ये फिफ्थ वाली प्रॉपर्टी की वजह से ही सिक्स्थ वाली प्रॉपर्टी आती है। ऐसा क्यों? देखो एक छोटा एग्जांपल ले लो टू क्रॉस टू का। मान लो आपके पास ये वाला मैट्रिक्स है के ए, के बी, के सी और के डी, ठीक है। ये एक टू क्रॉस टू का एक मैट्रिक्स है और ये मैट्रिक्स है के इंटू ए, मतलब बेसिकली आपके पास एक मैट्रिक्स था, उसमें आपने के मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो किसी को कोई दिक्कत, एक मैट्रिक्स आप ले लो ए, और वो जो मैट्रिक्स ए है ना, matrix A is basically A B C D, और इसमें आपने के से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ जाएगा मैट्रिक्स में। मैट्रिक्स के अंदर आपने के से मल्टीप्लाई किया तो हर एक में करना पड़ेगा। तो ये आपका के इंटू ए, ये जो के इंटू है ये मैट्रिक्स है, उसका डिटर्मिनेंट ले लो। तो ये जो मैट्रिक्स है उसका डिटर्मिनेंट ले लो अब, तो determinant of K into A, ये जो मैट्रिक्स है उसका अब आप डिटर्मिनेंट ले लो, तो ये बन जाएगा, this is your L H S, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, अब आप कॉमन ले सकते हो। तो जब आप कॉमन लोगे तो के कितनी बार निकलेगा, है ना। ये जो फर्स्ट रो है उसमें से आप के कॉमन निकाल सकते हो, और ये सेकंड रो में से भी आप एक के निकाल सकते हो। तो बाहर बेसिकली के स्क्वायर आएगा ना, इनटू यहाँ पे आ जाएगा ए बी सी डी, और ये जो ए बी सी डी है that is nothing but that is determinant of A. वापस ये ए का ही तो डिटर्मिनेंट है। तो हमेशा ये ध्यान रखना कि जब भी आप ये ये प्रॉपर्टी आप डायरेक्टली ध्यान रखो, ये सब बकवास है नीचे वाला, <laughs> ठीक है। तो प्रॉपर्टी यही होता है कि जब भी आप इसको बाहर निकालोगे ना तो के रेस टू एन आएगा, वेयर एन is the order. अगर हमने टू क्रॉस टू कर लिया तो के स्क्वायर आ रहा है ना, तो एन का वैल्यू टू, जो भी उसका ऑर्डर है, टू क्रॉस टू है तो टू आएगा, अगर थ्री क्रॉस थ्री है तो थ्री आएगा, उस हिसाब से वो वहां पे आता जाएगा। अच्छा, यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे सीखने का है कि जब आप कॉमन लेते हो, कॉमन लेना इज उल्टा ऑफ मल्टीप्लाई करना, है ना। तो जब आपने मल्टीप्लाई किया तो किसी एक रो में किया, तो जब आप कॉमन लोगे डिटर्मिनेंट के अंदर, जब आप कॉमन लोगे तो किसी एक रो से ही लोगे ना, पूरे में से नहीं लोगे। जब मल्टीप्लाई करते तो किसी एक में करते, तो जब कॉमन लेंगे तो किसी एक में से ही लेंगे ना, बात बराबर, <laughs> ठीक है, हिसाब किताब बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे जब आपने कॉमन लिया तो फर्स्ट रो में से लिया, फिर जो दूसरा वाला के है वो सेकंड रो में से ले लिया, एक बार ऊपर से ले लिया, एक बार नीचे से ले लिया, चमका ना। तो बेसिकली दो बार निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो किसी एक रो में करते हो, तो जब कॉमन लेंगे तो किसी एक रो में से लेंगे ना, चमका होगा, तो बेसिकली दो बार लेना पड़ेगा। यस, क्लियर है? चलो इस ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो।
ये कैसे करेंगे, इसका आंसर बता दो फटाफट। इसका आंसर कितना आएगा, यहाँ पे तो है वन थ्री थर्टी सिक्स, यहाँ पे है सेवनटीन थ्री सिक्स, ठीक है। और ये जो वन जीरो टू है उसको हम क्या लिख सकते हैं, सेवनटीन इंटू सिक्स, ये एटीन को हम लिख सकते हैं सिक्स इंटू थ्री, इसको हम लिख सकते हैं सिक्स इंटू सिक्स। तो बेसिकली सिक्स कॉमन आ जाएगा, दिख गया कितने लोगों को दिख गया? तो सिक्स को ले लो कॉमन, सिक्स को कॉमन ले लोगे तो सेवनटीन थ्री और सिक्स बचेगा, और नीचे भी सेवनटीन थ्री और सिक्स है, ओके। बाकी बीच में चाहे कुछ भी हो, आंसर कितना आएगा, आंसर जीरो आएगा, क्योंकि यहाँ पे दो जो रो है वो एग्जैक्टली सेम है। दिख गया ना, ये वाला जो रो है और ये वाला जो रो है वो सेम है। If two rows are same, if two rows are same then the value of determinant will be equal to zero. तो प्रॉपर्टीज लगा के करना, ऐसा मत करना कि सर ने तो एक शॉर्टकट पढ़ाया था तो यहाँ पे एक काम करते हैं वन जीरो टू वन सेवनटीन, ये, ये ऐसा मत करना। ये नहीं कि डिटर्मिनेंट देखते ही मतलब वैल्यू निकालना बैठ गए, है ना। हालांकि उससे भी आंसर आएगा, बट ये शॉर्टकट का भी शॉर्टकट है ना। प्रॉपर्टीज लगाया करो हमेशा, पहले सिंप्लीफाई करो, फर्स्ट सिंप्लीफाई देन उसको ओपन करो, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज लगाया करो। यस, आगे बढ़ते हैं। अगली वाली प्रॉपर्टी क्या है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज की value of skew symmetric determinant of odd order. अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है, स्क्यू सिमेट्रिक का डेफिनेशन आपको याद है ना, A transpose is equal to minus A. तो अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है, ये स्क्यू सिमेट्रिक है, देखो डायगोनल एलिमेंट जीरो होता है, हमने पढ़ा था। स्क्यू सिमेट्रिक की प्रॉपर्टी होती है कि diagonal elements are always zero, diagonal element zero है, और जो ये एलिमेंट्स होते हैं वो मिरर इमेज होते हैं बट विथ ऑपोजिट साइन। अगर इधर ए है तो माइनस ए है, इधर बी है तो उधर माइनस बी है, इधर सी है तो इधर, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक है। स्क्यू सिमेट्रिक भी है और ऑड ऑर्डर का है, इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस थ्री, मतलब बेसिकली इसका ऑर्डर है थ्री। अगर ऑर्डर थ्री है मतलब ऑड ऑर्डर है, तो skew symmetric of odd order उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो होता है हमेशा, ठीक है। तो इसका अगर आप डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालोगे तो ऑब्वियसली it will be zero. अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है ऑफ ऑड ऑर्डर तो उसका जो डिटर्मिनेंट वैल्यू होता है that is always equal to zero. तो ये ध्यान रखना, ऐसा कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक आ जाए जिसका ऑड ऑर्डर है, then the value of determinant will be definitely zero, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ प्रॉपर्टी कौन सी है? सेवेंथ प्रॉपर्टी है आप ऐड कैसे करते हो। देखो मैट्रिसेस में ऐड करना एक अलग प्रॉपर्टी है और डिटर्मिनेंट में ऐड करने की अलग प्रॉपर्टी है। मैट्रिसेस में हमने अगर ये मैट्रिक्स होता और ये भी मैट्रिक्स होता तो हम ऐड कैसे कैसे करते, तो फिर हम साथ जितने भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है सबको ऐड कर देते हैं। मतलब ऐसा आता ना, A one plus X, B one plus Y, C one plus Z, इधर भी आएगा A two plus A two, B two plus B two, C two plus C two, है ना। तो मैट्रिसेस में जितने भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट होते हैं सबको ऐड कर देते हैं, लेकिन डिटर्मिनेंट में ऐसा नहीं होता है।
अब देखो ध्यान से सुनना, दो डिटर्मिनेंट को ऐड तभी कर सकते हो जब कोई भी दो रो, मिनिमम दो रो या मिनिमम दो कॉलम सेम होनी चाहिए, पहली बात तो। तो जैसे ये एक डिटर्मिनेंट है और ये एक डिटर्मिनेंट है, तो सबसे पहले तो आप चेक करो कि मिनिमम दो रो, जैसे ये वाली रो और ये वाली रो एग्जैक्टली सेम है, और ये वाली जो रो है और ये वाली जो रो है ये भी एग्जैक्टली सेम है। तो मिनिमम दो रो या मिनिमम दो कॉलम एग्जैक्टली सेम होनी चाहिए, तभी आप उनको ऐड कर सकते हो, अदरवाइज तो ऐड ही नहीं कर सकते। समझ गए? जब एग्जैक्टली दो रो या एग्जैक्टली दो कॉलम सेम होंगे तभी हम उनको ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज तो ऐड ही नहीं कर सकते। अच्छा, अगर मान लेते हैं जैसे फॉर एग्जांपल ये आ गया, इसमें दो रो सेम है, अगर दो रो सेम है तो जो तीसरी वाली रो है, जैसे ये रो वन और इधर भी रो वन, उनको आप ऐड कर लो बस, तो ये बन जाएगा, बाकी दोनों सेम ही रहेगी। यहाँ पे भी नीचे वाला जो है इट विल रिमेन सेम। तो जब भी आप determinants में ऐड करते हो तो it is always one at a time, एक एक करके ऐड करते हैं। पहली वाली रो को ऐड करेंगे, फिर दूसरी वाली रो, मतलब वन एट ए टाइम, और बाकी की जो दो रो है वो सेम होनी चाहिए। आइदर टू रोज और two columns must be exactly same, then only you can add the third row और द थर्ड कॉलम। जैसे यहाँ पे ये दोनों सेम है तो हमने तीसरी तीसरी जो थी उसको ऐड कर दी, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। सेकंड और थर्ड रो सेम है तो फर्स्ट वाली रो को फर्स्ट वाली रो के साथ ऐड कर दिया। और इसी का उल्टा होता है स्प्लिटिंग, जैसे आपने ऐड किया वैसे ही आप स्प्लिट भी कर सकते हो, है ना। तो उसी का उल्टा है स्प्लिटिंग। तो अगर आपको स्प्लिट भी करना है तो कोई भी दो रो एग्जैक्टली सेम, इधर A two B two C two, उधर भी A two B two C two और उधर भी A two B two C two, तो कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम एग्जैक्टली सेम रहनी चाहिए, और एक रो को आप स्प्लिट करोगे केवल वन एट अ टाइम, ये याद करो बस, वन एट ए टाइम एक को आप स्प्लिट कर सकते हो। ठीक है, ये चमका क्या, ये नहीं पता था, अब पता चल गया ना। <laughs> ठीक है, तो ऐड भी कर सकते हो और स्प्लिट भी कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल इसको स्प्लिट करना है मुझे, तो अगर इसको स्प्लिट करना है तो इसको सेम रखो, एबीसी और एक्स वाई जेड को सेम रखो आप, ओके। इधर भी आप एबीसी और एक्स वाई जेड को सेम रखो और केवल जो बीच वाला है उसको स्प्लिट कर लो। इसको स्प्लिट करेंगे तो एक बार एबीसी आ जाएगा और एक बार टू एक्स टू वाई और टू जेड आ जाएगा, ये चमका होगा। तो जब भी आप स्प्लिट करते हो तो ऊपर वाला और नीचे वाला सेम रखो और केवल बीच वाले को स्प्लिट करो। ठीक है, अब इसका वैल्यू तो जीरो आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे एबीसी एबीसी सेम है ना, first row is same as second row, तो इसका वैल्यू तो जीरो आ जाएगा। यहाँ पे आप क्या करो, टू कॉमन ले लो पहले तो, बेसिकली इसका वैल्यू तो जीरो आ गया, ठीक है, इसका वैल्यू जीरो आ गया, और यहाँ पे आप टू कॉमन ले लो, तो टू कॉमन ले लोगे तो A B C X Y Z और एक्स वाई जेड, तो इसका वैल्यू भी कितना आ जाएगा?
सिंस यहाँ पे X Y Z X Y Z है तो इसका वैल्यू भी जीरो आ जाएगा। तो ultimately what is the final answer, तो फाइनल आंसर इज जीरो, ठीक है, दोनों का वैल्यू जीरो आ जाएगा। तो अगेन मतलब प्रॉपर्टी लगाओ आप, इसको डायरेक्टली ओपन मत करो, डायरेक्टली ओपन भी करोगे तो भी जीरो ही आएगा, बट प्रॉपर्टी लगा के जल्दी आ जाएगा। ये चमका, यस और no, fine, two rows are same so determinant will be equal to zero, बिल्कुल सही है। अच्छा, नाइन्थ वाली प्रॉपर्टी क्या है कि determinant of A into determinant of B, so we can write that as determinant of A B, ठीक है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी आप उसको स्प्लिट कर सकते हो as determinant of A into determinant of B. इसको भी आप वेरीफाई कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल इसको आप ले लो ए, इसको आप ले लो बी, और दोनों को मल्टीप्लाई करना आपको आता ही रो बाई कॉलम, है ना। determinants में कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, वैसे ही करते हैं जैसे मैट्रिसेस में करते हैं, तो मल्टीप्लीकेशन इज सेम। अगर मैं मैं आपको बोलूंगा कि ए और बी को मल्टीप्लाई करो तो जैसा मैट्रिसेस में करते हैं वैसे ही करना है, ठीक है, it is exactly the same row by column, तो मल्टीप्लीकेशन इज द सेम, आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, रो बाई कॉलम, एक इसका एनवी स्टाइल मैंने आपको सिखाया था, वो भी आप यूज कर सकते हो। अल्टीमेटली ए इंटू बी कितना आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, है ना, वन प्लस वन टू, फिर नीचे आप जाओगे तो वन प्लस टू तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, फिर आगे आप जाओगे तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, यहाँ पे एट आ जाएगा, मतलब बेसिकली ये आ जाएगा ना ए बी। तो अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो what is the determinant of A, determinant of A निकालो, डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू कितना है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू वन है, डिटर्मिनेंट ऑफ बी का वैल्यू कितना है, डिटर्मिनेंट ऑफ बी का वैल्यू फोर है, और डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी कितना है, ये अपना ए बी आ गया ना, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी कितना है, यहां से कैलकुलेट करना, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी तो वो आ जाएगा sixteen minus twelve, sixteen minus twelve, तो ये भी फोर आ रहा है ना, मतलब बेसिकली वही वाली प्रॉपर्टी आ गई, determinant of A B is determinant of A into determinant of B. समझ गया? तो आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो। तो मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन वैसे ही करते हैं जैसे मैट्रिसेस में करते हैं, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन इज द सेम, ये प्रॉपर्टी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अंडरस्टूड? और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अगर एक ये डेफिनेशन है, बेसिकली प्रॉपर्टी नहीं है, डेफिनेशन समझ लो। सिंगुलर किसको बोलते हैं? सिंगुलर मतलब बेसिकली सिंगल, <laughs> ठीक है, आप लोगों की तरह, एनवी सर की तरह नहीं, ठीक है। तो सिंगुलर को आप ऐसे याद कर लो, मतलब जिसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो है, <laughs> ठीक है, जिसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो है सिंगल है वो, जिसका डिटर्मिनेंट वैल्यू नॉन जीरो वो नॉन सिंगुलर है। तो ये डेफिनेशन आप ध्यान रखना, सिंगुलर। अगर कोई भी ऐसा आपको बोला है कि एक मैट्रिक्स है जो सिंगुलर है, सिंगुलर मतलब उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू कितना होगा, उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो होगा। और नॉन सिंगुलर मतलब नॉन सिंगुलर मतलब जिनका डिटर्मिनेंट वैल्यू नॉन जीरो है, determinant value is not equal to zero, ठीक है ना। तो ये डेफिनेशन है, अगेन इसको आप ध्यान रखना, सिंगुलर है ना और non singular, non singular singular, ठीक है। <laughs> सिंगुलर मतलब IIT JEE aspirant, determinant value zero, <laughs> ठीक है, चमक गया होगा। और आगे बढ़ते हैं, इलेवेंथ वाली प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बेसिकली प्रॉपर्टी नहीं है, इसको हम बोलते हैं रो ट्रांसफॉर्मेशन या कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन। इसको आप बोल सकते हो एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन या फिर एलिमेंट्री कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन। अब इसको ध्यान से समझ लेना। देखो एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन ये कहता है कि आप किसी भी एक रो को या किसी भी एक कॉलम को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, मतलब पूरी तरह से बदल सकते हो। और वो कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मुझे रो वन को ट्रांसफॉर्म करना है, तो अगर आपको रो वन को ट्रांसफॉर्म करना है ना तो इसके कुछ रूल्स होते हैं, ये रूल्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। रूल्स क्या है, अगर रो वन को ट्रांसफॉर्म करना है तो यहां पे आपको रो वन के साथ ही स्टार्ट करना पड़ेगा, मतलब रो वन का जो कोएफिशिएंट होगा वो वन होना चाहिए, इसका जो कोएफिशिएंट है वो कितना होना चाहिए, वन। और बाकी आप यहाँ पे कुछ भी ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, but that should be a linear combination of R two and R three. मतलब रो टू और रो थ्री का कुछ ना कुछ लीनियर कॉम्बिनेशन होना चाहिए, है ना। जैसे आप यहाँ पे ले लो एम और एन ले लो बेसिकली यहाँ पे, तो ये एम और एन का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, प्लस और माइनस कुछ भी हो सकता है। रो टू और रो थ्री का लीनियर कॉम्बिनेशन ले लो, लीनियर मतलब A X plus B Y type का, है ना। तो A X plus B Y type का कुछ भी आप यहाँ पे ले सकते हो, प्लस भी ले सकते हो, माइनस भी ले सकते हो। यहाँ पे बस रिस्ट्रिक्शन ये है कि इसका कोएफिशिएंट वन होना चाहिए, और अगर आप रो वन को रिप्लेस करो तो रो वन से ही स्टार्ट करना है, बाकी बाद में आप कुछ भी करते रहो। ये चमका कि नहीं, तो बस इतना आपको ध्यान रखना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो मुझे कॉलम थ्री को ट्रांसफॉर्म करना है, अगर आपको कॉलम थ्री को ट्रांसफॉर्म करना है तो यहाँ पे कॉलम थ्री होना चाहिए। बाद में आप चाहे कुछ भी ले लो, बाद में आप ऐसे ले लो कि two times column one plus three times column two, आप ऐसा ले लो, या बाद में आप ऐसा ले लो कि minus two times column one, उसको आप लो भी लो ही मत, मतलब उसका कोएफिशिएंट जीरो कर दो, जीरो टाइम्स सी टू तो भी चलेगा, ठीक है। तो ये भी चलेगा। अगर आपको ट्रांसफॉर्म करना है तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि C three plus C two plus C one, ये भी अलाउड, ये भी कर सकते हो, है ना, this is also allowed. But ऐसा मत कर देना, अगर आपने ऐसा कर दिया ना कि भाई टू टाइम्स सी थ्री और plus C one minus C two, ऐसा यहाँ पर टू आ गया, तो ये अलाउड नहीं है। उसका जो कोएफिशिएंट होना चाहिए वो वन होना चाहिए। तो आप किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, then also the value of determinant will remain the same. अगर आप ये ट्रांसफॉर्मेशंस लगा भी दोगे ना, लास्ट वाला नहीं लगा सकते बस, अगर ये तीनों और ये चार ये सारे ट्रांसफॉर्मेशन लगा भी दोगे ना, then also the value of determinant will remain the same. ये चमका? यस। चलो तो अब अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं तभी ये चमकेगा। तो लास्ट वाली जो प्रॉपर्टी है, है ना, वो आप इसमें यूज करने की कोशिश करो। जैसे अपने को प्रूव करना है कि इसका जो वैल्यू है वो ए क्यूब आएगा, एक बार बताओ कैसे करेंगे। अब देखो इसमें इस तरह के क्वेश्चन जब भी आता है ना, तो मैंने आपको सिखाया था कि आंखों में चमक आनी चाहिए। जिन लोगों को पुराने लेक्चर्स याद होंगे, है ना, जिन्होंने पुराने डिटर्मिनेंट के लेक्चर्स देखे होंगे उनको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा। आंखों में चमक कब आती है? आंखों में चमक तभी आती है जब दो वन या तो दो जीरो क्रिएट कर लो या तीन बार वन क्रिएट कर लो। तो आपका जो एम है ना, आपका जो ऑब्जेक्टिव है, आपका जो एम है वो यही होना चाहिए कि या तो तीन वन बनाओ किसी भी एक रो में या किसी भी एक कॉलम में, वन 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 ऐसा बना लो, या फिर दो जीरो बना लो और तीसरा चाहे कुछ भी हो ना, यहाँ पे कुछ भी चाहे डब्बा हो, तो दो जीरो बनाओ या फिर तीन वन बनाओ। अगर ये बन गया तो तुम्हारा काम हो गया, है ना, then you are successful. आंखों में चमक आ गई समझ लो। तो आंखों में चमक आनी चाहिए, आंखों में चमक तभी आएगी जब तीन वन या दो जीरो। पूरे चैप्टर में यही चलेगा आज, है ना, तीन वन बनाना है या दो जीरो बनाना है, पूरा चैप्टर खत्म। <laughs> इतना ही आपको करना है बस। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये वाला डिटर्मिनेंट है, अब इसमें आप ऐसा कुछ रो ट्रांसफॉर्मेशन लगा दो कि या तो तीन वन बन जाए या दो जीरो बन जाए, कुछ भी ऐसा करो, है ना, बेटर है को, कोई भी बना लो, या तो तीन वन या दो जीरो, कोई भी बना लो। तो कैसे बनाएंगे? तो देखो यहां पे अपने को दिख रहा है ए, ईयर इधर आपको दिख रहा है टू ए और इधर आपको दिख रहा है थ्री ए। तो मैं यहां पे और यहां पे जीरो बना सकता हूं। कैसे जीरो बनाएंगे? तो देखो जीरो बनाने के लिए आप सिंपल क्या करो, जो रो टू है, है ना, इसको ट्रांसफॉर्म करना है मुझे और इधर जीरो चाहिए। ये जो टू ए लिखा है ना, वो टू ए को जीरो बनाना है। अगर मुझे टू ए को जीरो बनाना है तो हम क्या करेंगे, रो वन को डबल करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो ऊपर वाला है वो ए है, उसको डबल करो और रो टू में से सब्ट्रैक्ट कर दो। तो बेसिकली आप ये वाला ट्रांसफॉर्मेशन यूज कर लो कि रो टू को रिप्लेस कर दो रो टू, इधर तो रो टू ही आना चाहिए, है ना, इधर आप कुछ भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते। तो row two minus two times row one ये कर लो। और सिमिलरली मुझे इधर भी जीरो चाहिए, अगर मुझे इधर भी जीरो चाहिए तो रो थ्री को आप रिप्लेस कर दो with row three minus three times row one. मतलब रो वन को हम चेंज नहीं करेंगे, है ना, रो वन के ऊपर हमने कोई ट्रांसफॉर्मेशन लगाया क्या? हम रो टू को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं और रो थ्री को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, तो रो वन आपका सेम होगा। तो रो वन को आप लिख लो पहले ए, ए प्लस बी और A plus B plus C, इसको हमने टच नहीं किया, इसको हम टच नहीं करेंगे, ठीक है। यहां पे आपका आएगा row two minus two times row one, okay, तो this minus two times this, तो यहां पे जीरो आ जाएगा, ठीक है। Similarly this minus two times this, मतलब डबल करके सब्ट्रैक्ट कर दो, ये जो ऊपर वाला है उसको डबल करो और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो three A plus two B minus two A minus two B, तो two B two B cancel हो जाएगा, यहाँ पे three A minus two A, तो ए आ जाएगा ना यहाँ पे, है ना, यहाँ पे ए आ जाएगा। सिमिलरली इधर क्या आएगा, इधर भी आप यहां से देख लो कि रो टू, यहां पे देखो row two minus two times R one, ऊपर वाले को डबल करके नीचे वाले में से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो बेसिकली टू ए बचेगा और प्लस बी बचेगा, ये आ जाएगा, है ना। बाकी two C two C cancel हो जाएगा। इधर, इधर बताओ, इधर आपको ट्रिपल करके सब्ट्रैक्ट करना है, तो जो रो वन है उसको ट्रिपल करो और फिर इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। तो ट्रिपल करोगे तो थ्री बी थ्री बी वो तो कैंसिल हो जाएगा, और six A minus three A तो वो बचेगा कितना, वो थ्री ए बचेगा। इधर तो जीरो ही आ जाएगा, ठीक है। ट्रिपल करके सब्ट्रैक्ट करोगे तो जीरो आ जाएगा। इधर, इधर बेसिकली ट्रिपल करके सब्ट्रैक्ट करोगे तो सेवन ए बचेगा और प्लस थ्री बी बचेगा, ठीक है। तो ये आ गया बस। अब इसको आप आराम से ओपन कर सकते हो क्योंकि दो जीरो आ गए ना, तो सिंस दो जीरो, देखो जब भी दो जीरो आ जाते हैं उसके बाद सीधा शॉर्टकट होता है। जैसे ही आपको दो जीरो दिख गए है ना, तो आप इस वाली कॉलम के अबाउट इसको ओपन कर लो। और इस कॉलम के अबाउट ओपन करने का तरीका सिंपल ही होता है कि इसको डिलीट करो, इसको डिलीट करो, समझे। यहाँ पे केवल एक ही एलिमेंट है, बाकी तो दोनों जीरो है, केवल एक ही एलिमेंट है, तो उस एलिमेंट को आप यहां पे लिख लिया करो। वो एलिमेंट क्या है, वो एलिमेंट है ए, और मल्टीप्लाइड बाय उसका कोरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर। तो उसका कोफैक्टर क्या आ जाएगा, उसका कोफैक्टर आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करो सेवन ए स्क्वायर और plus three A B, okay, ये आ जाएगा, और फिर माइनस माइनस ये, ओके, तो ये आ जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, तो सिक्स ए स्क्वायर और प्लस थ्री ए बी, ठीक है, प्लस थ्री ए बी। तो बस इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो ये और ये तो कैंसिल हो रहा है, आपको दिख गया होगा मेरे ख्याल से, ए क्यूब आ गया, ठीक है। तो finally A cube is the answer. ये चमका कि नहीं, क्योंकि वो ए स्क्वायर इंटू ए, तो ए क्यूब आ गया ना, सिंपल। तो बस ये आपको ध्यान रखना है, अगर दो जीरो आ गया ना तो यहीं पे आपका क्वेश्चन खत्म हो गया था, आंखों में चमक। फिर उसके बाद ओपन कर लो डिटर्मिनेंट को। किसके रिस्पेक्ट में ओपन करोगे डिटर्मिनेंट को, ये कॉलम वन के रिस्पेक्ट में, क्योंकि उसमें दो जीरो है, तो उसके रिस्पेक्ट में ओपन करना आसान है। और कैसे करते हैं, ये एलिमेंट इधर लिख दिया करो और कॉरस्पॉन्डिंग जो भी कोफैक्टर है उससे मल्टीप्लाई कर दिया करो, सिंपल, ठीक है। तो दो जीरो या तीन वन, ये आपका ऑब्जेक्टिव है, पूरा चैप्टर ऐसे ही चलेगा। यस, अब एक jee main का क्वेश्चन करते हैं। तो ये क्वेश्चन आया था, देखो एक और चीज मैं आपको बताता हूँ, determinants और कॉम्प्लेक्स नंबर का जो कॉम्बो है ना, इसके ऊपर काफी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे क्वेश्चन को पढ़ोगे ध्यान से, तो बोल रहा है कि alpha beta are the roots of this equation, और ये वाली जो इक्वेशन है, ये आपने अगर कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि this is world famous equation. इसको हमने नाम दिया था वर्ल्ड फेमस इक्वेशन, याद है? वर्ल्ड फेमस इक्वेशन है ये। क्यों? क्योंकि इसके रूट्स अपने को डायरेक्टली पता होने चाहिए। X square plus x plus one equal to zero, इसके रूट होते हैं ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, किसी को याद है क्या, है ना? Cube root of unity, cube root of unity में हमने ये पढ़ा था। यस, तो ये बेसिकली अल्फा बीटा क्या है, अल्फा बीटा ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर है। तो ये लिखा हुआ है ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर, ये omega square, alpha is basically omega, तो इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू आपको निकाल के बताना है, सिंपल। तो प्रॉपर्टीज आप यूज कर लोगे, है ना, प्रॉपर्टीज आपको ओमेगा की पता ही है, तो वो सारा चीज यूज करके आप इसका आंसर निकाल सकते हो। बट ये वाला क्वेश्चन काफी चिंदी है। ये क्वेश्चन आया था 2019 में। इसका जो बेसिकली, अ, क्या बोलते हैं, इसका जो फादर क्वेश्चन है <laughs> वो मैं आपको करा देता हूँ, ठीक है। वो आया था jee advanced 2010 में, वो एग्जैक्टली सेम है, बस उसमें अल्फा बीटा नहीं था, अल्फा बीटा का वैल्यू पुट करके दिया था ओमेगा। तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे और इसको ध्यान से देखोगे तो आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा कि इंस्पायर्ड है। y plus one omega omega square, इधर y की जगह z कर दिया, z plus one, बस y का नाम चेंज करके z कर दिया, मतलब सॉरी z का नाम चेंज करके y कर दिया। ये तो 2010 में आया था ना jee advanced में। तो एडवांस वालों ने सोचा और 9 साल बाद jee main वालों ने उसी को <laughs> उसकी खास बात समझ में आ गई ना। तो एक्चुअली हम ये फादर क्वेश्चन कर लेते हैं, ये कैसे करेंगे बताओ। तो ये एग्जैक्टली वैसा ही है, omega is the cube root of unity, और आपको ये वाली इक्वेशन सॉल्व करनी है, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है उसमें लिखा हुआ है z plus one omega omega square. तो बताओ इसमें हम कुछ प्रॉपर्टी लगा के इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं क्या? मतलब मैं इसको डायरेक्टली ओपन नहीं करना चाहता हूँ, डायरेक्टली ओपन करेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। तो कैलकुलेशन को अवॉइड करने के लिए बताओ इसमें कुछ प्रॉपर्टी लगा सकते हैं क्या? तो पहले तो आपको ओमेगा की प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। ओमेगा की प्रॉपर्टी ये होती है कि one plus omega plus omega square, इसका वैल्यू जीरो होता है, तो एक प्रॉपर्टी तो ये है, और दूसरी प्रॉपर्टी है ओमेगा क्यूब का वैल्यू वन होता है। तो ये सुपर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, अगर आपको याद नहीं है तो याद होनी चाहिए। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में हम इसको पढ़ते हैं, अगर नहीं भी पढ़ रखा है तो भी इतना तो याद होना चाहिए, है ना। अगर किसी को कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं भी आता है तो एटलीस्ट ये तो पता होना चाहिए कि one plus omega plus omega square zero होता है, सम ऑफ रूट्स, और एक प्रोडक्ट ऑफ रूट्स वन होता है, one into omega into omega square, तो वो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स वन होता है, ठीक है। तो ये दो प्रॉपर्टी आप ध्यान रखो। अब इस प्रॉपर्टी को यहां पे कैसे लगा सकते हैं वो सोचो। तो यहां पे बेसिकली आप ट्रांसफॉर्मेशन ये यूज कर लो कि रो वन है ना, क्योंकि इन तीनों को ऐड करेंगे तो फायदा है। देखो इन तीनों को भी ऐड करेंगे तो फायदा है, और इन तीनों को भी ऐड करेंगे तो बेसिकली ये हो जाएगा ना, z plus one plus omega plus omega square. तो ये one plus omega plus omega square तो जीरो हो जाएगा, केवल z बचेगा। तो इसीलिए आप क्या करो, रो वन को रिप्लेस कर दो row one plus row two plus row three के साथ, ठीक है। तो ये आप ट्रांसफॉर्मेशन लगा दो। तो ये वाला ट्रांसफॉर्मेशन कैसे लगाएंगे बताना। ये ट्रांसफॉर्मेशन अगर लगाना है बेसिकली आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे रो वन को रिप्लेस करो आप, row one plus row two plus row, तीनों को ऐड करके रो वन में डाल दो, तो वो आएगा z plus one plus omega plus o, तो one plus omega plus omega square तो जीरो है, तो केवल z बचेगा, इधर भी z बचेगा, इधर भी z बचेगा, तो z को कॉमन ले लो तो बचेगा वन वन वन, ये चमका कि नहीं, तो वन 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 आ गया। और अगर वन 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 आ गया तो क्या आंखों में चमक, आई कि नहीं? आ गई बस। इधर वन, इधर वन और इधर z प्लस ओमेगा, तो बस ये आ गया, this is equal to zero. यहां तक चमक गया कि नहीं? आप केवल row one plus row two plus row three कर लो तो उधर z z z आ जाएगा, z को कॉमन ले लेना, तो ये आ गया वन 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 आ गया, तो आंखों में चमक। अब आप इसको ओपन कर लो, अब इसको ओपन करना कोई बड़ी बात नहीं है, वन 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 है क्योंकि, और इधर ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, उसके बाद z plus omega square plus और, और, और इधर वन है। अब इसको ओपन करना, अब इसमें क्योंकि और कोई प्रॉपर्टी लगेगी नहीं तो आप डायरेक्टली इसको ओपन ही कर लो। इसको ओपन करेंगे तो क्या आएगा बताओ? इसको ओपन करेंगे तो सबसे पहले इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर लो, तो पहले वन, ओके, फिर इधर आ जाएगा z square plus omega plus omega square into z, ठीक है, ये आएगा, और प्लस ओमेगा क्यूब, तो ओमेगा क्यूब का वैल्यू होता है वन, और फिर ये माइनस वन, ठीक है, तो माइनस वन भी आ गया। उसके बाद ये इसके रिस्पेक्ट में ओपन करोगे तो माइनस वन, ओके, बस आप इसको ओपन करो, ओपन करेंगे तो z ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर, और इधर आ जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर। डिटर्मिनेंट को ओपन करना तो सबको आता ही है, और प्लस वन, इसके साथ क्या आ जाएगा, इसके साथ आ जाएगा ओमेगा और माइनस जेड ओमेगा स्क्वायर, और इधर आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर, ओमेगा की पावर फोर होता है ओमेगा, तो माइनस ओमेगा, तो ये आ गया, ठीक है, और ब्रैकेट को कर दो बंद। तो अल्टीमेटली देखो कुछ कुछ कैंसिल हो रहा है, जैसे यहाँ पे वन और वन कैंसिल हो जाएगा, इधर ये कैंसिल हो जाएगा, इधर ओमेगा कैंसिल हो जाएगा, तो आप सिंप्लीफाई कर लो बस। तो सिंप्लीफाई करने के बाद क्या बचेगा, जेड स्क्वायर, इसका वैल्यू पुट कर दो माइनस वन, है ना, क्योंकि one plus omega plus omega square zero होता है, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, इसका वैल्यू माइनस वन आ जाएगा, तो ये बन जाएगा माइनस जेड, ठीक है, ये माइनस वन इंटू जेड, और फिर इधर से आप देखोगे तो माइनस जेड ओमेगा, और यहां से देखोगे तो माइनस जेड ओमेगा स्क्वायर। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करना, इसको फर्दर, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो यहां से कॉमन ले लो माइनस जेड, तो बेसिकली ये z z square minus z और माइनस जेड कॉमन, तो बचेगा ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर, ये आ जाएगा। अब उसका वैल्यू माइनस वन पुट कर दो, तो z square minus z minus z into minus one, basically plus z हो गया ना, ये प्लस जेड और माइनस जेड तो कैंसिल, कितने लोगों को दिख गया, ये माइनस जेड ये प्लस जेड, तो अल्टीमेटली जेड का क्यूब आ जाएगा फाइनली आपके पास, जेड का क्यूब, और इसको इक्वल टू जीरो करना है ना, इक्वल टू जीरो है यहाँ पे, तो ये इक्वल टू जीरो आएगा सब में, तो दिस इक्वल टू जीरो है ना, दिस इक्वल टू जीरो। तो कितने सॉल्यूशन आएंगे अगर आपके पास ये इक्वेशन है z cube equal to zero, तो इसका एक ही सॉल्यूशन आएगा z इक्वल टू जीरो। तो z equal to zero is the only solution, आई थिंक आपसे क्वेश्चन में पूछा है नंबर ऑफ सॉल्यूशन, है ना, क्वेश्चन में पूछा है नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट कॉम्प्लेक्स, तो जीरो भी तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है ना, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, कितने सॉल्यूशन है? They are asking number of distinct complex numbers satisfying this equation. कितने कॉम्प्लेक्स नंबर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे? एक ही z equal to zero, z equal to zero is the only complex number which is satisfying this equation. तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन आ जाएगा वन। ठीक है, इसका फाइनल जो आंसर है दैट इज वन। ये कितने लोगों को चमक गया, चमका कि नहीं? तो इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे, सिंपल है, बस ओमेगा है तो ओमेगा की प्रॉपर्टी यूज कर लेना, बाकी अपना ट्रांसफॉर्मेशन, रो ट्रांसफॉर्मेशन भी कर सकते हो, कॉलम वाला भी कर सकते हो, कोई भी एक कर लो, you will get the answer. Simple. Yes, आगे बढ़ते हैं। तो ये जेई एडवांस का क्वेश्चन था। एक और जेई एडवांस का क्वेश्चन करते हैं, जेई एडवांस 2016 का, है ना। इसको कैसे करेंगे? इसमें भी आपसे पूछा है total number of distinct real solution पूछा, लेकिन इस बार इस बार आपसे पूछा है total number of distinct real solutions. ठीक है, तो कैसे करेंगे? सबसे पहले तो आपको यहां से x कॉमन आता हुआ दिख रहा है, यहां से x x x, ओके, तो इस वाली कॉलम में से x कॉमन ले लो और यहां से कॉमन ले लो x स्क्वायर, यहां से x स्क्वायर, तो टोटल कितना कॉमन आ जाएगा? तो कॉमन आ जाएगा x और x स्क्वायर, तो x क्यूब आ जाएगा कॉमन। ओके, तो x क्यूब को कॉमन निकाल लो, बचेगा वन टू थ्री, फिर यहाँ पे बचेगा वन फोर नाइन और इधर बचेगा one plus x cube, one plus eight x cube और one plus twenty seven x cube. अब इसको स्प्लिट कर दो, डिटर्मिनेंट को स्प्लिट करने वाली प्रॉपर्टी होती है ना, तो एक्स क्यूब और ये पूरा जो डिटर्मिनेंट है उसको स्प्लिट कर दो। तो इसको स्प्लिट कैसे करेंगे? इसको दो डिटर्मिनेंट में स्प्लिट करेंगे, यहाँ पे एक डिटर्मिनेंट और फिर यहाँ पे दूसरा determinant, and this is equal to zero. अच्छा नहीं, this is equal to ten, equal to ten आएगा इधर, इक्वल टू टेन और इक्वल टू टेन। ठीक है, तो स्प्लिट करना। तो जब भी आप स्प्लिट करते हो तो मैंने सिखाया था कि कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम को सेम रखना पड़ेगा। तो ये फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम को आप सेम रखो, इधर भी वन टू थ्री और वन फोर नाइन। फिर इसको स्प्लिट करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा वन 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 और यहाँ पे आ जाएगा x cube, eight x cube और ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब, ये आ जाएगा। एक्स क्यूब को एक्चुअली आप कॉमन ले सकते हो, ये जो एक्स क्यूब है ना, x cube x cube x cube, तो उसको मैं आगे लिख दूं, यहाँ पे एक्स क्यूब को आप कॉमन ले लो तो इधर वन आ जाएगा केवल। ये चमका। अब इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू आप निकाल दो और इसका भी डिटर्मिनेंट वैल्यू, तो इसको तो आप डायरेक्टली ओपन ही कर लो, तो इसका वैल्यू आ जाएगा। तो बताओ एक बार फटाफट कि इसका वैल्यू कितना आ रहा है और इसका वैल्यू कितना आ रहा है। ये तो न्यूमेरिकल है तो इसका कुछ ना कुछ वैल्यू ही आ जाएगा। ठीक है, तो इसका वैल्यू एक बार आप मुझे बता दो फटाफट। एक्स क्यूब आ रहा है यहाँ पे और इसका वैल्यू कितना आएगा, प्लस एक्स क्यूब इंटू इसका वैल्यू कितना आएगा और वो पूरा multiplied by this is equal to ten. तो इसका और इसका वैल्यू बताना जरा फटाफट।
है ना। ये दोनों का वैल्यू आप निकालो, उसके बाद सॉल्व करके एक्स का वैल्यू निकालो, आपको बताना है टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशन। खत्म हो गया क्वेश्चन। बस स्प्लिटिंग वाली प्रॉपर्टी आपको यूज करनी थी। ये प्रॉपर्टी समझ में आई? प्रॉपर्टी अगर समझ में आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया। 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है। एक बार ट्राई करो, बताओ वैल्यू। पहले वाले का 2 है, ओके, तो ये जो पहला वाला है इसका वैल्यू 2 है और इसका दूसरे वाले का, पहले वाले का 2 है, लक्ष्यदीप का आया है, और दूसरे वाले का राम का आ रहा है, पहले का 0, 0 नहीं आएगा यार, कुछ ना कुछ आएगा। और दूसरे वाले का बताओ, दूसरे वाले का वैल्यू, ये जो दूसरा डिटर्मिनेंट है उसका 12 आ रहा है एक, आई थिंक आंसर 12 है क्या पक्का? 12 12 12 12 12, काफी लोगों का 12 आ रहा है, ठीक है। तो इसका वैल्यू 12 मान लेते हैं, ठीक है। अब इसको फर्दर सॉल्व करो, तो फर्दर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपके पास है बेसिकली एक्स क्यूब और 2 plus twelve x cube, this is equal to 10, ठीक है। तो ये बन जाएगा two x cube plus twelve x की पावर सिक्स इक्वल टू टेन। तो एक्स क्यूब को टी ले लो, और क्या, एक्स क्यूब को टी ले लोगे तो क्वाड्रेटिक दिख गया होगा, ये आपका बन गया two t plus twelve t square equal to ten. Okay, two से डिवाइड कर देना, तो 2 से डिवाइड कर दोगे तो बेसिकली आपका क्वाड्रेटिक ये आ रहा है। अब इसको स्प्लिट कर दो, ओके, स्प्लिट करेंगे तो सिक्स टी माइनस फाइव टी ये आ जाएगा, स्प्लिट हो गया। तो बेसिकली दो फैक्टर आ जाएंगे, एक फैक्टर आ जाएगा सिक्सटी माइनस फाइव और एक आ जाएगा टी प्लस वन। तो टी का वैल्यू या तो फाइव बाई सिक्स है या तो माइनस वन है, ठीक है। टी की दो है, और टी बेसिकली है क्या, और टी बेसिकली हमारा है एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब का वैल्यू या तो फाइव बाई सिक्स आएगा या माइनस वन आएगा। तो एक्स का वैल्यू क्या आएगा, तो एक्स का वैल्यू आएगा फाइव बाई सिक्स का क्यूब रूट या माइनस वन का क्यूब रूट माइनस वन ही होता है। तो कितने सॉल्यूशन, दो सॉल्यूशन आएंगे। What is the final answer, x की कितनी वैल्यू आएगी, दो, ठीक है। तो इसका फाइनल आंसर है टोटल दो सॉल्यूशन आएंगे, ठीक है। इसका फाइनल आंसर है टू। फाइनल आंसर यहां पर लिख लो, फाइनल आंसर इज टू। चमका, दो सॉल्यूशन आ जाएंगे। X cube equal to minus one है ना, तो एक्स का वैल्यू माइनस वन, ये चमक गया ना, और एक ये आएगा, ये भी रियल है, ये भी रियल है, इसमें कोई आयोटा या कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो दो रियल सॉल्यूशन आएंगे, total number of distinct real solution पूछा था, तो आंसर इज टू, सिंपल। तो स्प्लिट करके करना था, बहुत बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं।
ये मल्टी करेक्ट में आया था, jee advanced 2013 का मल्टी करेक्ट, इसको ट्राई करो। इसमें तो बेसिकली आप ऑब्जेक्टिव अप्रोच भी यूज कर सकते हो, <laughs> ठीक है, तो भी आपका जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे बोला है कि omega is the complex number which is the cube root of unity, मतलब ओमेगा फिर से वही वाला है, आप प्रॉपर्टी याद रखो, one plus omega plus omega square zero होता है और ओमेगा क्यूब वो वन होता है। कॉम्प्लेक्स नंबर के क्वेश्चन इसी में आते हैं determinants में ही, ठीक है। तो अच्छा, यहाँ पे आपको बोला है कि पी आई जे इज ओमेगा की पावर आई प्लस जे, और जो पी जो अपना मैट्रिक्स है वो एन क्रॉस एन का है, ठीक है। तो एन का वैल्यू आपको बताना है so that P square is not equal to null matrix. O लिखा है, ओ मतलब नल मैट्रिक्स, तो P square not equal to null matrix, तो एन का वैल्यू क्या, मतलब इनमें से हम उसका ऑर्डर क्या ले लेंगे ताकि पी स्क्वायर नल मैट्रिक्स नहीं आना चाहिए। तो इसमें सिंपल आप ये करो, पहले तो आप सिंपल से स्टार्ट करो, पहले आप ले लो एन का वैल्यू टू, सबसे छोटा ऑर्डर क्या हो सकता है, एन इज द ऑर्डर, तो सबसे छोटा जो ऑर्डर हम ले सकते हैं वो टू क्रॉस टू का है। तो पहले टू क्रॉस टू में चेक कर लेते हैं कि भाई पी स्क्वायर नल मैट्रिक्स आ रहा है कि नहीं, नहीं आ रहा है, ठीक है। तो पी स्क्वायर निकालो पहले, तो पी वाला मैट्रिक्स आप कंस्ट्रक्ट करो। तो पी वाला जो मैट्रिक्स है वो ऐसा होगा ना, P one one, P one two, P two one और पी टू टू, ये टू क्रॉस टू का एक मैट्रिक्स है। अब क्वेश्चन में आपको बोला है कि पी आई जे जो है दैट इज ओमेगा की पावर आई प्लस जे, तो ये वाली डेफिनेशन आप यूज कर लो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ओमेगा की पावर वन प्लस वन, तो ओमेगा की पावर टू आ जाएगा यहाँ पे। फिर सिमिलरली यहाँ पे ओमेगा की पावर वन प्लस टू तो थ्री आ जाएगा। फिर ओमेगा की पावर इसका वैल्यू, इसका वैल्यू भी ओमेगा क्यूब आ जाएगा, और इसका वैल्यू आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर। मतलब बेसिकली इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा क्यूब का वैल्यू होता है वन और ओमेगा की पावर फोर बन जाएगा ओमेगा, क्योंकि अगेन ओमेगा क्यूब इज वन। तो ये आपका आ गया पी। अगर पी आ गया तो पी स्क्वायर निकालो और चेक करो कि इक्वल टू नल मैट्रिक्स आएगा कि नहीं आएगा। तो एक बार निकालना ओमेगा स्क्वायर वन, वन और ओमेगा, और इसको खुद के साथ पी स्क्वायर निकालो, तो पी स्क्वायर का वैल्यू नल मैट्रिक्स आएगा कि नहीं आएगा एक बार चेक करो। रो बाई कॉलम आपको मल्टीप्लीकेशन करना है, तो जैसे ही आप मल्टीप्लीकेशन करोगे यहाँ पे कितना आया, यहाँ पे आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर और प्लस वन, मतलब नल मैट्रिक्स नहीं आ रहा है ना, बाकी सारी वैल्यूज आपको निकालने की भी जरूरत नहीं है। क्या ये नल मैट्रिक्स आ रहा है? ये नल मैट्रिक्स नहीं आ रहा है, समझ गया? क्योंकि अगर कोई एक एलिमेंट भी ऐसा आ गया जो कि जीरो नहीं है, नल मैट्रिक्स तो तभी आता है ना जब सबको जीरो होना पड़ेगा। यहाँ पे जो पहला एलिमेंट आपने निकाला वही जीरो नहीं है, मतलब नल मैट्रिक्स तो नहीं आ रहा है, ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, केवल कोई भी एक एलिमेंट हमने निकाल लिया वही जीरो नहीं है, तो बाकी सारे तो क्या ही जीरो होंगे, और अगर जीरो हो भी जाएंगे तो भी मतलब सारे एलिमेंट जीरो होने चाहिए ना, then only it is a null matrix. तो पी स्क्वायर नल मैट्रिक्स नहीं आ रहा है अगर हम एन का वैल्यू टू ले तो। अब एन का वैल्यू थ्री लो, अगर मैं एन का वैल्यू थ्री लेता हूं तो तो फिर आपका पी जो बनेगा वो थ्री क्रॉस थ्री का बनेगा, तो वो ऐसा बनेगा ना, P one one, P one two, P one three, है ना, फिर P two one, two two, two three, इन सब का वैल्यू पुट करो, थ्री वन, थ्री टू और थ्री थ्री। और P का जो डेफिनेशन है वो है ओमेगा की पावर आई प्लस जे, तो यहाँ पे बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर, इधर बन जाएगा ओमेगा क्यूब, फिर ओमेगा की पावर फोर, है ना, फिर इसका वैल्यू आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर और इसका वैल्यू आ जाएगा ओमेगा की पावर सिक्स, इसका वैल्यू ओमेगा की पावर फाइव, ओमेगा की पावर फाइव, इधर ओमेगा की पावर फोर और इधर ओमेगा का क्यूब। अब इन सबको सिंप्लीफाई करो, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो ओमेगा स्क्वायर ये वन और ये ओमेगा, सिमिलरली इधर वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर और इधर ओमेगा ओमेगा स्क्वायर और वन, ये आ गया पी, ये पी आ गया। तो अब इसमें पी स्क्वायर निकालो, इसमें अगर मैं पी स्क्वायर निकालूंगा तो क्या नल मैट्रिक्स आएगा? इसमें आप मल्टीप्लाई करना, omega square one omega one omega omega square omega omega square one, और यहाँ पे इसी के साथ आपको मल्टीप्लाई करना है omega square one omega one omega omega square, इसको मल्टीप्लाई करना जरा, ये थ्री क्रॉस थ्री का मल्टीप्लीकेशन करो तो यहाँ पे नल मैट्रिक्स आ रहा है क्या? यहाँ पे अगर आप मल्टीप्लीकेशन करोगे तो ये बेसिकली आ रहा है ओमेगा की पावर फोर विच इज ओमेगा, ठीक है, तो omega plus one plus omega square, तो one plus omega plus omega square बन गया ना, तो यहाँ पे जीरो आ रहा है। सिमिलरली सारे जीरो ही आएंगे। अगर ये पूरा आप मल्टीप्लीकेशन करोगे ना तो हर जगह आपको दिख रहा होगा one plus omega plus omega square, तो ये जीरो आ रहा है क्या? ये नल मैट्रिक्स आ रहा है। मतलब अगर मैं एन का वैल्यू थ्री ले लूं तो फिर पी स्क्वायर का वैल्यू नल मैट्रिक्स आ रहा है, और अगर पी का वैल्यू टू ले लूं तो फिर नल मैट्रिक्स नहीं आ रहा है। आपको पैटर्न दिख गया? पैटर्न यही कि अगर आप कोई भी थ्री का मल्टीपल लोगे ना, इसी तरह से और फर्दर भी आप चेक कर सकते हो, बट मेरे ख्याल से पैटर्न दिख जाना चाहिए। आप ऑप्शंस भी ध्यान से देख लो, ये मल्टी करेक्ट क्वेश्चन है वैसे भी। तो बस हम 57 क्रॉस 57 के लिए तो निकालेंगे नहीं, वो तो बहुत बड़ा हो जाएगा। 55 क्रॉस 55, तो एन का वैल्यू अगर आप 55 लेके चेक करने बैठोगे तो, तो फिर है ना, फिर तो पॉसिबल ही नहीं है, फिर तो गए सारे टाइम और पूरी लाइफ टाइम ही लग जाएगा फिर तो। तो बेटर है कि पैटर्न देख लो आप। पैटर्न यही है कि अगर मैं एन का वैल्यू थ्री लेता हूं तो पी स्क्वायर का वैल्यू मतलब मल्टीपल ऑफ थ्री ले लो आप। एन का वैल्यू अगर कोई भी थ्री का मल्टीपल है तो फिर पी का जो पी स्क्वायर का जो वैल्यू आ रहा है वो नल मैट्रिक्स आ रहा है। If n is not a multiple of three तो फिर आपका जो पी स्क्वायर आ रहा है वो नल मैट्रिक्स नहीं आ रहा है। तो बस आपको यही बताना था कि नल मैट्रिक्स कब नहीं आ रहा है, तो थ्री का मल्टीपल नहीं होना चाहिए। तो कौन कौन से ऑप्शन है जो थ्री का मल्टीपल नहीं है? ये थ्री का मल्टीपल है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो इसका आंसर आ गया बी सी डी, है ना। जो भी थ्री के मल्टीपल नहीं है वो आंसर है।
B C D is the answer. समझ गया? पहला वाला थ्री का मल्टीपल है, अगर वो थ्री का मल्टीपल है तो पी स्क्वायर क्या आएगा, नल मैट्रिक्स आएगा ना। बट हम चाहते हैं कि P square not equal to null matrix, तो P square not equal to null matrix तभी आएगा जब आप थ्री का मल्टीपल नहीं लोगे। चमका? तो थ्री का मल्टीपल नहीं लेना है, सिंपल। यस, चमक गया होगा। और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं। ये क्वेश्चन है jee main 2020 का, इसको ट्राई करो। अब ये वैसा ही क्वेश्चन है जैसा आपने अभी किया, ऑलमोस्ट वैसा ही है, ठीक है। तो jee main 2020 का ट्राई करो। यहाँ पे ए एक मैट्रिक्स है, बी एक मैट्रिक्स है, थ्री क्रॉस थ्री का है, रियल मैट्रिक्स है सब कुछ, और बी आई जे आपको गिवन है, ये डेफिनेशन इज गिवन। यहाँ पे लिख देते हैं B I J is basically three की power I plus J minus two, ठीक है, ये इंटू ए आई जे। तो बस आपको जो बी मैट्रिक्स है वो कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। तो बी मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना, बी मैट्रिक्स ऐसा होगा ना, B one one, B one two, B one three, three cross three का है, B two one, B two two, B two three और B three one, B three two और थ्री थ्री, ठीक है। अब इसको आप कंस्ट्रक्ट करो, तो बस वैल्यूज पुट कर दो, आपको मिल जाएगा सब कुछ। ओके, तो बी वन वन का वैल्यू कितना आएगा, यहाँ पे देखो बी वन वन, तो आप आई और जे को वन वन पुट कर दो, तो बी वन वन तो थ्री की power one plus one minus two और ए वन वन तो कितना बन जाएगा, तो यहाँ पे बेसिकली आ जाएगा थ्री की पावर जीरो ना, क्योंकि one plus one two, two minus two तो जीरो, ठीक है, थ्री की पावर जीरो और ए वन वन ये आ जाएगा। सिमिलरली इसका वैल्यू निकालो कितना आएगा, तो थ्री की पावर वन प्लस टू, मतलब बेसिकली आई का वैल्यू पुट करो वन और जे का वैल्यू पुट करो टू, तो बी वन टू, थ्री की power one plus two, three minus two, तो थ्री की पावर वन इधर आ जाएगा, थ्री की पावर वन और ए वन टू, ठीक है। सिमिलरली आगे आएगा थ्री की पावर टू और ए वन थ्री। सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आप देखोगे two plus one three, three minus two तो वन आएगा, थ्री की पावर वन और ए टू वन, ठीक है। Similarly three square A two two और three cube A two three, ठीक है। नीचे क्या आएगा, नीचे थ्री प्लस वन फोर, तो फोर माइनस टू तो टू आएगा ना, थ्री स्क्वायर और ए थ्री वन, फिर three cube A three two और थ्री की power four A three three, तो ये आ जाएगा। दिस इज बी मैट्रिक्स, ये आपका बी मैट्रिक्स है, ठीक है, दिस इज बी मैट्रिक्स. अब आपको बोला है कि डिटर्मिनेंट ऑफ बी, अब इसका डिटर्मिनेंट ले लो, तो डिटर्मिनेंट ऑफ बी है ना, ये मैट्रिक्स था, मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट वैल्यू ले लो अब आप, तो दोनों तरफ मैंने डिटर्मिनेंट ले लिया, ठीक है, we are taking determinant both sides. तो डिटर्मिनेंट ऑफ बी और उसका वैल्यू आपको गिवन है 81, तो ये जो डिटर्मिनेंट ऑफ बी है दिस वैल्यू इज 81, ठीक है। तो आपको निकालना है determinant of A, determinant of A आपको निकालना है। तो कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले तो आप ये देख लो कि कहां कहां से हम क्या क्या कॉमन ले सकते हैं। तो हम कुछ कॉमन ले पाएंगे क्या, जैसे यहां से एक थ्री कॉमन आ जाएगा, इस पूरी कॉलम में से आप कॉमन निकाल सकते हो थ्री, यस और नो? यहां से आप कॉमन निकाल सकते हो थ्री स्क्वायर, तो पहले तो आप कॉमन ले लो, इधर से थ्री स्क्वायर कॉमन आ जाए, ये चमका कि नहीं, क्योंकि इधर भी थ्री है, इधर भी थ्री है, इधर भी थ्री है, तो थ्री कॉमन ले लो, इधर three square three square three square common ले लो, और इधर थ्री की पावर जीरो मतलब वन होता है, थ्री की पावर जीरो को हटा दो, तो इधर कुछ भी कॉमन नहीं है, समझ गया ना। फर्स्ट वाली कॉलम में यहाँ पे थ्री है ही नहीं, सेंस है ही नहीं, तो वहां पे कुछ कॉमन, तो बस आप यहाँ से थ्री ले लो, यहाँ से थ्री स्क्वायर ले लो, मतलब टोटल कॉमन आपका आ जाएगा थ्री का क्यूब, और बचेगा क्या क्या, तो बचेगा यहाँ पे तो ए वन वन, इधर आपके पास है three times A two one और three square times A three one, ठीक है, ये है, और इधर से आपने थ्री कॉमन ले लिया तो A one two, A two two और ए टू थ्री, और इनके कोएफिशिएंट्स क्या क्या आ जाएंगे, आ, अच्छा नहीं, इधर ए थ्री टू, ठीक है, इनके कोएफिशिएंट्स क्या क्या आ जाएंगे बताना। आपने थ्री कॉमन ले लिया तो यहाँ पे थ्री और इधर थ्री स्क्वायर, इधर थ्री आ जाएगा और इधर थ्री स्क्वायर आ जाएगा, चमक गया होगा ना। सिमिलरली यहाँ पे है A one three, A two three और ए थ्री थ्री, चमका ना, ये बस बेसिकली थोड़ा लेंदी है। बाकी थ्री स्क्वायर आपने कॉमन ले लिया तो बचेगा कुछ नहीं, इधर थ्री और इधर थ्री स्क्वायर, तो कुछ नहीं, थ्री और थ्री स्क्वायर, ये, और ये बेसिकली डिटर्मिनेंट है, ठीक है, दिस इज डिटर्मिनेंट, और इसका वैल्यू है एटी वन। यहां तक चमक गया। अब उसके बाद फिर से कॉमन ले लो, उसके बाद फिर से कॉमन ले लो, लेकिन रो में से, तो ये वाली रो में से थ्री कॉमन आ जाएगा और ये वाली रो में से थ्री स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, मतलब टोटल कितना कॉमन आया, थ्री और थ्री स्क्वायर, तो थ्री क्यूब, और थ्री क्यूब ऑलरेडी है तो थ्री की पावर सिक्स हो जाएगा, ठीक है, थ्री क्यूब और थ्री क्यूब तो थ्री की पावर सिक्स, और यहां पे जो बन जाएगा वो बस यही बचेगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बचेगा। अब A two one, A two two, A two three, समझ गए ना, A three one, three two, three three, and this is equal to eighty one. तो बस बेसिकली आपका आ गया थ्री की power six into determinant of A equal to eighty one होता है थ्री रेज टू फोर, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया वन बाई नाइन आ गया, सिंपल। तो final answer is one by nine, option D is the answer. Yes और नो? ये कितने लोगों को चमक गया? तो बस आपको वैल्यू पुट करना होता है। अगर आपको इस तरह की कुछ भी डेफिनेशन गिवन है तो सबका वैल्यू पुट कर दो आप आराम आराम से, फिर कॉमन ले लो, कॉमन निकालते ही आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन करते हैं, ये भी jee main 2021 का है, ये भी ऑलमोस्ट वैसा ही क्वेश्चन है जैसा आपने अभी किया, ठीक है। तो इसमें भी ए और बी दो है, है ना, determinant of A is four, तो ये गिवन है determinant of A is four, ठीक है, थ्री क्रॉस थ्री के मैट्रिसेस है, और R I denote the ith row if matrix B is obtained by performing this operation on two A, ठीक है। तो टू ए आप लिखो पहले तो, है ना, तो लेट लेट अस अज्यूम कि टू ए क्या होगा, तो जो भी आपका मैट्रिक्स ए है वो तो ये होगा ना, A one one, A one two, A one three, फिर A two one, two two, two three.
और यहाँ पे थ्री वन थ्री टू और थ्री थ्री, ठीक है, ये है। इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो तो हर जगह टू आ जाएगा। Okay, so this is two A matrix. ये मैट्रिक्स कौन सा है? ये मैट्रिक्स है टू ए। तो आपको कह रहा है कि ये वाला ऑपरेशन आप लगा दो टू ए के ऊपर, तो आपके पास मैट्रिक्स बी बनेगा। Matrix B is obtained by performing this operation on two A. तो टू ए के ऊपर ये ऑपरेशन लगाओ तो मैट्रिक्स बी बनेगा। तो आप मुझे मैट्रिक्स बी बताओ। अच्छा, मैट्रिक्स बी के अंदर आपको बोल रहा है कि are to को रिप्लेस करना है, ठीक है, are to को रिप्लेस करना है, तो आर वन और आर थ्री को रिप्लेस तो करना नहीं है, तो उसको आप लिख लो सेम टू सेम, ठीक है। इसको रिप्लेस नहीं करना है, इसको भी रिप्लेस नहीं करना है, तो इसको आप लिख लो सेम टू सेम, ठीक है। यस, ये चमक गया होगा। और अगर आप यहां पे देखोगे तो जो are to है उसका कोएफिशिएंट है टू are to, मतलब value of determinant will not remain same. अगर यहां पे are to का कोएफिशिएंट वन होता ना तो, तो हम बोल देते कि भाई प्रॉपर्टी है, value of determinant will remain same, but यहां पे वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट चेंज हो जाएगा। ये ऑपरेशन अलाउड है क्या? हमने जो प्रॉपर्टी थी पढ़ी थी उसके हिसाब से मैंने आपको बोला था कि इसका कोएफिशिएंट हमेशा वन होना चाहिए। अगर इसका कोएफिशिएंट वन नहीं है मतलब डिटर्मिनेंट का वैल्यू चेंज हो जाएगा, it will not remain the same. तो वही तो आपसे पूछा है कि नई वैल्यू बताओ, डिटर्मिनेंट ऑफ बी की वैल्यू बताओ, डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू गिवन है, तो value of determinant will change, और वो जो चेंज आएगा वही आपसे पूछा। तो इसमें कंफ्यूज मत होना कि सर इन्होंने तो ये लगा रखा है, आपने तो बोला था कि इसका कोएफिशिएंट हमेशा वन होता है। हाँ, तो वन होगा तभी डिटर्मिनेंट का वैल्यू सेम रहेगा। यहां पे वन नहीं है तो it will change, simple सा फंडा। वो चेंज होने के बाद कौन सा ऑप्शन आएगा यही तो आपको बताना है, ठीक है ना। तो बस आप ये ऑपरेशन लगाओ, तो जो अपना रो टू है इस रो टू को हम रिप्लेस कर देंगे रो टू टाइम्स रो टू और फाइव टाइम्स रो थ्री के साथ, ठीक है। तो टू टाइम्स रो टू, ये रो टू का डबल कर दो, रो टू का डबल करेंगे तो four times A two one आ जाएगा, या इसका डबल, और five times row three, row three को फाइव से मल्टीप्लाई करो तो यहाँ पे टेन आ जाएगा ना, तो plus ten times A three one ऐसा आएगा, ठीक है। सिमिलरली अगला वाला एलिमेंट क्या आएगा, अगला वाला एलिमेंट आएगा four times A two two, है ना, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करो तो ten times A three two ये आ जाएगा। सिमिलरली अगले वाले में आ जाएगा four times A two three, है ना, इसका डबल और इसका फाइव टाइम्स, और ten times A three three, तो ये आ जाएगा। तो ये आ गया। अब आपसे पूछ रहा है कि डिटर्मिनेंट ऑफ बी बताओ, तो अब आप दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो, इसका डिटर्मिनेंट और इसको भी डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट कर लो अब, क्योंकि अब अपने को डिटर्मिनेंट निकालना है। जब भी ये सब ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो मैट्रिक्स के ऊपर करते हैं, ये जो ऑपरेशंस होते हैं वो मैट्रिक्स के ऊपर होते हैं, बट बाद में फिर आप उसका डिटर्मिनेंट ले लो क्योंकि डिटर्मिनेंट वैल्यू पूछा है, they are asking determinant of B, तो बस ये डिटर्मिनेंट ऑफ बी आपको निकालना है। तो देखो सबसे पहले तो यहां से टू कॉमन आ जाएगा, है ना, यहां से टू कॉमन आ जाएगा, तो पहले तो टू टू कॉमन ले लो और बाकी जो बचेगा उसको स्प्लिट कर दो, ठीक है। तो टू और टू कॉमन आ गया फोर, तो डिटर्मिनेंट ऑफ बी में आपका फोर तो कॉमन आ गया और बाकी जो बच गया उसको आप स्प्लिट कर दो, तो A one one, A one two, A one three, यहाँ पे three one, three two, three three, ठीक है, स्प्लिट कर देंगे। और इधर भी सेम आएगा A one one, one two, one three और यहाँ पे थ्री वन, थ्री टू और थ्री थ्री, ये चमका। और स्प्लिट करेंगे तो स्प्लिट करेंगे तो four times, four times, four times, यहाँ पे आ जाएगा four times A two one, four times A two two और फोर टाइम्स ए टू थ्री, और इधर ten times A three one, ten times A three two और टेन टाइम्स ए थ्री थ्री। चमक गया ना। तो टेन को तो बाहर निकाल लो आप, ये जो टेन है उसको बाहर निकाल लूं मैं, टेन टेन टेन, तो टेन को बाहर निकाल दो आप, बाहर लिख दो इधर टेन, यहाँ पे टेन आ गया। तो बेसिकली इसका वैल्यू कितना हो गया, ये आ गया ना अपने पास, तो इसका वैल्यू तो जीरो होगा, यस और नो, क्योंकि आपको दिख रहा है A three one, A three two, A three three और नीचे भी सेम है, तो दो रो सेम है। अगर दो रो सेम है तो उसका वैल्यू तो जीरो हो गया। यहां से आप फोर कॉमन ले लो, यहां से फोर कॉमन ले लोगे तो ये फोर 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 बाहर लिख दो आप इधर, ये फोर को कॉमन ले लिया। अगर मैंने फोर को कॉमन ले लिया तो ये अब बन गया आपका डिटर्मिनेंट ऑफ ए, जिसका वैल्यू आपको गिवन है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपका आंसर आएगा फोर इंटू फोर इंटू ये है डिटर्मिनेंट ऑफ ए, तो four into four into determinant of A का वैल्यू आपको गिवन है फोर, तो वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, ultimately sixty four is the answer. हमका सिक्सटी फोर मतलब option A is the answer. चमक गया ना। तो बस आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए को बनाना होता है प्रॉपर्टीज लगा लगा के, समझ में आया ये, ठीक है। ये काफी सिंपल है। और आगे बढ़ते हैं। अब ये तो jee main के क्वेश्चन थे छोटे मोटे, एडवांस के क्वेश्चन पे आते हैं, <laughs> ठीक है। एडवांस के क्वेश्चन और स्पेशली वो काउंटिंग वाले क्वेश्चन आते हैं ना कि भाई नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट मैट्रिसेस, कि कितने ऐसे मैट्रिसेस आएंगे जो बेसिकली ये सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। अगेन इसमें omega is not equal to one, be the cube root of unity, omega is the cube root of unity जो कि कॉम्प्लेक्स वाला है, वन नहीं है। क्योंकि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में तीन रूट होता है, एक वन, एक ओमेगा, एक ओमेगा स्क्वायर। तो इन्होंने स्पेशली बोल दिया कि वन तो नहीं है, तो जो कॉम्प्लेक्स वाले होते हैं वो है omega. Omega is the complex cube root of unity and S is the set of all the non singular matrices. Non singular मतलब इसका जो डिटर्मिनेंट वैल्यू होगा, जैसे मान लो ये ए है तो determinant of A not equal to zero. Non singular का डेफिनेशन क्या होता है? नॉन सिंगुलर का डेफिनेशन यही होता है कि determinant not equal to zero, single नहीं है तो जीरो नहीं है, ठीक है। यस, तो बेसिकली इसका determinant not equal to zero कर दो, तो determinant of one A B omega one C omega square omega और वन, इसका determinant not equal to zero होना चाहिए। अब ये बोल रहा है कि where each of A B and C is either omega और ओमेगा स्क्वायर। ये वाला स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़ लो, where each of A B C is either omega और मतलब ए का वैल्यू या तो ओमेगा हो सकता है या ओमेगा स्क्वायर हो सकता है, ठीक है। मतलब बेसिकली ए का वैल्यू, बी का वैल्यू और सी का वैल्यू इज आइदर ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। ए बी सी का वैल्यू या तो ओमेगा है या ओमेगा स्क्वायर है। तो अब आपको बताना है कि भाई हम ऐसे कितने मैट्रिसेस बना सकते हैं जो कि नॉन सिंगुलर भी हो और जिसमें ए बी सी का वैल्यू ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर ही होना चाहिए, इसके बाहर नहीं होना चाहिए। तो how many matrices we can construct of such type. समझ गए ना, क्वेश्चन समझ में आया? तो बस ये क्वेश्चन काफी सिंपल ही है। आप नॉन सिंगुलर बोला है तो पहले determinant of A not equal to zero कर दो। तो इसको ओपन करो, इसको ओपन करेंगे तो वन माइनस सी ओमेगा और माइनस ए, ठीक है, माइनस ए के साथ आ जाएगा omega minus C omega square, यही आएगा omega minus C omega square, और प्लस बी के साथ क्या आ जाएगा, इधर ओमेगा स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, ये तो जीरो आ जाएगा and this is not equal to zero, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसको आप क्या करो, इसको फर्दर आप सिंप्लीफाई कर लो, वन माइनस सी ओमेगा, यहां से आप ओमेगा कॉमन ले लो, ओमेगा कॉमन ले लेंगे तो फिर से आ जाएगा वन माइनस सी ओमेगा, ये तो जीरो ही है, नॉट इक्वल टू, ये फैक्टराइज हो गया। अगर आपको ध्यान से दिख रहा है तो ये फैक्टराइज हो गया ना, जैसे ही आपने यहां से ओमेगा कॉमन लिया, ओमेगा कॉमन आ गया, तो ये one minus C omega, one minus C omega common ले लो, तो फैक्टराइज हो जाएगा one minus C omega multiplied by one minus A omega not equal to zero, ये आ गया। इसका मतलब वन माइनस सी ओमेगा जीरो नहीं होना चाहिए और वन माइनस ए ओमेगा भी जीरो नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ये सिंगुलर बन जाएगा। इसका मतलब सी का वैल्यू वन बाई ओमेगा नहीं होना चाहिए और ए का वैल्यू भी वन बाई ओमेगा नहीं होना चाहिए। ये जो ऊपर वाला वन है उसको आप लिख दो ओमेगा क्यूब, है ना, सिंप्लीफाई करने के लिए इसको आप लिख दो ओमेगा क्यूब। तो बेसिकली सी का वैल्यू ओमेगा स्क्वायर नहीं होना चाहिए और ए का वैल्यू भी ओमेगा स्क्वायर नहीं होना चाहिए, ठीक है, तभी वो नॉन सिंगुलर होगा। तो अब देखो आपको क्वेश्चन में ओरिजिनली ये बोला था कि ए बी सी का वैल्यू या तो ओमेगा है या ओमेगा स्क्वायर है, ओमेगा स्क्वायर हो नहीं सकता, तो क्या होगा, ओमेगा सी का वैल्यू ओमेगा स्क्वायर नहीं हो सकता, तो सी का वैल्यू ओमेगा होना ही पड़ेगा, there is no other option. और ए का वैल्यू ओमेगा स्क्वायर नहीं हो सकता, तो ए को भी ओमेगा होना ही पड़ेगा, there is no other option. बस बी के पास ऑप्शन है, तो बी का वैल्यू आप ओमेगा भी ले सकते हो, ओमेगा स्क्वायर भी ले सकते हो। तो टोटल कितनी कितनी चॉइसेस है, अगर आप ऐसे टेबल बनाओगे तो ए बी सी, ठीक है, ए बी सी, ए को तो ओमेगा होना ही पड़ेगा, इसको भी ओमेगा होना ही पड़ेगा, इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ओमेगा या ओमेगा स्क्वायर। तो टोटल कितने सॉल्यूशन सेट आएंगे, बस ये एक सेट आएगा, ये दूसरा सेट आएगा। तो total what is the answer, इसका जो फाइनल आंसर है दैट इज टू। समझा, टोटल दो सेट आएंगे टोटल दो मैट्रिसेस बनेंगे। एक बार आप ये पहला वाला सेट यूज कर लो, है ना, एक बार बी का वैल्यू ओमेगा और एक बार बी का वैल्यू ओमेगा स्क्वायर, और ए और सी का वैल्यू फिक्स है क्योंकि ओमेगा स्क्वायर तो हो नहीं सकता, तो उसको ओमेगा होना ही पड़ेगा, there is no other option. B के पास ऑप्शन है, उसका वैल्यू आप कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। तो दो सॉल्यूशन आएंगे, ठीक है, सिंपल ही था ये भी। ये वाला ट्राई करो jee main का, ये कैसे करेंगे, इसमें आपको एफ एक्स एक फंक्शन गिवन है तो मैक्सिमम वैल्यू बताना, और इस तरह के क्वेश्चन भर भर गए ना, कम से कम तीन चार क्वेश्चन तो मेरे ख्याल से इसमें आपको आराम से दिख जाएंगे, केवल 2021 के, <laughs> ठीक है, केवल 2021 के रिपीटेड क्वेश्चंस। तो ये कैसे करेंगे, देखो पहले इसको सिंप्लीफाई करो, उसके बाद ही इसको ओपन करो। तो सिंप्लीफाई करने का बेस्ट तरीका कोई बता सकता है क्या? मेरे ख्याल से सिंप्लीफाई करने का बेस्ट तरीका क्या होगा बताओ। सिंप्लीफाई करने का बेस्ट तरीका ये होगा कि इसको और इसको ऐड कर दो, है ना, ताकि ये sine square plus cos square, sine square plus cos square, sine square plus cos square, ये सब वन हो जाए। तो बेसिकली कॉलम वन को रिप्लेस कर दो आप कॉलम वन प्लस कॉलम टू के साथ, ये ट्रांसफॉर्मेशन आप लगा दो। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन जैसे ही लगाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इन दोनों को ऐड करना तो वन प्लस वन टू आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी वन प्लस वन तो टू आ जाएगा, और इधर sine square plus cos square तो केवल वन आएगा यहाँ पे, बाकी सब सेम है, one plus cos square x, फिर यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स, फिर कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ पे cos two x, cos two x और साइन। अब इसके बाद क्या करें, इसके बाद अगेन आप ऐसा कुछ करो कि दो जीरो आ जाए, दो जीरो या तीन वन, आंखों में चमक तभी आएगी, है ना। आंखों में चमक कब आएगी बताओ, ऐसा कुछ बताओ कि यार आंखों में चमक आ जाए सीधा। अगर आंखों में चमक आ गई तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, बस उसके बाद खत्म है, ठीक है। तो ऐसा कुछ करो कि मजा आ जाए। After this what should we do, एक काम करो इसको और इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, और क्या, ये रो वन रो टू को सब्ट्रैक्ट कर दो तो एक तो जीरो यहाँ पे बन जाएगा, एक इधर बन जाएगा, दिख गया कि नहीं, ये दोनों सेम है, ये दोनों भी सेम है, तो सिंस सेम सेम है तो आप क्या करो रो वन को रिप्लेस कर दो row one minus row two के साथ, ये वाला ट्रांसफॉर्मेशन आप यूज कर लो, ठीक है। तो आपका एफ एक्स क्या आ जाएगा, यहाँ पे एफ एक्स आ जाएगा, रो वन को रिप्लेस करना है तो पहले ये सब तो सेम रहेगा, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन कॉस स्क्वायर एक्स और इधर कॉस टू एक्स और साइन टू एक्स, ठीक है ना, इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस आपका ये रो वन चेंज है, रो वन को कर दो row one minus row two, तो इधर जीरो, इधर माइनस करोगे तो वन और इधर माइनस करोगे तो जीरो, तो देखो दो जीरो आ गए। अगर दो जीरो आ गए तो इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर लो, और इसके रिस्पेक्ट में ओपन करेंगे तो इसका जो कोफैक्टर होता है वो नेगेटिव होता है, ये चार एलिमेंट होता है ना जिनका कोफैक्टर नेगेटिव होता है, तो ये जब ओपन होगा तो माइनस वन के साथ ओपन होगा, है ना। तो आप ले लो माइनस वन, तो अगले स्टेप में ऐसा आ जाएगा f x है ना। इधर एक्चुअली आपके पास है वन, बट इसका कोफैक्टर नेगेटिव होता है तो माइनस के साथ ये ओपन होगा, माइनस वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा two sine x, cross multiply कर दो तो टू साइन एक्स नहीं टू साइन टू एक्स है ना, टू साइन टू एक्स और माइनस कॉस टू एक्स, तो ये आ गया बस। तो दिस इज योर फंक्शन और इसका मैक्सिमम वैल्यू बताना है। तो बेसिकली ये आ गया cos two x minus two sine two x. Maximum value निकालने के लिए एक वो था ना, ट्रिग्नोमेट्री में आपने पढ़ा होगा कि भाई कॉस थीटा प्लस मतलब a cos theta plus b sine theta, इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो होता है under root of a square plus b square पढ़ा था, और जो मिनिमम वैल्यू होता है वो होता है minus under root of a square plus b square. आपसे पूछा है मैक्सिमम वैल्यू, तो बता दो बस what is the maximum value. यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, इधर कोएफिशिएंट टू है, तो मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगा under root of one square plus two square. Maximum value is root five आ गया इसका आंसर, ठीक है, root five is the answer. चमका, root five is the maximum value of this, ठीक है। इसमें और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। अगर कोई बोल रहा है कि R one minus R two कर दो, कोई कह रहा है C one minus C two कर दो, तो हजारों तरीके हो सकते हैं। This is one of the method. आप और भी कुछ ट्राई कर सकते। अगर आपको लग रहा है कि सर ऐसा करने से दो जीरो क्रिएट हो रहे, तो हो सकता है हो रहे हो, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, but this is one of the method जो हम कर सकते हैं, ठीक है। हजारों तरीके हो सकते हैं मैट्रिसेस एंड determinants में। और आगे बढ़ते हैं, ये भी देखो एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन, ये एटीन्थ मार्च का है और ये सिक्सटीन्थ मार्च का है, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। आप एक मतलब इसको ट्राई करो, हल्का सा ही डिफरेंस है, माइनर डिफरेंस। इसमें बस आपको नंबर ऑफ सॉल्यूशंस निकालने हैं, उसमें मैक्सिमम वैल्यू पूछा था, इसको कैसे करेंगे, तो इसमें भी आप ऐसे ही कर दो, इसमें आप row one plus row two कर दो, तो जैसे ही आप row one plus row two करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा टू, इन दोनों को ऐड करोगे तो फिर से टू, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो वन, ठीक है। तो टू टू वन, उसके बाद कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ पे फोर साइन टू एक्स, इधर आपके पास है one plus cos square x और फोर साइन टू एक्स। इसमें फर्दर क्या करेंगे, one plus four sine two x और कॉस स्क्वायर एक्स। अब इसमें फर्दर ऐसा कुछ करो कि आंखों में चमक आ जाए, तो आंखों में चमक कैसे आएगी, आंखों में चमक आनी चाहिए, उसके लिए दो जीरो या तीन वन, तो दो जीरो क्रिएट करने का कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्या, दो जीरो क्रिएट करने के लिए इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, ये दोनों सेम है और ये दोनों सेम है, आप कर दो सी वन को रिप्लेस कर दो C one minus C two के साथ, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आ जाएगा जीरो, इधर भी आ जाएगा जीरो, ये दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे, ये दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे, इधर आपके पास आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, this minus this, column one minus column two, इधर आपके पास है टू, ये सब सेम आएगा, ठीक है, everything will be exactly same, four sine two x और इधर है वन कॉस स्क्वायर एक्स और one plus four sine two x, तो ऐसा कुछ आ रहा है, this is equal to zero, ठीक है, this is equal to zero. अब इसके रिस्पेक्ट में ओपन करेंगे तो अगेन इसका कोफैक्टर भी नेगेटिव होता है, ओके, तो माइनस ऑफ माइनस वन तो वो प्लस वन हो जाएगा, और उसके साथ यहाँ पे आ जाएगा two plus eight sine two x और ये minus four sine two x, ठीक है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई ये और ये, तो बेसिकली ये आ जाएगा this is equal to zero. तो यहां से आपके पास आ गया two plus four sine two x equal to zero, तो साइन टू एक्स का वैल्यू आ गया माइनस वन बाई टू। अब साइन का वैल्यू माइनस वन बाई टू कहाँ कहाँ पे होता है, ट्रिग्नोमेट्री आना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। तो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन याद आया, प्रिंसिपल सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, प्रिंसिपल सॉल्यूशन नहीं निकालना आता है तो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन का वन शॉट देखना पड़ेगा। स्टेप नंबर वन क्या होता है, स्टेप नंबर वन अल्फा का वैल्यू, तो साइन का वैल्यू इसमें मॉड ले लो, मॉड ले लोगे तो वन बाई टू कब होता है, वन बाई टू होता है थर्टी डिग्री पे, मतलब pi by six. Step number two, यहाँ पे साइन एक्स नेगेटिव है, तो साइन एक्स नेगेटिव कब होता है, साइन एक्स नेगेटिव होता है थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। तो बेसिकली थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट में प्रिंसिपल सॉल्यूशन होता है पाई प्लस अल्फा और टू पाई माइनस अल्फा, तो ये आएंगे प्रिंसिपल सॉल्यूशन। तो एक तो आ जाएगा सेवन पाई बाई सिक्स और एक आ जाएगा इलेवन पाई बाई सिक्स। लेकिन ये टू एक्स का वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे साइन टू एक्स है तो ये टू एक्स का वैल्यू है, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा सेवन पाई बाई ट्वेल्व और इलेवन पाई बाई ट्वेल्व। ये चमका, तो ये प्रिंसिपल सॉल्यूशन आपको निकालना आना चाहिए। तो बस सेवन पाई बाई ट्वेल्व और ये चमका, ठीक है, और तीन स्टेप में आपका प्रिंसिपल सॉल्यूशन आ जाएगा। तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन निकाल के फिर आप आराम से यहाँ पे आंसर टिक कर सकते हो, ठीक है। स्टेप नंबर वन अल्फा निकालो मॉड लेके, फिर स्टेप नंबर टू क्वाड्रेंट, तो कहाँ पे नेगेटिव होता है चेक कर लो, और फिर हर एक क्वाड्रेंट में एक स्पेसिफिक फॉर्मूला होता है, एक टेबल हमने बनाया था, तो उसके हिसाब से आपको आंसर देना है, ठीक है। यस और नो, चमका, आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन। अच्छा ये होमवर्क में कर लेना क्योंकि अगेन सिमिलर क्वेश्चन, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन करेंगे से, इसमें भी पूछा है maximum value of f x, और ये भी jee main 2021 का कोई अलग शिफ्ट का होगा, ठीक है। तो इसको एक बार आप होमवर्क में लिख लो, इसको लिख लो आप, बाद में कर लेना, फाइन। ओके, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं उसके बाद ब्रेक, फाइन। तो ये वाला क्वेश्चन ये कैसे करेंगे, ये भी बहुत चिंदी क्वेश्चन है। इसमें बेसिकली ए आपको गिवन है, आपको निकालना है determinant of A square minus half I, और इसका डिटर्मिनेंट जीरो करना है, बस सिंपल। ये तो बहुत ही चिंदी क्वेश्चन नहीं है। ए स्क्वायर निकालो, माइनस हाफ आई कर दो और डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो कर दो। तो पहले ए स्क्वायर निकालो, चलो how to find out A square. A square होता है ए इंटू ए, तो zero sine alpha sine alpha zero, ठीक है, ये ए इंटू ए, तो ए स्क्वायर बताओ कितना आएगा, थोड़ी मेहनत बस आपको करनी पड़ेगी। ए स्क्वायर निकालोगे, रो बाई कॉलम कर लेना, ये रो बाई कॉलम, तो बेसिकली यहाँ पे बन जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा, ठीक है। फिर रो बाई कॉलम इधर जीरो आ जाएगा, फिर रो बाई कॉलम इधर भी जीरो आ जाएगा, फिर रो बाई कॉलम इधर साइन स्क्वायर अल्फा आ जाएगा, ठीक है। So this is A square, A square आ गया। अब आपको करना है A square minus half I, तो A square minus half I इसका वैल्यू कितना होगा, तो ये होगा बेसिकली ए स्क्वायर तो अपने पास आ ही गया है, साइन स्क्वायर अल्फा, इधर साइन स्क्वायर अल्फा, इधर जीरो और इधर जीरो, और माइनस हाफ आई, तो वो ऐसा आ जाएगा ना, इधर हाफ और इधर हाफ, बाकी सब जीरो जीरो। तो बस अब दोनों को माइनस कर दो, दोनों को माइनस करेंगे तो sine square alpha minus one by two, और इधर भी sine square alpha minus one by two, इधर जीरो इधर जीरो, और इसका डिटर्मिनेंट आपको, इसका डिटर्मिनेंट जीरो करना है, तो इसका डिटर्मिनेंट ले लो और इक्वल टू जीरो कर दो। तो डिटर्मिनेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, ये और ये, तो बेसिकली आपके पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा sine square alpha minus one by two, इसका whole square equal to zero. तो बेसिकली साइन स्क्वायर अल्फा कितना आ गया, वन बाई टू आ गया। तो अल्फा का वन ऑफ द वैल्यू आपको बताना है, ठीक है, possible value of alpha pi by four आ गया, ठीक है, क्योंकि sine square alpha is one by two, तो साइन अल्फा एक वन ऑफ द पॉसिबिलिटी बताओ ना आप तो, तो साइन अल्फा की एक पॉसिबिलिटी है वन बाई रूट टू, और वन बाई रूट टू पे कितना होगा, pi by four, pi by four is the answer. चमका, तो ये भी काफी सिंपल ही था, ठीक है। अब यहां से हम कंटिन्यू करेंगे आफ्टर द ब्रेक, ठीक है। तो एक ब्रेक आप ले लो फटाफट से, after break will continue from here, ठीक है। स्पेशल determinants, ये स्पेशल determinants काफी स्पेशल है क्योंकि इसके ऊपर काफी क्वेश्चन आते हैं, <laughs> ठीक है, तो बहुत ही स्पेशल है। एक स्टैंडर्ड ब्रेक ले लेते हैं विदाउट एनी बार्गेनिंग, <laughs> ठीक है। यस, ओवरलोड, हाँ ओवरलोड को कम करने, ये क्या कह रहा है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, वो पढ़ेंगे, वो लास्ट टॉपिक है आज की क्लास में। जैसे ही हम कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन पे आएंगे that will be the last topic of today's class, ठीक है। तो वो पढ़ा दूंगा, टेंशन मत लो। अभी आप ब्रेक ले लो और जैसे ही ये ब्रेक का टाइम खत्म होता है तो फटाफट वापस आ जाना सब लोग, फिर कंटिन्यू करेंगे स्पेशल determinants है। इसके बाद फिर क्रैमर्स रूल, क्रैमर्स रूल का एक क्वेश्चन पक्का आता है, अगर आपको क्रैमर्स रूल नहीं आता है आज की क्लास में सीख लो, एक क्वेश्चन तो गारंटीड है उस टॉपिक से आएगा ही आएगा, ठीक है। बाकी डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चंस भी हमने काफी सारे देखे, इनफैक्ट इसमें स्पेशल determinants में भी हम काफी सारे क्वेश्चंस देखेंगे, मेन और एडवांस के दोनों मिक्स, ठीक है। चलो तो मिलते हैं फिर आफ्टर 25 मिनट्स, ओके।
Hello hello hello, yes आगे क्या सब लोग, है ना? एक बार फटाफट कंफर्म कर दो, उसके बाद स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आई होप कि सब लोग आगे होंगे। यस लेट्स रिज्यूम, एक बार फटाफट लिख दो चैट में ताकि रिज्यूम करते हैं फिर, ठीक है। तो यस आ गए सब लोग, समीरन आ गया, R J M is there, okay, Pratham, Ashish, चलो प्रेजेंट प्रेजेंट प्रेजेंट, स्टार्ट करें। यस एक बार कंफर्म कर दो फटाफट, सब लोग वापस आ गए, स्टार्ट करते हैं। Yes sir, I am suffering from fever, first Jan से बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, प्लीज सजेस्ट। यार अभी तो अपनी तबीयत का ध्यान रखो, एक बार तबीयत सही हो गई तो फिर रिज्यूम कर देना, और क्या, एकदम फुल फोर्स में, है ना। तो अभी तो it is very very important कि आप अपनी तबीयत का ध्यान रखो, हेल्थ फर्स्ट आता है, उसके बाद पढ़ाई और ये सब जितनी भी दुनिया भर की चीज़ है, बट पहले तो आप अपनी तबीयत का ध्यान रखो, क्योंकि अगर और तबीयत खराब हो गई ना पढ़ाई के चक्कर में तो और एक हफ्ता और निकल जाएगा। तो पहले तबीयत ठीक कर लो, उसके बाद पढ़ाई का टेंशन बाद में लेना, ठीक है। That is my suggestion. Start करते हैं, ठीक है। आई होप कि सब लोगों ने इसको शेयर कर दिया होगा with the hashtag of bounce back, है ना, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। अगर किसी ने नहीं किया तो डेफिनेटली अभी के अभी फटाफट कर लेना, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, स्पेशल determinants के बारे में बात करेंगे। तो यार यहाँ पे कुछ स्पेशल determinants लिखे हुए, इनको पहले तो आपको समझना है और फिर इनको याद भी करना है अल्टीमेटली, ठीक है, क्योंकि ये बहुत बार क्वेश्चंस में यूज हो जाता है डायरेक्टली। तो अगर इसका वैल्यू आपको याद होगा तो एग्जाम में आपका टाइम बचेगा, है ना। तो ये वो वाले determinants हैं जो बार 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 रिपीट होते हैं, ओके। तो ये वाला डिटर्मिनेंट नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, स्पेशली ये जो थर्ड वाला है ना, ये तो सुपर इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप डायरेक्टली याद रखो, ठीक है। तो पहले इसको याद करने की कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट वाला क्या है, देखो फर्स्ट वाला जो है उसमें है one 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 X Y Z, और इन ये दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर है अगर आप ध्यान से देखोगे तो, बस यहाँ पे स्क्वायर है सारे, यहाँ पे सारे क्यूब है, that is the only difference, है ना। One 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 X Y Z X Y Z same है, यहाँ पे X square Y square Z square, इधर X cube Y cube Z cube. और वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो वैल्यू निकालने के लिए बस फैक्टर्स है, तीन फैक्टर यहाँ पे X minus Y, Y minus Z और जेड माइनस। तो साइक्लिक ऑर्डर में आप देख लो, एक्स माइनस वाई, फिर वाई माइनस जेड और फिर जेड माइनस एक्स। सिमिलरली यहाँ पे भी आएगा X minus Y, Y minus Z और जेड माइनस एक्स, बट एक एक टर्म एक्स्ट्रा आएगा क्योंकि एक डिग्री ज्यादा है ना, तो यहाँ पे भी एक डिग्री ज्यादा आएगा, एक टर्म एक्स्ट्रा आएगा, X plus Y plus Z आ जाएगा, ओके। तो सबका सम मतलब बेसिकली। तो आप पहला वाला याद करो, दूसरा वाला याद करो, तो ती, तीसरा वाला जो वो तो सुपर इंपॉर्टेंट है, वो तो अभी का भी याद करो, <laughs> ठीक है। तो ये क्या है, इसमें भी अगेन मतलब ऐसे ही है, ए बी सी, फिर B C A cyclic order में ही है, ओके, तो ए बी सी, उसके बाद बी सी ए, उसके बाद सी ए बी, चमक गया ना। तो इसका जो डिटर्मिनेंट वैल्यू होता है वो होता है minus of A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. यहाँ पे आप वो आइडेंटिटी भी यूज कर सकते हो, ये A cube plus B cube plus C cube minus three A B C की एक आइडेंटिटी आपने बचपन में पढ़ रखी होगी, A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A. तो जो भी आपने इसकी आइडेंटिटी पढ़ रखी होगी उसको भी आप यूज कर सकते हो। बट अल्टीमेटली ये वैल्यू अगर आप याद कर लोगे ना तो बार बार निकालना नहीं पड़ेगा, आपका टाइम बचेगा बेसिकली। इस, इस डिटर्मिनेंट को आप कितनी बार ओपन करोगे, अगर आपको एक आइडिया होगा तो आपको डायरेक्टली मतलब इसका वैल्यू पता ही है, आप डायरेक्टली इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये तीनों determinants काफी स्पेशल है, इसको आप डायरेक्टली याद कर लोगे तो थोड़ा टाइम आपका बच जाएगा अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो, ठीक है। चलो अब ये सब आया कैसे, तो उसका भी डेरिवेशन भी देख लेते हैं। मतलब अगेन इसमें बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही है, बेसिक कॉन्सेप्ट आप यहीं पे लिख लो, तो बेसिक कॉन्सेप्ट आपका वही है कि आंखों में चमक कब आएगी बताओ। बेसिक कॉन्सेप्ट वही है कि भाई आंखों में चमक आ जानी चाहिए, और आंखों में चमक तभी आएगी जब या तो दो जीरो या फिर दो या फिर तीन वन, है ना। तो आपका एम क्या होना चाहिए, आपका एम होना चाहिए कि या तो दो जीरो बना लो या तीन वन बना लो, बस सिंपल एज that, ठीक है। तो या तो वन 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 ऐसा बना लो, या कोई भी एक रो या कोई भी एक कॉलम, उसमें तीन वन आ जाना चाहिए, तो तीन वन या दो जीरो। अगर तीन वन या दो जीरो आ गया तो बस आंखों में चमक, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो या तो आप ऐसा कुछ क्रिएट कर लो या तो आप ऐसा कुछ क्रिएट कर लो, उसके बाद आप उसको ओपन कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो फर्स्ट वाला है, मान लो इसका वैल्यू मुझे डिराइव करना है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे तीन वन ऑलरेडी है, अगर तीन वन ऑलरेडी है तो आप इसको दो जीरो में कन्वर्ट कर दो, है ना। यहाँ पे वन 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 ऑलरेडी है, मतलब ऑलरेडी आंखों में चमक है, बट इसको फिर भी आप डायरेक्टली ओपन मत करो। डायरेक्टली ओपन करने से बेटर क्या है, डायरेक्टली ओपन करने से बेटर है कि इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, मतलब बेसिकली आप कर दो रो टू को रिप्लेस कर दो row two minus row one के साथ, और रो थ्री को भी रिप्लेस कर दो row three minus row one के साथ, ठीक है। Row three minus row one, ऊपर वाला, सबसे ऊपर वाला, ठीक है। तो आप दो जीरो क्रिएट कर लो पहले और उसके बाद फिर ओपन कर देना। अगर तीन बार वन भी आ गया ना तो उसके बाद भी हम दो बार जीरो ही क्रिएट करते हैं। जैसे ही आपको दिख गया कि भाई वन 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 आ गया तो बस इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, दो बार जीरो क्रिएट हो जाएंगे। और जैसे ही दो बार जीरो क्रिएट हो गया तो तीसरे के अबाउट उस डिटर्मिनेंट को एक्सपैंड कर लो, तो आपका डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाएगा। समझ गए ना। तो अल्टीमेट आपका जो एम होता है वो यही होता है कि दो जीरो क्रिएट करो, this is the ultimate aim. अगर तीन बार वन भी आ गया तो भी आप सब्ट्रैक्ट करके दो जीरो ही क्रिएट करोगे, बट तीन वन पे भी मतलब आपको चमक जाएगा कि हाँ भाई काम बन गया।
जैसे ही तीन वन आएगा आप दो जीरो बना लोगे, दो जीरो के बाद ओपन कर दोगे, सिंपल एज दैट, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास ऑलरेडी तीन वन है, तो आप row two minus row one करना। अच्छा, रो वन जो है वो तो सेम रहेगा, तो वन एक्स एक्स स्क्वायर। यहाँ पे रो टू को आपको रिप्लेस करना है row two minus row one, तो इधर तो जीरो आ जाएगा, इधर आ जाएगा row two minus row one मतलब वाई माइनस एक्स, और row two minus row one तो y square minus x square ये आ जाएगा, इधर भी जीरो आएगा। फिर row three minus row one तो जेड माइनस एक्स, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा z square minus x square, ये आ जाएगा, ठीक है। इसका वैल्यू आपको निकालना है। अब देखो यहाँ पे कुछ कॉमन आपको दिख रहा है क्या, ये वाला जो रो है इसमें y माइनस एक्स कॉमन आ जाएगा और इसमें से z माइनस एक्स कॉमन आ जाएगा, तो कॉमन दिख गया, कितने लोगों को दिख, दिख गया। तो यहां से आप y माइनस एक्स कॉमन ले लो और अगले वाले में से z माइनस एक्स आप कॉमन ले लो, तो कॉमन दिख रहा होगा ना, इधर तो जीरो ही है, जीरो में से आप कुछ भी कॉमन निकाल सकते हो, क्योंकि ये जीरो को आप लिख सकते हो zero into y minus x, zero into y में, तो इसमें y माइनस एक्स है, इसमें भी y माइनस एक्स है, इसमें भी y माइनस एक्स है, तो कॉमन ले लो। इसको आप लिख देना zero into z minus x, ये z माइनस एक्स और इसमें भी z माइनस एक्स, तो कॉमन ले लो बस, ठीक है। तो कॉमन निकाल लो, कॉमन निकालने के बाद क्या क्या बचेगा, तो वन एक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ पे तो जीरो ही रहेगा, ये y माइनस एक्स कॉमन ले लिया तो बचेगा वन, और इधर y माइनस एक्स कॉमन ले लिया तो बचेगा y प्लस एक्स, इधर जीरो इधर वन, और इधर आपने z माइनस एक्स कॉमन ले लिया तो बचेगा z प्लस एक्स, तो ये आ गया ना। बस अब इसको ओपन कर दो, इसको ओपन कर दो आप कॉलम वन के अबाउट, इसके अबाउट ओपन कर दो, तो ये कैंसिल ये कैंसिल, अल्टीमेटली यहाँ पे आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। तो जैसे ही आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये दिख गया आपको, क्या आएगा, y plus x, sorry y minus x है, फिर z माइनस एक्स है, है ना, अल्टीमेटली y माइनस एक्स, फिर z माइनस एक्स, और यहां से क्या आ जाएगा, यहां से x x तो कैंसिल हो जाएगा, z माइनस वाई दिख रहा है सबको, z माइनस वाई ये दिख रहा है। अब आप क्या करो, यहां से माइनस वन कॉमन ले लो, यहां से माइनस वन कॉमन ले लो और इसमें से भी माइनस वन कॉमन ले लो, तो माइनस वन कॉमन ले लेंगे, माइनस वन कॉमन ले लेंगे, तो minus one minus one plus one हो जाएगा बेसिकली। तो ये वाला जो आपका टर्म है वो बन जाएगा x माइनस वाई, ये वाला जो टर्म है वो बन जाएगा y माइनस जेड, और ये वाला टर्म सेम है z माइनस एक्स। तो आ गया ना, हेंस प्रूव्ड, अपना यही वैल्यू आ गया, तो अल्टीमेटली आएगा वही। बट ये सारी मेहनत आपको एग्जाम में करनी पड़ेगी ना, तब जाके इसका वैल्यू निकलेगा। और ये एक ऐसा डिटर्मिनेंट है जो बार बार यूज होता है, तो बेटर है कि आप इसका डायरेक्टली वैल्यू याद रखो, ठीक है। x minus y, y minus z और z माइनस एक्स आएगा। यस, ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। अगर ये चमक गया तो आगे बढ़ते हैं, है ना, और इसके क्वेश्चंस करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला क्वेश्चन आप ट्राई करो, ये कैसे करेंगे, इसमें अपने को प्रूव करना है कि फोर ए बी सी आएगा। अब अगेन अपना ऑब्जेक्टिव वही है कि कम से कम दो जीरो आप क्रिएट कर लो, अगर दो जीरो नहीं तो एटलीस्ट एक जीरो क्रिएट कर लो, बट जीरो क्रिएट करो।
तो कैसे हम जीरो क्रिएट करेंगे, है ना। तो जीरो क्रिएट करने के लिए यहाँ पे आपको दिख रहा है बी प्लस सी, इधर है सी और इधर है बी, तो इन दोनों को ऐड करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। मतलब बेसिकली रो वन को आप रिप्लेस कर दो row one minus row two minus row three, ऐसा। ये चमका कि नहीं, है ना। तो row one minus row two minus row three, तो अगर आप ये रिप्लेस कर दोगे तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, यहाँ पे सी और सी कैंसिल हो जाएगा, माइनस टू ए आएगा, ठीक है। ये बी और बी कैंसिल हो जाएगा, बस माइनस टू ए आएगा फिर से यहाँ पे। और इधर इसको हमने टच नहीं किया, ठीक है, सी, सी प्लस ए और ए, हमने केवल रो वन को रिप्लेस किया है, रो वन को ट्रांसफॉर्म किया है, ओके। तो केवल रो वन को ट्रांसफॉर्म करेंगे, यस, तो केवल रो वन चेंज आपका होगा, बाकी कुछ भी चेंज नहीं होगा, बाकी सब कुछ सेम है। तो ये आ गया, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन लगा दिया। अब इसके बाद, इसके बाद आप अगर आप यहां पे देखोगे तो माइनस टू ए कॉमन, ये रो वन को देखो, रो वन को देखेंगे तो पहले आप कॉमन ले लो, तो कॉमन आएगा माइनस टू ए। जैसे ही आपने कॉमन लिया तो इधर वन और वन। अब इसके बाद क्या करें, आंखों में चमक आ रही है, एक और जीरो क्रिएट करो। एक और जीरो कैसे क्रिएट कर सकते हैं, एक और जीरो क्रिएट करना तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है। मतलब ये कॉलम थ्री माइनस कॉलम टू कर लो, या column two minus column three कर लो, कैसे भी कर लो। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे हम बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन कर लेते हैं। लेट से हम ट्रांसफॉर्मेशन कर लेते हैं, कॉलम टू को रिप्लेस कर दो कॉलम टू माइनस कॉलम थ्री के साथ, कॉलम टू को ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली कितना आ जाएगा, अल्टीमेटली यहाँ पे आपके पास आ जाएगा माइनस टू ए तो ऑलरेडी है ही, ठीक है, ये माइनस टू ए। आप कॉलम टू को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हो तो कॉलम वन will not change, और ये जो लास्ट वाला कॉलम है that will also not change, ये आ गया, ठीक है। और इसको ट्रांसफॉर्म करो C two minus C one तो जीरो आ जाएगा, दिस माइनस दिस तो सी आएगा, दिस माइनस दिस तो माइनस बी आएगा, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसको ओपन कर लो, इसको ओपन करेंगे किसके अबाउट, इसके अबाउट, तो ये कैंसिल और ये कैंसिल, तो अल्टीमेटली माइनस टू ए, ठीक है, माइनस टू ए, और यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस बी सी और माइनस बी सी, ठीक है। तो ये आ रहा है, तो ultimately minus two A into minus two B C, तो ये आ गया फोर ए बी सी। ये चमका कि नहीं, हेंस हेंस प्रूवड, चमका, हेंस प्रूवड, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो सिंपल ही था, बस आपको दो बार ट्रांसफॉर्मेशन लगाने थे। तो अल्टीमेट आपका एम क्या होता है, ये चमका कि नहीं। अगर आपको डिटर्मिनेंट का कोई भी क्वेश्चन करना है, दो जीरो ले आओ, अगर दो जीरो ले आओगे तो फिर क्वेश्चन सिंपल हो गया। अगर दो नहीं तो एटलीस्ट एक जीरो ही ले आओ, थोड़ा कैलकुलेशन सिंपल होगा। बट दो जीरो या तीन वन, तीन वन आ गया तो भी दो जीरो आराम से बन जाएंगे, ओके। तो दो जीरो या तीन वन, ये आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। तो आंखों में चमक आ जाएगी, आंखों में चमक आ गई, उसके बाद क्वेश्चन बहुत ही हलवा है, ठीक है। यस, आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, चलो ये कैसे करेंगे? तो इसको करने के लिए इसको सिंप्लीफाई करके वो लेके आना है, तो वो कैसे लेके आएंगे? तो वहां पे आप क्या करो, सबसे पहले तो यहाँ पे ए बी सी है और इधर भी ए बी सी है, तो कॉलम टू को आप रिप्लेस कर दो कॉलम टू माइनस कॉलम वन के साथ, ठीक है। कॉलम टू को रिप्लेस कर दो, तो B plus C, C plus A और ए प्लस बी, इसको हम टच नहीं करेंगे, इसको भी हम टच नहीं करेंगे, बस कॉलम टू को रिप्लेस कर दो। तो कॉलम टू माइनस कॉलम वन, तो बस बी आएगा यहाँ पे, दिस माइनस दिस तो सी आएगा, दिस माइनस दिस तो केवल ए आया, तो ये आ गया, ठीक है, ये आ गया। अब इसके बाद फिर से आप क्या करो, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो कॉलम वन को आप रिप्लेस कर दो कॉलम वन माइनस कॉलम टू के साथ, तो ये वाला ट्रांसफॉर्मेशन यूज कर लो। इसको यूज करेंगे तो अगेन ये इसको टच नहीं करेंगे और इसको भी टच नहीं करेंगे, केवल कॉलम वन को, okay, column one minus column two, तो दिस माइनस दिस तो सी आएगा, दिस माइनस दिस तो ए आएगा, एंड दिस माइनस दिस तो यहाँ पे बी आ जाएगा। तो ये आ गया आपके पास, ठीक है। अब इसमें क्या करो, ये आ गया ना, अब इसमें आपको बेसिकली चाहिए ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू आपको इस तरह का चमक रहा है, it is almost like this, ये वाला जो वैल्यू है, बस आगे इसमें माइनस है और हमारे पास जो वैल्यू है उसमें माइनस नहीं है, that is the only difference, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वो जो माइनस है उसको क्रिएट करने की कोशिश करते हैं कुछ ना कुछ करके। तो एक काम करो, माइनस क्रिएट तभी होता है जब आप किसी भी दो रो या किसी भी दो कॉलम को स्वैप करोगे। तो हम यहाँ पे क्या ऐसा स्वैप करें कि वो, ये वो स्टैंडर्ड डिटर्मिनेंट बन जाए, A B C, B C A और सी ए बी, तो वो वाला डिटर्मिनेंट बन जाना चाहिए, ठीक है। तो वो बनाने के लिए आप एक्चुअली क्या करो, आप इन दोनों को स्वैप कर दो, इसको और इसको स्वैप कर दो, कॉलम वन और कॉलम थ्री को स्वैप कर दो। इसके बाद तो एक माइनस साइन भी आ जाएगा ऑटोमेटिकली, है ना। कॉलम वन और कॉलम थ्री को स्वैप कर दो, कॉलम वन और कॉलम थ्री को स्वैप करेंगे तो ये ए बी सी यहाँ पे आ जाएगा, ए बी सी, और ये जो सी ए बी है वो यहाँ पे आ जाएगा, सी ए बी, ठीक है। आपने स्वैप किया तो आगे माइनस भी आएगा, सिंस आपने स्वैप किया तो आगे माइनस आएगा ना प्रॉपर्टी, और बीच में आपके पास है बी सी ए। अब आपको दिख गया होगा ना, ये वही वाला बन गया, A B C, A B C, B C A और सी ए बी। तो इसका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू होगा minus of A cube plus B cube, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा अल्टीमेटली, ठीक है। इसका वैल्यू ऑलरेडी नेगेटिव होता है ना, तो नेगेटिव का नेगेटिव वो अल्टीमेटली पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये चमका, यस और नो। सी वन सी थ्री को स्वैप कर देंगे तो आपको दिख गया कि भाई अल्टीमेटली वो जो है उसका वैल्यू होता है minus of A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ultimately we got the answer, hence proved. चमका, हेंस प्रूव्ड, आंखों में चमक। आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन, ये अगेन काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो।
ये कैसे करेंगे? यहां पे आपको लेके आना है a plus b plus c का होल क्यूब। तो कुछ ना कुछ करके आप ऐसा सोचो कि यार a plus b plus c बन जाए और ये कॉमन आ जाए, है ना। तो a प्लस डायरेक्टली ओपन तो नहीं करेंगे ऑब्वियसली, डायरेक्टली ओपन करोगे तो बहुत कैलकुलेशन आएगी, ठीक है, वो तो मतलब जन्मों जन्मांतर कभी खत्म नहीं होगा वो कैलकुलेशन, <laughs> ठीक है। तो बेटर है कुछ प्रॉपर्टी सोचो, इसमें क्या प्रॉपर्टी लगा सकते हैं, कोई बताएगा, है ना। हैंड्स प्रूवर्ड, यस। इसमें हम प्रॉपर्टी क्या लगा सकते हैं, ऐसा कुछ करो कि a plus b plus c आपका क्रिएट हो जाए, ठीक है। तो बताना, यस, इसको ट्राई करो। यस, इसमें बेसिकली आप क्या कर सकते हो ना, इन सबको ऐड कर दो और क्या, आप मतलब रो वन को रिप्लेस कर दो row one plus row two plus row three के साथ। इसका फायदा देखो क्या है, सब कुछ ऐड कर दो ना, बस आप इन तीनों को ऐड कर दो, इन तीनों को ऐड कर दो, इन तीनों को ऐड कर दो और इन तीनों को भी ऐड कर दो। तो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा बताओ, ये ए और ये माइनस बी और टू बी, ठीक है, माइनस बी और टू बी तो बी आ जाएगा, माइनस सी और टू सी, तो a plus b plus c बनता हुआ दिख गया सबको, है ना। तो यहाँ पे बन जाएगा a plus b plus c. अगर इन तीनों को ऐड करोगे तो भी बनेगा a plus b plus c, इन तीनों को ऐड करो तो भी बनेगा a plus b plus c, और बाकी सब सेम रहेगा। इधर टू बी टू सी, इधर b minus c minus a two c और टू बी और c minus a minus b. यहां तक कितने लोगों को चमक गया? तो बस ये थॉट अगर आपके दिमाग में आ गया ना तो क्वेश्चन खत्म हो गया। आपने तीनों को ऐड कर दिया, अब तीनों को ऐड कर दिया तो a plus b plus c common भी ले लो, और जैसे ही आपने कॉमन ले लिया तो वन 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 आ गया। आप a plus b plus c को बाहर लिख दो, कॉमन आ गया वो। अगर कॉमन आ गया तो इधर वन, इधर भी वन, इधर भी वन, तो आंखों में चमक आ गई। अगर आंखों में चमक आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया। और क्या, आंखों में चमक आई कि नहीं? एकदम आगे हो गई, आंखों में चमक आ गई, बस वन वन वन। अगर वन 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 है तो दो जीरो क्रिएट कर लो, एक बार इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो और एक बार इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो। कोई एक लेके ना, जो भी सबसे छोटा वाला होता है, जो भी सबसे सुंदर होता है, वो दोनों में से सब्ट्रैक्ट कर दिया करो। That is the best method, ताकि कंफ्यूजन भी क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आप रिप्लेसमेंट क्या करोगे, कॉलम टू को रिप्लेस कर दो, column two minus column one and column three को भी रिप्लेस कर दो, column three minus column one, ठीक है। तो ये दोनों ही आप रिप्लेस कर दो, तो a plus b plus c तो ऑलरेडी है, यहाँ पे आ जाएगा one two b two c, ठीक है। आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो इधर जीरो और दिस माइनस दिस तो कितना आएगा, तो minus of a plus b plus c आ जाएगा। यस और नो, माइनस करके देखो ना, दिस माइनस दिस, This minus this करोगे तो minus of A plus B plus C and this minus this तो जीरो है ना, फिर this minus this C three minus C one, C three minus C one zero, C three minus C one, तो अगेन यहाँ पे आएगा minus of A plus B plus C. बस अब इसको ओपन कर लो, दो जीरो आ गए ना, अगर दो जीरो आ गए तो इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर लो तो ये कैंसिल ये कैंसिल, बस यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई आपका हो जाएगा, ठीक है। ये तो जीरो ही आएगा, ये वाला क्रॉस मल्टीप्लीकेशन तो जीरो, तो बेसिकली ये A plus B plus C का होल स्क्वायर आ गया, A plus B plus C का होल स्क्वायर और एक और यहाँ पे है, तो ultimately A plus B plus C का होल क्यूब, हेंस प्रूव्ड, खत्म। ये चमका कि नहीं, हेंस प्रूव्ड। ये भी सिंपल था, बस ये थॉट आना जरूरी है। अगर आपने ये ये सोच लिया ना कि R one plus R two plus R three, तो क्वेश्चन खत्म हो गया, तो बस आपका वहीं पे क्वेश्चन खत्म हो गया। वन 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 आ गया तो आंखों में चमक, एक बार आंखों में चमक आ गई तो उसके बाद तो फिक्स स्टेप्स होते हैं जो आपको करने होते हैं, तो बस बहुत ही चिंदी क्वेश्चन ये बन गया, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना। और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, अब यहाँ पे आपको सीखना पड़ेगा हैशटैग चालाकी। देखो ये चालाकी अगर आपने सीख ली ना तो क्वेश्चन आपको बहुत आसान पड़ेगा, और अगर ये चालाकी अगर आपको नहीं आती है तो क्वेश्चन में घूमते रहोगे, बहुत डिफिकल्ट उसका कैलकुलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो चालाकी को सीखो। चालाकी क्या होती है देखो मैं आपको सिखाता हूँ। पहले तो आप इसको यहाँ पर लिख लो, एक्स वाई जेड है और X square Y square Z square, ठीक है। यहाँ पे आपके पास है वाई जेड, यहाँ पे है जेड एक्स और यहाँ पे है एक्स वाई। तो ये जो चालाकी है, ये चालाकी का नाम हमने रखा है एक हाथ से लो और एक हाथ से दो, ठीक है। ये चालाकी का नाम है कि एक हाथ से लो और एक हाथ से दो, मतलब पहले दो फिर ले लो वापस, एक हाथ से दो और फिर दूसरे हाथ से ले लो, ठीक है। ऐसे आप याद रखो। तो बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो इधर x है, एक्स स्क्वायर है, मतलब ये एक एक वेरिएबल है ना, x अकेला फिर y अकेला z अकेला, एक्स वाई जेड, बट यहाँ पे दो दो है, मतलब y z z x x y. तो इस तरह के क्वेश्चन जब भी आते हैं, मतलब आधा क्वेश्चन ऐसा है जिसमें सब अकेले अकेले, इसमें सब मल्टीप्लीकेशन में है, और आपको ऐसी भी फीलिंग आ रही है कि अगर वाई जेड है तो यहाँ पे एक्स क्यों नहीं है, अगर एक्स भी हो जाता तो फिर इधर एक्स वाई जेड बन जाता, इधर एक्स वाई जेड, इधर भी एक्स वाई जेड, तो फिर हम कॉमन ले सकते थे। तो कुछ अधूरा अधूरा फील हो रहा है। तो जब भी ये अधूरी वाली फीलिंग आती है ना, तो आपको क्या करना है, एक हाथ से देना है और दूसरे हाथ से फटाक से ले लो वापस, परमानेंट नहीं देना है, एक हाथ से दो और फिर ले लो। तो इस इस मेथड का नाम ऐसा क्यों रखा है, क्योंकि आप बेसिकली क्या करो ना, रोज में मल्टी, इसमें दो तरीके से आप कर सकते हो। ये जो रो है, रो में मल्टीप्लाई करो और कॉलम से वापस ले लो, आप कॉमन ले लो, मतलब इसमें मल्टीप्लाई करो और यहां से वापस कॉमन, कॉमन ले लो, या उल्टा भी कर सकते हो आप, कॉलम में मल्टीप्लाई करो और रो में से कॉमन ले लो, है ना। तो या तो यहां से दे रहे हो तो यहां से वापस ले लो, और यहां से दे रहे हो तो यहां से वापस ले लो। That is the method. एक हाथ से दो और दूसरे हाथ से वापस ले लो। ये चालाकी चमक गई। तो value of the determinant will remain the same, क्योंकि अल्टीमेटली आपने इसमें मल्टीप्लाई किया, यहां से बाहर निकाल लिया, तो डिटर्मिनेंट पे तो कोई चेंज हुआ ही नहीं ना। आपने टू से मल्टीप्लाई किया था, टू वापस कॉमन ले लिया, आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया था, थ्री वापस कॉमन ले लिया। तो value of determinant will not change, but determinant पूरा ही चेंज हो जाएगा, but value of determinant will not change. कैसे देखो अभी समझ में आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे आपको समझ में आ रहा है कि सर एक्स मिसिंग लग रहा है, ये जो वाई जेड है अगर इसको एक एक्स मिल जाता तो इसकी जोड़ी कंप्लीट हो जाती ना, एक्स वाई जेड ऐसे कंप्लीट वाली फीलिंग आ रही है। तो इसको एक्स चाहिए तो एक काम करो, पूरी ये जो रो है सबको एक्स एक्स अप्लाई कर दो। आप इस पर्टिकुलर रो में एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ये एक्स क्यूब बन जाएगा और ये एक्स वाई जेड बन जाएगा। यहां तक चमक गया। अब जो दूसरी रो है उसमें वाई से मल्टीप्लाई कर दो, second row multiply by Y, तो ये वाई स्क्वायर हो जाएगा, ये वाई क्यूब हो जाएगा और इधर भी एक वाई आ जाएगा। सिमिलरली इसको आप मल्टीप्लाई कर दो जेड के साथ, तो जेड के साथ मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये जेड स्क्वायर, ये जेड क्यूब और इधर भी एक्स वाई जेड। अब यहां पे X Y Z, X Y Z, X Y Z, तो यहां से पूरा एक्स वाई जेड कॉमन ले लो। आपने एक्स वाई जेड सप्लाई किया और एक्स वाई जेड कॉमन भी ले लिया, लेकिन जब सप्लाई किया था तो अलग अलग रो में सप्लाई किया और जब कॉमन लिया तो एक ही कॉलम में से पूरा ले लिया। तो जैसे ही आप कॉमन ले लोगे तो यहां पे आ जाएगा one one one, one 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 बन गया तो आंखों में चमक। तो ये सब हमने क्यों किया? ताकि वन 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 बन जाए। और अगर वन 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 बन गया तो देखो अगले स्टेप में क्या आ गया, अगले स्टेप में ये आ गया अब आपके पास, है ना। तो आपने यहां से दिया और इधर से वापस ले लिया, तो X square Y square Z square X cube Y cube Z cube, और इधर आपके पास आ गया वन वन वन। और अगर वन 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 आ गया तो क्वेश्चन खत्म ना, आंखों में चमक, चालाकी समझ में आई कि नहीं? एक हाथ से दो, दूसरे हाथ से ले लो। आप उल्टा भी कर सकते हो, इसमें मल्टीप्लाई करो और फिर यहां से वापस ले लो, तो कैसे भी करो, बट अल्टीमेटली ये आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आ गया, और अगर ये आ गया तो बस आंखों में चमक, आंखों में चमक आ गई। तो अब इसके बाद क्या करेंगे बताओ, चलो इसके बाद आप सिंपल वन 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 है तो दो जीरो क्रिएट कर लो। तो दो जीरो क्रिएट करने के लिए इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो और इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है। मतलब बेसिकली यहां पे आ जाएगा X square X cube one, ठीक है। फिर सब्ट्रैक्ट करोगे तो Y square minus X square, Y cube minus X cube और जीरो।
यहाँ पे आ जाएगा z square minus x square, z cube minus x cube और जीरो। तो ये आ गया। और अगर ये आ गया तो आप ध्यान से देखो कुछ कुछ कॉमन है, यहां से आप कुछ कॉमन ले सकते हो। ये वाली जो रो है इसमें से y माइनस एक्स कॉमन आ जाएगा और यहां से भी कॉमन आ जाएगा, है ना। इसको बस आप सिंप्लीफाई कर लो, आपका यही आ जाएगा। तो y माइनस एक्स आपको दिख गया, z माइनस एक्स आपको दिख गया, y माइनस, अच्छा ये y माइनस एक्स मतलब एक ये वाला टर्म आपको दिख गया और एक z माइनस एक्स, ये एक ये वाला टर्म आपको दिख गया, ठीक है। मतलब आगे इसको सिंप्लीफाई करो तो बेसिकली आपका y माइनस एक्स कॉमन आ गया, ठीक है। और क्या कॉमन आया, और कॉमन आ जाएगा z माइनस एक्स, बचेगा क्या, बचेगा यहाँ पे x स्क्वायर एक्स क्यूब और वन तो है ही, ठीक है। और y माइनस एक्स अगर आपने कॉमन ले लिया तो बचेगा y प्लस एक्स, ठीक है। और इधर आपका क्या बचेगा, इधर a cube minus b cube लगाना पड़ेगा, तो y minus a minus b, y minus x, और फिर बाद में क्या आता है, बाद में ये आता है ना a square plus a b plus b square, a square plus b square plus a b, ये बचेगा, और इधर आपके पास है जीरो, ठीक है, इधर जीरो है। और फिर अगले वाले में z प्लस एक्स, और इधर आ जाएगा z square plus x square plus x z, ठीक है, और यहाँ पे जीरो। तो बस अब इसके अबाउट ओपन कर लो, इसके अबाउट जैसे ही आप ओपन करोगे बस यहाँ पे आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेना, तो आपका वही आ जाएगा अल्टीमेटली। मैं डायरेक्टली लिख दूं क्या, आपका यही आएगा x minus y, y minus z, z minus x, आप कैलकुलेशन करके देखना, और लास्ट में ये x y plus y z plus z x. तो कैलकुलेशन कर लोगे ना, मतलब कैलकुलेशन यहाँ पे सिखाना ऑब्जेक्टिव नहीं है, ऑब्जेक्टिव है चालाकी। <laughs> ये चालाकी अगर आपको समझ में आ गई तो तीन वन, तीन वन बन गए तो दो जीरो, और दो जीरो बन गए तो बस अब इसको ओपन करके पूरा फैक्टराइज वेक्टराइज करके ये आपका आ जाएगा, ठीक है। तो कैलकुलेशन तो आप कर ही लोगे, बट ये चालाकी कितने लोगों को चमक गई, तो ये चालाकी आपको आनी चाहिए। और ये स्पेशली तब होगा जब कुछ कुछ टर्म्स आपके पावर वाले और कुछ ऐसे हैं जो ए बी मतलब जो प्रोडक्ट वाले हैं। अगर यहाँ पे कुछ कुछ पावर में है, कुछ कुछ प्रोडक्ट में है, आपको ये चालाकी लगानी पड़ेगी ताकि सब कुछ पावर में आ जाए। अब इसमें एक्स वाई वाला टर्म नहीं है, इसमें वाई जेड वाला टर्म नहीं है, इसमें जेड एक्स वाला टर्म नहीं है, वो सब हमने गायब कर दिया है ना। तो जिसको जो भी चाहिए होता है वो दे दिया करो और वापस ले भी लिया करो, <laughs> ठीक है। किसी को दे के मत आ जाना, वापस भी लेके आना, ओके। यस, बचपन में सिखाते थे ना, किसी को अपना टिफिन बॉक्स दे के नहीं आते, वापस उससे लेके भी आते <laughs> ठीक है। तो वही, चलो अब एक और क्वेश्चन करते हैं, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, तो आपको ये प्रूव करना है, ठीक है। तो देखो अगेन मैंने यही वाला जो डिटर्मिनेंट है उसको यहाँ पे लिख दिया। इसमें अगेन आप देखोगे तो a square b square c square और इधर ए बी ए सी, तो मैच नहीं कर रहा है ना। आधे टर्म्स ऐसे जो स्क्वायर वाले हैं और आधे टर्म्स ऐसे जो ए बी और ए सी वाले है ना, कुछ प्रोडक्ट वाले कुछ पावर वाले, मतलब अगेन अपने को क्या यूज करना पड़ेगा, तो इसमें भी आप यूज करो हैशटैग चालाकी। और ये चालाकी कैसे यूज करेंगे, चालाकी यूज करेंगे कि भाई एक हाथ से दो और दूसरे हाथ से ले लो वापस, है ना। तो इसको क्या चाहिए, इसको इसको ए सप्लाई कर दो आप, मतलब ये वाला जो रो है इसको आप मल्टीप्लाई कर दो ए के साथ, इसको आप मल्टीप्लाई कर दो बी के साथ, और इसको आप मल्टीप्लाई कर दो सी के साथ। तो ए के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए, ये ए स्क्वायर हो जाएगा, ये भी ए स्क्वायर हो जाएगा। इस वाले को बी से मल्टीप्लाई कर दो तो बी स्क्वायर, ये मल्टीप्लाइड बाय बी और ये बी स्क्वायर। इसको सी से मल्टीप्लाई करो तो सी स्क्वायर, सी स्क्वायर और इधर भी एक सी आ जाएगा। अब कॉलम में से वापस बाहर निकाल लो, तो कॉलम में से देखो क्या क्या बाहर आ रहा है। तो यहां से आपको कॉमन आ जाएगा ए, दिख रहा है आपको, ये ए गायब, और यहां से भी ए गायब और ए गायब, तो ए आपने कॉमन ले लिया। यहां से बी कॉमन ले लो तो ये बी गया, ये बी गया और ये बी गया, ठीक है। और यहां से सी कॉमन ले लो तो सी गया और सी गया और सी गया, तो बस ये कॉमन आ गया। तो यहां से आपने सप्लाई किया और इधर से वापस ले लिया। इसका फायदा क्या हुआ, देखो इसका फायदा ये होगा कि अब आपका जो ये डिटर्मिनेंट है ना वो ऐसा बन गया। अब इसमें पावर ही पावर है, A square plus one, A square, A square. अब इसमें ए बी वाला टर्म नहीं है, बी स्क्वायर, इधर सी स्क्वायर, इधर बी स्क्वायर प्लस वन, इधर सी स्क्वायर, इधर बी स्क्वायर और इधर सी स्क्वायर प्लस वन। अब देखो सारे पावर वाले टर्म ही है, सारे के सारे पावर वाले टर्म ही है। अब A B, B C, A C ये सब गायब, केवल आपके पावर वाले टर्म। तो यहाँ से सप्लाई करो, यहाँ से वापस ले लिया करो, जितना भी आपने दिया वो सब वापस लेके आना, ठीक है। एक हाथ से दो और दूसरे हाथ से ले लो। अब इसके बाद आपको समझ में आ ही रहा है कि भाई ये अपने को चाहिए, और ये तभी आएगा जब आप इन सबको ऐड करोगे। तो क्या ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे, तो ट्रांसफॉर्मेशन आप लगा लो R one plus R two plus R three. R one को रिप्लेस कर दो R one plus R two plus R three के साथ। आर वन में क्या आ जाएगा बताओ, रो वन को रिप्लेस कर दो ना। अगर रो वन को रिप्लेस करोगे row one plus row two plus row three के साथ, तो यहां पे आ जाएगा A square plus B square plus C square plus one. इधर भी आएगा A square plus B square plus C square plus one, इधर भी A square plus B square plus C square plus one. तो वो कॉमन निकाल लेना, A square plus B square plus C square plus one, वो कॉमन निकाल लो। कॉमन निकाल लोगे तो बस यहाँ पे वन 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 आ जाएगा, यस और नो। वो हमने कॉमन ले लिया और कॉमन लेने के बाद वन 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 और वन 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 आ गया, तो आंखों में चमक, खत्म क्वेश्चन। जैसी आंखों में चमक तो क्वेश्चन हो गया खत्म। बस यहाँ पे आप आंखों में चमक आ गई, अगर आंखों में चमक आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया। ये चमका कि नहीं, जैसे ही आप करोगे R one plus R two plus R three, सब में यही वाला टर्म आ जाएगा, तो वो हमने कॉमन ले लिया, रो वन में से कॉमन ले लिया, तो वन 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 बचेगा। बस अब सब्ट्रैक्ट कर दो, है ना, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो और इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो दो जीरो क्रिएट हो जाएंगे ना।
दो जीरो क्रिएट करके, अब तो ये सिंपल क्वेश्चन है। तो बेसिकली यहाँ पे है one B square C square, अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, वन माइनस वन जीरो, ठीक है, इधर क्या आ जाएगा दिस माइनस दिस तो वन आएगा, ठीक है, फिर दिस माइनस दिस तो जीरो आएगा, ठीक है, फिर अगले वाले में दिस माइनस दिस तो जीरो आएगा, फिर ये माइनस ये तो फिर से जीरो आएगा, और ये माइनस ये तो वन आएगा, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसको ओपन कर लो, ओपन करेंगे इसके अबाउट, तो बस केवल वन आ रहा है इसका वैल्यू, ठीक है। तो इसका वैल्यू वन आ रहा है, A square plus B square plus C square plus one और मल्टीप्लाइड बाई इसका वैल्यू है वन, तो हेंस प्रूव्ड ना आपका यही आ गया है ना, A square plus B square plus C square plus one. चमका कि नहीं? यस, ये चमका होगा, है ना। तो बस बेसिकली आपको ये चालाकी ध्यान में रखनी है, ये चालाकी वाले क्वेश्चंस बन सकते हैं और काफ़ी अच्छे बन सकते हैं, मतलब इसमें तो आप सप्लाई करो और वापस ले लो, ठीक है, एक हाथ से दो और वापस दूसरे हाथ से ले लो, ठीक है, दैट इज द चालाकी। आगे बढ़ते हैं, jee advanced 2015 का क्वेश्चन ट्राई करो, ये भी काफी आसान क्वेश्चन है, मल्टी करेक्ट है, तो मल्टी करेक्ट के हिसाब से इसको सोचो। You need to find out the value of alpha, तो अल्फा की वैल्यूज मल्टी करेक्ट, इसके हिसाब से आप आंसर बताओ, ठीक है। यस, चमका। तो अब देखो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले तो इधर अल्फा, इसको ओपन करोगे तो तीन टर्म आएंगे ना, एक वन का स्क्वायर, एक अल्फा का स्क्वायर और एक टू अल्फा। इसको भी ओपन करोगे तो एक फोर आएगा, टू का स्क्वायर, अल्फा का स्क्वायर, और मिडिल टर्म आएगा टू ए बी, है ना। तो इधर अल्फा स्क्वायर, इधर भी अल्फा स्क्वायर, और इधर टू अल्फा का स्क्वायर, इधर भी टू अल्फा का स्क्वायर, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो ताकि थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाए। तो एक तो आप कर दो रो टू को रिप्लेस कर दो row two minus row one के साथ, और एक रो थ्री को भी रिप्लेस कर दो row three minus row two के साथ रिप्लेस कर दो, row three minus row two, तो आपका थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा ना ये, है ना। जो भी लाइक वाले टर्म्स है वो कैंसिल हो जाएंगे, जैसे अल्फा स्क्वायर, उधर ऊपर भी अल्फा स्क्वायर वो कैंसिल हो जाएगा, है ना। इधर four alpha square, four alpha square, इधर nine alpha square, nine alpha square, वो सब कैंसिल हो जाएंगे। तो सिंप्लीफाई करो बस। तो रो वन को हम टच नहीं करेंगे, केवल रो टू और रो थ्री को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको आप लिख दो सेम टू सेम, इसमें कोई टच नहीं करेगा, वन प्लस थ्री अल्फा इसका होल स्क्वायर। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करो, row two minus row one, row two minus row one करना, अल्फा स्क्वायर तो कैंसिल हो गया, फोर माइनस वन तो थ्री आएगा, और इसका मिडिल टर्म कितना आएगा, इसका मिडिल टर्म आएगा फोर अल्फा, और इसका मिडिल टर्म आएगा टू अल्फा, तो four alpha minus two alpha, तो दैट विल बी टू अल्फा, और इसका फोर माइनस वन तो थ्री आएगा, टू अल्फा प्लस थ्री आ रहा है क्या। अब सिमिलरली इसको और इसको सब्ट्रैक्ट करो, अगेन फोर अल्फा स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, इसका मिडिल टर्म आएगा एट अल्फा और इसका मिडिल टर्म आएगा फोर अल्फा, तो एट और फोर तो फोर अल्फा बचेगा, है ना, eight alpha minus four alpha, so that will be four alpha, और यहाँ पे कितना आएगा, टू का स्क्वायर तो फोर माइनस वन तो थ्री, तो फोर अल्फा प्लस थ्री आ रहा है। सिमिलरली यहाँ पे कितना आएगा, इधर भी three alpha square, three alpha square तो कैंसिल हो जाएगा, बस इसका मिडिल, मिडिल टर्म आएगा three into two six, six into two twelve, तो ट्वेल्व माइनस सिक्स तो सिक्स अल्फा प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है, ये आ रहा है। और नीचे, नीचे आपको करना है रो थ्री माइनस रो टू, तो रो थ्री माइनस रो टू करो, ये रो थ्री और माइनस रो टू, तो again alpha square alpha square तो कैंसिल हो जाएगा। मिडिल टर्म देखो आप, middle term will be six alpha और फोर अल्फा, सिक्स अल्फा फोर अल्फा तो टू अल्फा, और इधर नाइन माइनस फोर तो फाइव आएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आ जाएगा फोर अल्फा प्लस फाइव और इधर आ जाएगा सिक्स अल्फा प्लस फाइव। अब तो मेरे ख्याल से आपको पैटर्न भी दिख गया होगा, है ना, तो पैटर्न भी दिख गया, बस ये आ गया। एक बार पैटर्न देख लिया तो फिर उसके बाद सब कुछ सिमिलर ही है। तो ये आ गया। अब इसको फर्दर कैसे सिंप्लीफाई करें, तो फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए इन दोनों को फिर से माइनस कर दो, मतलब बेसिकली आप रो थ्री को रिप्लेस कर दो रो थ्री माइनस रो टू के साथ, है ना। उससे फायदा ये होगा कि ये two alpha two alpha cancel, four alpha four alpha cancel, six alpha six alpha cancel, again जो लाइक वाले टर्म्स है वो कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो रो थ्री को रिप्लेस करना जरा, वन प्लस अल्फा का स्क्वायर, इसको टच नहीं करेंगे, वन प्लस टू अल्फा का स्क्वायर और यहाँ पे वन प्लस थ्री अल्फा का स्क्वायर, चमका। और इधर अच्छा ये भी आप लिख लो, इसको भी टच नहीं करेंगे, ठीक है, फोर अल्फा प्लस थ्री और सिक्स अल्फा प्लस थ्री। अब बस यहाँ पे आपको करना है रो थ्री माइनस रो टू, तो रो थ्री माइनस रो टू तो कितना आएगा, फाइव माइनस थ्री टू आएगा। इधर भी फाइव माइनस थ्री तो टू ही आएगा, और इधर भी फाइव माइनस थ्री तो टू ही आएगा, तो टू टू टू, और टू कॉमन ले लो। अगर मैं टू कॉमन ले लूं तो वन वन वन, आंखों में चमक आई कि नहीं, टू को कॉमन ले लो तो वन वन वन, और जैसे ही वन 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 आपको दिख गया तो 2015 आपका क्वालिफाई हो गया। <laughs> ठीक है, अगर आप 2015 में देते तो हो गया, बस वन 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 तक बनाना होता है। अगर वन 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 आ गया तो उसके बाद आपको स्टैंडर्ड जो प्रोटोकॉल्स है उसको फॉलो करना है और कुछ नहीं करना है, बस दो जीरो क्रिएट करने पड़ेंगे। दो जीरो क्रिएट करने के लिए एक बार इन दोनों को माइनस कर दो, एक बार इन दोनों को माइनस कर दो, मतलब बेसिकली आप कर लो कॉलम टू को replace column two minus column one के साथ, और कॉलम थ्री को भी रिप्लेस कर देना कॉलम थ्री माइनस कॉलम टू के साथ रिप्लेस कर दो, तो ये दोनों आप कर लो, ठीक है। तो क्या आएगा बताना, इधर टू है और फर्स्ट वाले कॉलम को हम टच नहीं करेंगे, ठीक है, फर्स्ट वाला कॉलम तो सेम है ये। अब इधर आ जाएगा C two minus C one, तो C two minus C one तो इधर जीरो। अब दिस माइनस दिस करना, दोनों को माइनस करोगे तो two alpha, and this minus this, इन दोनों को माइनस करो तो इधर देखो फोर अल्फा स्क्वायर और इधर अल्फा स्क्वायर, तो थ्री अल्फा स्क्वायर आएगा। फिर अल्फा वाला टर्म कितना आएगा, अल्फा, इसका मिडिल टर्म क्या है, इसका मिडिल टर्म है फोर अल्फा, इसका मिडिल टर्म है टू अल्फा, बेसिकली टू अल्फा आएगा डिफरेंस। इसमें वन है और इसमें भी वन है तो वो तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब आप करो C three minus C two, तो C three minus C two, तो इधर जीरो, फिर this minus this again two alpha and this minus this, तो यहाँ पे नाइन अल्फा स्क्वायर और फोर अल्फा स्क्वायर, तो फाइव अल्फा स्क्वायर आएगा, ठीक है। इसका मिडिल टर्म आएगा सिक्स अल्फा और फोर अल्फा, तो बेसिकली टू अल्फा, और वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर, तो वो तो कैंसिल हो जाएगा। तो बेसिकली ये आ रहा है। अब इसको ओपन कर लो इसके अबाउट, है ना, यहाँ पे वन जीरो जीरो, तो इसके अबाउट ओपन कर लो, ये कैंसिल ये कैंसिल, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो अल्टीमेटली कितना आएगा, अल्टीमेटली आप बताओ, यहाँ पे टू तो है ही ऑलरेडी बाहर, और यहाँ पे जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स अल्फा क्यूब, ठीक है, और ये बन जाएगा फोर अल्फा स्क्वायर, तो एक तो ये आ रहा है और माइनस, और ये वाला ये बन जाएगा टेन अल्फा क्यूब, तो टेन अल्फा क्यूब और प्लस ये कितना बन जाएगा two into two four, four alpha square, तो फोर अल्फा स्क्वायर, तो ये आ रहा है देखो, तो ये तो कैंसिल हो गया ना, four alpha square four alpha square cancel, six minus ten, तो सिक्स माइनस टेन मतलब माइनस फोर अल्फा क्यूब और इंटू टू भी है, तो अल्टीमेटली ये आ गया माइनस एट अल्फा क्यूब, ये आ रहा है। और क्वेश्चन में आपको बोला है कि इसको इक्वेट करना है इसके बराबर, तो इक्वेट कर दो बस दोनों को, तो कितने सॉल्यूशन आएंगे अपने पास आ रहा है माइनस एट अल्फा क्यूब और क्वेश्चन में गिवन है माइनस सिक्स फोर्टी एट अल्फा, तो माइनस माइनस प्लस कर दो पहले तो, और एट से डिवाइड कर दो तो alpha cube equal to eighty one alpha, ये आ रहा है। यस और नो, एट से डिवाइड कर देना, अगर आपने एट से डिवाइड कर दिया तो बेसिकली यहां से alpha cube minus eighty one alpha equal to zero, इसको फर्दर करोगे तो alpha common, alpha minus nine और अल्फा प्लस नाइन, तो अल्फा की तीन वैल्यू आ रही है, या तो अल्फा का वैल्यू जीरो होगा या नाइन होगा या माइनस नाइन होगा, ठीक है। अब ऑप्शन में क्या क्या है देख लो, ऑप्शन में नाइन है माइनस नाइन है, तो मल्टी करेक्ट के हिसाब से इसका आंसर इज बी सी। ये चमका, यस और नो, ये कितने लोगों को चमक गया? बस आपको ट्रांसफॉर्मेशंस लगाने होते हैं और वन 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 क्रिएट करना होता है। अगर वन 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 या दो जीरो आ गए तो आंखों में चमक, उसके बाद सब स्टैंडर्ड प्रोसीजर है उसको फॉलो करो, उसके बाद दिमाग नहीं लगाना होता, उसके बाद कैलकुलेशन करना होता है, पेन चलाना होता है, <laughs> ठीक है। तो दिमाग बंद कर दो और पेन चलाओ बस फटाफट, जितना जल्दी करोगे उतना जल्दी आप अगले क्वेश्चन पे जा पाओगे, ठीक है। चमका, सिंपल। एडवांस 2015 का, आई थिंक एडवांस वाले काफ़ी क्वेश्चन हमने कर लिए, एक और ट्राई करो, एडवांस 2005 का है, ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो इसको भी ट्राई करेंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पता है क्या है, इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट है ब्रैकेट। तो ब्रैकेट को ध्यान से देखना, क्योंकि अगर इसमें काफी लोगों ने गलती कर दी थी एक्चुअली। ब्रैकेट को ध्यान से देखो, यहां पे अगर देखोगे तो वन प्लस ए स्क्वायर यहाँ पे ब्रैकेट है और फिर x, मतलब ये जो x है वो वन के साथ भी मल्टीप्लाई होगा और ए स्क्वायर के साथ भी होगा, बट इधर ब्रैकेट नहीं है, इधर one plus a square x दिख रहा है आपको। सिमिलरली इधर भी देखो आप one plus b square x और इधर one plus b square whole into x, तो वो सब सेम सेम आपको लग रहा होगा बट सेम सेम है नहीं। <laughs> ठीक है, तो एटलीस्ट इसका वैल्यू जीरो नहीं है। ऐसा मत सोचना कि सर दो रो सेम है, दो रो सेम है ही नहीं, दो कॉलम भी सेम नहीं है, दो रो या दो कॉलम सेम नहीं है, तो वैल्यू जीरो तो नहीं आएगा। अब आगे सोचो क्योंकि ब्रैकेट इज इंपॉर्टेंट। <laughs> ठीक है, अब अगेन आपको क्वेश्चन में ये गिवन है, देखो this information is given in the question, इसका मतलब ये टू को इधर आप शिफ्ट कर दो, अगर टू को शिफ्ट कर दोगे तो a square plus b square plus c square plus two, इसका वैल्यू जीरो गिवन है आपको क्वेश्चन में, तो इसको यूज करने की कोशिश करो। इसको हम कैसे यूज करें, कुछ ऐसा करो कि ये यूज हो जाए। इसको यूज करने के लिए आप एक्चुअली क्या करो, आप यहाँ पे जो कॉलम वन है ना, कॉलम वन को आप रिप्लेस कर दो column one plus column two plus column three के साथ। अब देखो इससे फायदा क्या होगा, इससे बहुत जबरदस्त फायदा होगा। तो कॉलम वन को इन सबको ऐड कर दो, मतलब बेसिकली इन सबको ऐड कर देंगे तो वन, और ये देखो ये x का कोएफिशिएंट है, ये भी ये पूरा x का कोएफिशिएंट है वन प्लस बी स्क्वायर और वन प्लस सी, तो तीनों को ऐड करो आप, बस ब्रैकेट का ध्यान रखना और तीनों को ऐड करो। तो तीनों को ऐड करेंगे तो एक तो वन और फिर ए स्क्वायर एक्स, तो एक्स को कॉमन ले लो ए स्क्वायर, फिर एक्स को कॉमन ले लो वन प्लस बी स्क्वायर और यहाँ पे वन प्लस सी स्क्वायर, तो ये आ गया ना दिस इंटू एक्स, ये आएगा। फिर सिमिलरली अगले में इन तीनों को ऐड करो, इन तीनों को ऐड करोगे तो फिर से यहाँ पे वन है तो वन प्लस और इधर वही बनेगा ना a square plus b square plus c square plus two into x, yes one plus a square फिर बी स्क्वायर और वन प्लस सी स्क्वायर, तो यही बनेगा। और सिमिलरली अगले वाले में भी यही बनेगा a square plus b square plus c square plus two into x, इधर इधर भी वही लिख देता हूँ, वन प्लस वन टू है बेसिकली, तो ये भी वही लिखा हुआ है a square plus b square plus c square plus two, ये चमका कि नहीं। और बाकी फिर उसके बाद ये कॉलम टू और column three, one plus b square into x, इधर है one plus b square x और इधर है one plus b square into x, ठीक है। और इधर आपके पास है one plus c square into x, one plus c square into x और one plus c square x, bracket का ध्यान रखना बस। तो ये है, ये समझ में आया, column one plus column two plus column three कर दिया। अब इसका वैल्यू तो जीरो गिवन है क्वेश्चन में, तो ये जीरो हो गया ना, this is zero, this is zero, this is zero, तो बस वन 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 आ गया, आंखों में चमक आ गई, ठीक है, वन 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 आ गया क्योंकि ये तो जीरो गिवन है। अगर वन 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 आ गया तो बस बाकी आपको पता ही है क्या करना है।
ये वन लिखा हुआ है, ये, ये तो जीरो है ना, वन प्लस जीरो एक्स तो वन है, वन वन वन, दो जीरो बना लो। दो जीरो बनाने के लिए एक बार इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, एक बार इन दोनों को कर सकते हो या इन दोनों को भी कर सकते हो, वो तुम्हारी मर्जी है। तो मैं यहाँ पे इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, ठीक है। मतलब कॉल ये row two minus row one, row two को रिप्लेस कर दो row two minus row one, और रो थ्री को भी रिप्लेस कर दो row three minus row one. यहाँ पे आप row three minus row two भी कर सकते हो, वो तुम्हारी मर्जी है, ठीक है, कैसे भी करो बट आंसर आना चाहिए। तो वन है ना, इधर वन आएगा, फिर one plus b square into x और one plus c square into x, ठीक है। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करो, row two minus row one, row two minus row one तो जीरो, इधर भी जीरो आ जाएगा एक्चुअली, है ना। और दिस माइनस दिस, तो ये माइनस ये करना, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा, तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो बी स्क्वायर एक्स और इधर भी बी स्क्वायर एक्स, वो तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा one minus x, one minus x बचेगा यहाँ पे। ध्यान से आप सब्ट्रैक्ट कर लो बस। And this minus this, row two minus row one, तो ये तो जीरो आ जाएगा, ठीक है, इधर भी जीरो। अब अल्टीमेटली यहाँ पे row three minus row one, row three minus row one, तो वो तो zero, row three minus row one again ये भी जीरो, ठीक है, row three minus row one तो इधर जीरो, इधर भी row three minus row one, तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना लेकिन थोड़ा ध्यान से, c square x, c square x तो कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस एक्स आएगा केवल यहाँ पे भी, वन माइनस एक्स। अब इसको ओपन कर लो, है ना, कॉलम वन के अबाउट, तो ये गया ये गया, बस इधर वन है, ओके, तो आप यहाँ पे लिख लो वन और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर आ रहा है बस। तो अल्टीमेटली ये आपका एफ एक्स आ गया, है ना, this is our f x, तो अपना एफ एक्स ये आ गया। बस क्वेश्चन में यही पूछा था कि एफ एक्स की डिग्री कितनी है, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, मतलब basically this is one minus two x plus x square. What is the degree, what is the degree of the polynomial, two, ठीक है, option D is the answer. तो it is a polynomial of degree two. ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था, मतलब ये चमका कि नहीं चमक गया होगा। इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे, इसी यही मतलब 2015 में भी ऐसा ही था, 2005 में भी ऐसा ही था। तो एडवांस वाले क्वेश्चन ऑलमोस्ट आपको ऐसे ही मिलेंगे, ठीक है। एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं एक्चुअली, ये भी एडवांस का ही है, 2000 का तीन नंबर का आया था ये, ठीक है। ये कैसे करेंगे, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन भी है क्योंकि अगर आपने इसमें दिमाग नहीं लगाया, तभी इसको इंक्लूड किया है, इसमें अगर आपने दिमाग नहीं लगाया तो बहुत कैलकुलेशन है, कभी आपका आंसर नहीं आएगा। बट अगर थोड़ी सी चालाकी लगा दी, और वैसे भी ट्रिग्नोमेट्री देख के तो सब लोग डर ही जाते हैं, ठीक है, बट इसमें हल्की सी चालाकी अगर आपने लगा दी ना तो आपका आंसर आ गया। तो इसमें बताओ क्या ऐसा करे, ऐसा क्या करे कि मतलब इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू आ जाए। तो कुछ ऐसा करो कि मतलब मजा ही आ जाए, ठीक है, चालाकी। तो क्या चालाकी लगाएंगे इसमें, सोचो और बताओ, है ना, एक बार सोचना चलो, है ना। ये आपको क्वेश्चन गिवन है, इसमें ऐसा क्या करे कि मतलब मजा आ जाए, एक बार बताओ।
ठीक है, done. R two plus R three, हाँ ये बिल्कुल सही है। ये किसने सोचा? राम ने सोचा है, बिल्कुल सही है। R two plus R three कर लो, है ना, आर टू को रिप्लेस कर दो R two plus R three के साथ। इसमें बेसिकली खास बात यही है कि जैसे ही आप इन दोनों को ऐड करोगे ना, इन दोनों को जैसे ही ऐड करोगे ये फर्स्ट वाला रो जनरेट हो जाएगा, मतलब basically R one R two same आ जाएंगे, तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो आ जाएगा, इसका आंसर जीरो है। ठीक है, कैसे देखो आंसर जीरो आ जाएगा, कैसे आएगा? यहाँ पे जो फर्स्ट वाला रो है उसको हम टच नहीं करेंगे, तो साइन थीटा, कॉस थीटा और साइन टू थीटा। ठीक है, जो रो टू है उसको रिप्लेस कर दो row two plus row three, मतलब इन दोनों को ऐड कर दो। तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा? Sine C plus sine D. तो साइन प्लस साइन का फॉर्मूला होता है टू साइन कॉस, यही होता है ना, टू साइन कॉस। और यहां पे क्या आएगा बताओ फिर, इधर आएगा दोनों को ऐड करके divide by two, C plus D by two आएगा, C plus D by two. Ultimately क्या आएगा बताना, इन दोनों को ऐड करोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, two theta divided by two, तो थीटा ही आएगा। और एक बार सब्ट्रैक्ट करो C minus D divided by two, subtract करोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो four pi by three divided by two, तो टू पाई बाई थ्री आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो ये आ रहा है। सिमिलरली इसको थोड़ा दूर दूर लिख दो, हाँ थोड़ी जगह बनाओ, मतलब इसको मैं थोड़ा दूर लिख देता हूँ, कॉस थीटा और फिर साइन टू थीटा। ठीक है, अगले वाले में क्या आएगा बताओ, this plus this, R two plus R three करना है, ठीक है, row two plus row three, तो कॉस प्लस कॉस, तो कॉस प्लस कॉस का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है two cos cos, okay, two cos cos. Again इसमें एक बार थीटा आ जाएगा, दूसरे वाले में आ जाएगा टू पाई बाई थ्री, मतलब ये है c plus D by two, ये है c minus D by two, वो कैलकुलेशन करके देखना यही आएगा। और सिमिलरली यहाँ पे साइन प्लस साइन है तो two sine cos, okay, two sine cos, two sine cos, ठीक है, तो ये आ गया कॉस, और कॉस के अंदर आएगा फोर पाई बाई थ्री और इसके अंदर आएगा टू थीटा। ठीक है, तो ये आ रहा है। और बाकी ये जो नीचे वाला है वो सेम टू सेम, इसको हमने टच नहीं किया, तो इसको तो आप एज इट इज लिख दो। ठीक है, इसको हमने टच नहीं किया, तो theta minus two pi by three और यहाँ पे है sine of two theta minus four pi by three. अब इसका वैल्यू कितना होता है, देखो ये two pi by three cos two pi by three का वैल्यू निकालो और कॉस फोर पाई बाई थ्री का वैल्यू निकालो। तो एक बात बताओ, यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं कॉस टू पाई बाई थ्री, इसका वैल्यू कितना होगा, इसको आप लिख सकते हो cos pi minus pi by three, मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट है, सेकेंड क्वाड्रेंट है तो नेगेटिव आएगा, minus cos pi by three मतलब minus cos sixty, minus cos sixty degree, तो ये माइनस वन बाई टू है इसका वैल्यू। ठीक है, सिमिलरली आप यहाँ पे वैल्यू निकालो कॉस फोर पाई बाई थ्री का, तो इसको आप लिख सकते हो cos of pi plus pi by three. तो थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में भी नेगेटिव ही होता है, तो ये आ गया। तो फिर से इसका वैल्यू भी माइनस वन बाई टू आ गया, तो दोनों का value minus one by two है। तो ये जो है ना, इसमें आप माइनस वन बाई टू पुट कर दो, ये cos two pi by three आपको दिख रहा है, इसका वैल्यू है माइनस वन बाई टू। एक काम करते हैं, माइनस वन बाई टू है ना, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा और आगे बस एक माइनस साइन आ जाएगा। ये चमका कि नहीं। सिमिलरली इसका वैल्यू भी आप पुट करो माइनस वन बाई टू है ना, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, आगे एक माइनस आ जाएगा। ये भी माइनस वन बाई टू है, तो ये और ये कैंसिल, आगे एक माइनस आ जाएगा, और वो जो आगे माइनस है उसको बाहर निकाल लो। तो आपको दिख गया sine theta sine theta, cos theta cos theta, sine two theta, तो सेम हो गया ना, टू रोज आर सेम. अगर दो रो सेम है तो आंसर क्या है, जीरो। बस दिख गया। एक, एक बार आपको लिखना था बस, उसके बाद खत्म। तो इसका जो फाइनल आंसर है, फाइनल आंसर इज जीरो। ये चमकाना मतलब चालाकी वाला क्वेश्चन है, तो अच्छे से इसमें सोचना था कि भाई हम ऐसा क्या करें कि सीधा आंसर ही आ जाए। तो बस आप इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को जैसे ही आप ऐड करोगे काम खत्म। दो रो सेम है, row one row two same है, अगर row one row two same है तो जीरो आ गया आंसर। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। चलो अब फाइनली आते हैं अगले टॉपिक पे। तो आपको समझ में आ गया ना, मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट अभी तक हमने यही पढ़ा है कि भाई आप कुछ भी करके ऐसा कुछ करो कि दो जीरो या तीन वन, अगर दो जीरो या तीन वन बना लिया मतलब डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन खत्म हो गया। आपका मेन ऑब्जेक्टिव, आपका जो एम आपके दिमाग में होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि भाई कुछ ऐसा करो कि तीन वन या दो जीरो बन जाए। अगर तीन वन दो जीरो आ गए तो आंखों में चमक, क्वेश्चन हो गया खत्म, आपका JEE क्लियर हो गया। JEE एडवांस हो चाहे मेन हो, यही करना है आपको। ठीक है, आपको करना ही यही है। यस, चमक गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब अब बात करते हैं method for solving linear equation. Linear equation मतलब अपना वही क्रैमर्स रूल पे हम धीरे धीरे आ रहे हैं। तो आ, कौन कौन सा मेथड होते हैं? सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के दो मेथड हमने पढ़े। एक डिटर्मिनेंट मेथड जिसको हम बोलते हैं क्रैमर्स रूल, इसी को हम यूज करते हैं। दूसरा मेथड पढ़ते हैं बट यूज कभी नहीं करते, which is matrix method, Gauss Jordan method. इसको बहुत कम हम यूज करेंगे बट पढ़ेंगे फिर भी, ठीक है। बट मैक्सिमम क्वेश्चन किसके आते हैं? मैक्सिमम क्वेश्चन इसी के आते हैं। तो ये आपका सुपर इंपॉर्टेंट है, इसका एक क्वेश्चन गारंटीड है और श्योर आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इसके ऊपर आप जितने मर्जी स्टार लगा लो, ये सुपर इंपॉर्टेंट है। इसके इनफैक्ट बहुत सारे क्वेश्चन 2020 में भी ऑलरेडी आए हुए हैं, 21 में भी है, इवन JEE एडवांस में भी इसके क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो हम एडवांस वाले भी देखेंगे, मेन वाले भी देखेंगे, अलग अलग। एडवांस में मल्टी करेक्ट बनते हैं, jee main में सिंगल करेक्ट बनते हैं, इतना ही डिफरेंस होता है, बाकी कॉन्सेप्ट सेम होता है, ठीक है। That is the only difference, बस पेपर का जो पैटर्न है वो चेंज हो जाएगा। ओके, तो लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के दो मेथड, क्रैमर्स रूल जो कि डिटर्मिनेंट, जिसमें determinants का हम यूज करते हैं, मैट्रिक्स को भी यूज करते हैं, वो है गॉस जॉर्डन मेथड। एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले क्रैमर्स रूल पे आ जाओ। क्रैमर्स रूल क्या कहता है ये क्रैमर्स रूल? तो सबसे पहले आप ये समझ लो कि आपको तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, मतलब बेसिकली लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने का मेथड है। तो आपको तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल गिवन होगा। ओके, तीन इक्वेशन गिवन है, A one X plus B one Y plus C one Z equal to D one. फिर सिमिलरली दूसरी इक्वेशन, तीसरी, तो ये तीन इक्वेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है और फिर सॉल्व करके आप निकालना चाहते हो एक्स वाई जेड का वैल्यू। तो एक्स वाई जेड का वैल्यू कैसे निकालेंगे, उसी के लिए क्रैमर्स रूल है। तो एक्स का वैल्यू निकालने का बेसिक फॉर्मूला आपके पास होता है, एक्स का वैल्यू निकालने का बेसिक फॉर्मूला है D one by D, Y का वैल्यू निकालने के लिए डी टू बाई डी और जेड का वैल्यू निकालने के लिए डी थ्री बाई डी। अब ये D one, D two, D three और डी क्या है, तो ये सब determinants है। ओके, तो अपना जो डी है, जो डिनोमिनेटर है, वो बेसिकली ये वाला डिटर्मिनेंट है जो कि कोएफिशिएंट से बनेगा, एक्स का कोएफिशिएंट, फिर वाई के कोएफिशिएंट और जेड के कोएफिशिएंट। ये जो कोएफिशिएंट वाला डिटर्मिनेंट है उसका नाम है डी। ओके, अब डी वन क्या है, D one, D two, D three क्या है? तो देखो डी वन में आप फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दोगे कांस्टेंट टर्म के साथ, मतलब ये जो पहला कॉलम था ना उसको हटा दो और इसको आप रिप्लेस कर दो constant D one, D two, D three के साथ। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना कि ये जो कॉन्स्टेंट्स होने चाहिए और राइट साइड होने चाहिए। तो यहाँ पे आप नोट कर लो, आप जब भी क्रैमर्स रूल लगाते हो तो आपके जो कॉन्स्टेंट्स है it should be there on the right side. अगर राइट साइड में नहीं है तो राइट साइड में आप उनको लेके आओ, ठीक है। It should be there on the right side, मतलब आरएचएस में होना चाहिए। It should be there on the right hand side, ठीक है। D one, D two, D three. अगर इधर जैसे कोई इक्वेशन ऐसे गिवन है कि x plus y plus z minus one equal to zero, तो आप ऐसे लिख दोगे x plus y plus z equal to one, shift कर दो और फिर डी वन का वैल्यू वन होगा, फिर माइनस वन नहीं होगा, समझ गए ना। राइट साइड लेके जाओ फिर उसका वैल्यू आएगा। तो डी वन कैसे निकालते हैं? डी वन निकालने के लिए फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दो कॉन्स्टेंट्स के साथ, यहां पे सेकंड कॉलम को रिप्लेस कर दो कॉन्स्टेंट्स के साथ, और उधर थर्ड कॉलम को रिप्लेस कर दो कॉन्स्टेंट्स के साथ। तो इन शॉर्ट मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल गिवन होगी। अगर वो स्टैंडर्ड फॉर्म में गिवन नहीं है तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करो। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? जो भी कांस्टेंट टर्म है उसको राइट साइड ले जाओ, इधर केवल एक्स वाई जेड और राइट साइड में कांस्टेंट, ठीक है। तो तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल। अब आप डी को लिखो, डी क्या है? कोएफिशिएंट है, एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट। तो ये A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, तो यहाँ पे डाल दिया, ये डी आ गया। इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जो भी है निकाल लो, इसका कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगा ना, इसको ओपन करके एक्सपैंड करके निकाल लोगे, वो डिनोमिनेटर बन गया। न्यूमरेटर कैसे आएगा? ये D one D two D three, तो कॉलम वन कॉलम टू कॉलम थ्री को रिप्लेस करते जाओ।
कांस्टेंट टर्म के साथ, तो d one d two d three आ गया, डिवाइड कर दोगे तो एक्स वाई जेड आ गया, ठीक है। अब बेसिकली क्रैमर्स रूल यहाँ पे स्टार्ट होता है। कभी कभी क्या होता है, जैसे आपने पढ़ा होगा बचपन में भी कि यूनिक सॉल्यूशन आता है, कभी नो सॉल्यूशन आता है, कभी इनफाइनाइट सॉल्यूशन आता है। तो अलग अलग कंडीशंस अपने को पढ़नी पड़ेगी कि कब यूनिक सॉल्यूशन आएगा। अगर d का वैल्यू जीरो हो गया तो, अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो क्या करेंगे, तो फिर तो एक्स वाई जेड एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो नो सॉल्यूशन आएगा कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। तो ये सारी चीजें आपको डिटेल में पढ़नी पड़ेगी, उसके लिए ये टेबल आपको ध्यान रखना है। This is super important, इसको समझ लो। क्रैमर्स रूल जब भी आप लगाते हो सबसे पहले आप निकालो डी का वैल्यू। सबसे पहले क्या निकालोगे, डी का वैल्यू। तो दो केस आएंगे, या तो डी का वैल्यू नॉन जीरो आएगा या डी का वैल्यू जीरो आएगा। तो अगर ये डी मतलब डिनोमिनेटर, ये डी, ये डी, तो इसका वैल्यू निकालो। इसका वैल्यू अगर नॉन जीरो आ गया, मान लो इसका वैल्यू जीरो नहीं आ रहा है, मतलब कुछ और आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो डिनोमिनेटर आपका नॉन जीरो है। मान लेते हैं कि डी का वैल्यू थ्री है, है ना, तो ये d one by three, d two by three, तो एक्स वाई जेड सब एग्जिस्ट कर जाएगा। अगर एग्जिस्ट कर जाएगा मतलब यूनिक सॉल्यूशन आएगा। तो बस यही लिखा हुआ है कि अगर d का वैल्यू नॉन जीरो है तो आपके पास यूनिक सॉल्यूशन आएगा। अंडरस्टूड? अगर डिनोमिनेटर डिफाइंड है तो यूनिक सॉल्यूशन आएगा, दिक्कत ही नहीं है कुछ। आपका डिनोमिनेटर नॉन जीरो है, नॉन जीरो है तो यूनिक सॉल्यूशन आ जाएगा, सिंपल। बट अगर डी जीरो हो गया तो या तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा या नो सॉल्यूशन आएगा। तो उसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा d one d two d three. तो अब आप d one d two d three भी निकालो। अगर डी का वैल्यू जीरो आ गया, मान लो आपने ये निकाला, इसका वैल्यू जीरो आ गया, इसका वैल्यू जीरो आ गया, मतलब डिनोमिनेटर सारे जीरो है। तो अब या तो आपका नो सॉल्यूशन आएगा या इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा, दो में से कोई एक आएगा। तो आप क्या करो, डी वन डी टू ये तीनों को निकाल लो। अगर इन तीनों में से कोई एक, at least one of them is non zero, है ना, ये तीनों निकाले मान लो आपने, और तीनों में से अगर कोई एक भी ऐसा आ गया ना जो कि नॉन जीरो है, तो आप बोल दोगे नो सॉल्यूशन। तो वहां पे आप सिंपल बोल दोगे नो सॉल्यूशन, समझ गए ना। D one d two d three निकालो, डी तो आपने पहले ही निकाल दिया, डी का वैल्यू जीरो है। अगर डी का वैल्यू जीरो है तो आप फर्दर कैसे चेक करोगे, तो d one d two d three निकालो। अगर तीनों में से कोई एक, अगर कोई एक भी ऐसा आ गया ना, मिनिमम एक आना चाहिए जो कि नॉन जीरो है, तो आप बोल दोगे नो सॉल्यूशन। बट अगर उसका वैल्यू भी जीरो आ गया, d one d two d three उन तीनों का वैल्यू भी जीरो आ गया और ये भी जीरो है, मतलब चारों जीरो है, डी भी जीरो है, d one d two d three सब जीरो है। अगर सबका वैल्यू जीरो आ गया तो अब यहां पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, या तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आते हैं, मतलब जनरली इनफाइनाइट सॉल्यूशन ही आते, बट कभी कभी नो सॉल्यूशन भी आ सकता है। बट अगेन कंफ्यूज मत हो, है ना, यहां पे आपका नो सॉल्यूशन तभी आएगा, आप स्टार करके लिख लो, स्टार करके लिख लो, इफ प्लेन्स आर पैरेलल.
If planes are parallel. अब इसमें थोड़ा सा आपको थ्री डी ज्योमेट्री का अगर नॉलेज होगा ना तो आप जल्दी समझ जाओगे, क्योंकि बेसिकली ये जो इक्वेशन है वो किसकी इक्वेशन है, linear equation in three variable. तो this is equation of plane. अगर टू डायमेंशनल में हम खेलते तो हम बोलते थे ना बचपन में कि एक लाइन है दूसरी स्ट्रेट लाइन है, दोनों को सॉल्व करके फिर हम चेक करते थे कि यूनिक सॉल्यूशन है कि नो सॉल्यूशन है कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। बट यहाँ पे तीन वेरिएबल है। अगर दो वेरिएबल होता है A X plus B Y plus C equal to zero तो वो स्ट्रेट लाइन होता है, ये प्लेन है, ये तीन अलग अलग प्लेन है, तो ये तीनों प्लेन पैरेलल नहीं होने चाहिए। अगर तीनों पैरेलल, जैसे मान लो ये पहला प्लेन है, दूसरा प्लेन है, तीसरा प्लेन है, अगर तीनों पैरेलल हो गए तो फिर सॉल्यूशन कभी आएगा नहीं, तो नो सॉल्यूशन आएगा। ठीक है, तो ये आप हमेशा ध्यान रखना कि ये नो सॉल्यूशन तभी आएगा अगर अगर सबका वैल्यू जीरो है। अगर डी का वैल्यू भी जीरो है, डी वन भी जीरो है, डी टू भी जीरो है, डी थ्री भी जीरो है, तो आप चेक कर लो कि कहीं प्लेन्स पैरेलल तो नहीं है। अगर पैरेलल है तो, तो आप बोल दो नो सॉल्यूशन, अगर पैरेलल नहीं है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन। ये समझ में आ गया? एक बार फिर से रिपीट करते हैं, यहां से स्टार्ट करते हैं। डी अगर नॉन जीरो है तो यूनिक सॉल्यूशन, इसका तो खत्म। अगर डी जीरो है तो आप D one D two D three निकालो। अगर कोई एक नॉन जीरो आ गया तो फिर भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, नो सॉल्यूशन। अगर सबका वैल्यू जीरो आ गया तो कंफ्यूजन है सर। इसमें क्या करेंगे, अगर सबका वैल्यू जीरो आ गया मान लो, तो आप चेक कर लो कि ये जो प्लेन है वो पैरेलल तो नहीं। अगर ये तीन में से कोई दो प्लेन भी पैरेलल आ गए, जैसे मान लो एक प्लेन ये है, दूसरा प्लेन ये है और तीसरा मान लो ऐसा कुछ बीच में से कट कर रहा है, तो भी आपका नो सॉल्यूशन ही आएगा, क्योंकि तीनों एक जगह इंटरसेक्ट नहीं करेंगे ना। तो आप सिंपल चेक कर लो, अगर सबका वैल्यू जीरो आ रहा है, इन चारों का वैल्यू जीरो आ रहा है, तो आप सिंपल चेक कर लो कि कहीं दो प्लेन पैरेलल तो नहीं है। और दो प्लेन पैरेलल कैसे चेक करते हैं, तो उस पर आपको थ्री डी ज्योमेट्री का नॉलेज चाहिए कि भाई दोनों का नॉर्मल पैरेलल तो नहीं है। तो उसके लिए आप ये सिंपल चेक कर सकते हो कि A one by A two, B one by B two, C one by C two, ये रेशियो अगर सेम आ रहा है, अगर A one by A two, B one by B two, C one by C two, ये रेशियो सेम आ रहा है तो पैरेलल है। अगर similarly A two by A three, B two by B three और C two by C three, ये रेशियो सेम आ रहा है तो ये दोनों पैरेलल है। और अगर तीनों में रेशियो सेम आ रहा है तो तीनों पैरेलल है। समझ गया ना? और not equal to D one by D two होना चाहिए, मतलब इन तीनों का रेशियो सेम होना चाहिए, डी वन डी टू का रेशियो सेम नहीं होना चाहिए। यही तो होती है ना पैरेलल की कंडीशन, तो पैरेलल की कंडीशन लगा लो आप, सिमिलर है ना, तो not equal to D one by D two, ये तीनों का रेशियो सेम होना चाहिए, उसका रेशियो तभी वो पैरेलल कहलाएगा। ठीक है, तो बस आप सिंपल ये चेक कर लो कि कहीं पैरेलल तो नहीं, अगर पैरेलल है तो नो सॉल्यूशन आ जाएगा फिर से, क्योंकि अगर पैरेलल है तो सॉल्यूशन एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तीनों का कोई कॉमन सॉल्यूशन थोड़ी होगा, एक प्लेन, दूसरा प्लेन, तीसरा प्लेन, उसमें कुछ कॉमन नहीं है। बट अगर प्लेन पैरेलल नहीं है तो फिर आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन ही होगा। ठीक है, तो बस ये वाला एक जो केस है उसमें आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा चेक करना पड़ेगा। हालांकि jee main वाले क्वेश्चन में चेक नहीं करना पड़ता है, इनफैक्ट आप बहुत सारी बुक्स और बहुत सारे टीचर्स की क्लासेस देखोगे तो वो इतना ही बताते हैं कि अगर ये सब जीरो तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, और उससे सारे सवाल भी बन जाते हैं। <laughs> ठीक है, उससे, बट वो एग्जैक्ट थ्योरी नहीं है, मतलब वो आपको फिर मिसगाइड हो रहे हैं, ठीक है, तो वो नहीं होना चाहिए। बट हाँ, अगर आप केवल ऐसा मान के चलोगे ना कि यहाँ पे केवल इनफाइनाइट सॉल्यूशन लिखा है, तो भी आपके 99% क्वेश्चंस बन जाते हैं। नो सॉल्यूशन वाला बहुत कम पूछा जाता है, इतना कंफ्यूजन ये लोग भी क्रिएट नहीं करते, ठीक है ना, समझ गए, मतलब वो आपको कंफ्यूज नहीं करेंगे। अगर आपको केवल इतना भी समझ में आ रहा है कि डी अगर जीरो है, D one D two D three equal to zero है, तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन। बस प्लेन आपके पैरेलल नहीं होना चाहिए। अगर आपने थ्री डी ज्योमेट्री पढ़ा है तो आपको पता है कि रेशियो चेक कर लो, अगर रेशियो चेक कर लोगे तो आपको, जैसे मान लो ना एक प्लेन ऐसा है, है ना, let's say we have x plus y plus z equal to one, और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, two x plus two y plus two z, और यहाँ पे कर लो इक्वल टू थ्री, तो ये दोनों पैरेलल है, है ना, पैरेलल, क्योंकि one by two, one by two, one by two और इधर वन बाई थ्री, ये पैरेलल है। तो ये देख के समझ में आ जाएगा कि पैरेलल है कि नहीं, ठीक है। दो प्लेन को देखोगे देख के समझ में आ जाएगा। अगर पैरेलल है तो नो सॉल्यूशन, अगर पैरेलल नहीं है, ये नो सॉल्यूशन तभी आएगा if the planes are parallel, तभी तो स्टार लगाया, if the planes are parallel तो नो सॉल्यूशन आएगा, अगर प्लेन पैरेलल नहीं है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन। चमक गया होगा, ठीक है। अब क्वेश्चंस पे आते हैं। अच्छा, क्वेश्चन पे आने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स वो भी देख लो। कंसिस्टेंट क्या होता है? कंसिस्टेंट का सिंपल मतलब होता है कि सॉल्यूशन एग्जिस्ट करना चाहिए। कितने सॉल्यूशन एग्जिस्ट करे उससे कोई मतलब नहीं है, एग्जिस्ट करना चाहिए, मतलब solution should exist. Unique solution भी हो सकता है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन भी हो सकता है। यूनिक सॉल्यूशन को भी हम कंसिस्टेंट ही बोलते हैं। इनफाइनाइट सॉल्यूशन में इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन है, बट सॉल्यूशन एग्जिस्ट तो कर रहा है ना। अगर सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है तो कंसिस्टेंट, और अगर नहीं कर रहा है तो इनकंसिस्टेंट। इनकंसिस्टेंट का सिंपल मतलब होता है नो सॉल्यूशन, है ना, सॉल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट, कोई सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो इनकंसिस्टेंट, ठीक है। होमोजीनियस इक्वेशन का क्या मतलब है? होमोजीनियस मतलब कांस्टेंट टर्म्स आर जीरो। ये जो D one D two D three है, अगर इन सबका वैल्यू जीरो हो जाए, अगर डी वन भी जीरो हो गया, डी टू भी जीरो, डी थ्री भी जीरो, अगर D one D two D मतलब ये जो कांस्टेंट टर्म्स है वो अगर जीरो हो जाए तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं होमोजीनियस इक्वेशंस, है ना। होमोजीनियस इक्वेशंस को भी हालांकि हम पढ़ेंगे। उसके बाद ट्रिवियल सॉल्यूशन। ट्रिवियल सॉल्यूशन मतलब जितने भी वेरिएबल है सबका वैल्यू जीरो। ट्रिवियल सॉल्यूशन मतलब जीरो, जितने भी वेरिएबल है सबका वैल्यू, एक्स का value zero, all variables equal to zero. All variables मतलब जितने भी आपके दो वेरिएबल है तो दोनों, तीन वेरिएबल है तो तीनों, जितने भी वेरिएबल है all of them equal to zero, तो उसको बोलते हैं ट्रिवियल सॉल्यूशन। मतलब बेसिकली पासिंग थ्रू ओरिजिन, अगर आप ज्योमेट्रिकली सोचोगे तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो से पास करेगा, सिंपल ना, तो ट्रिवियल सॉल्यूशन ये भी चमक गया। तो ये टर्म्स आप ध्यान रखना। अच्छा, आप क्रैमर्स रूल हम देख लेते हैं होमोजीनियस इक्वेशंस के लिए, ये अगेन काफी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली jee main में इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस भी है, है ना। तो jee main में जो क्वेश्चन आता है या तो ये मेन वाले क्रैमर्स रूल का आता है या फिर बहुत बार होमोजीनियस इक्वेशन वाला क्वेश्चन भी आता है। तो देखो होमोजीनियस में क्या होता है, होमोजीनियस मैंने आपको बताया कि D one D two D three zero हो गया, अगर ये तीनों जीरो हो गया है ना, तो आप सोचो कि यहाँ पे डी का वैल्यू क्या आएगा, पहले तो ये बताओ, है ना, what is the value of D. तो डी का मतलब जितने भी ये कोएफिशिएंट्स है उसको ले लो, तो A one B one C one, okay, A two B two C two और A three B three C three, है ना, तो ये डी का वैल्यू है। और फिर आप निकालोगे डी वन का वैल्यू, तो डी वन का वैल्यू क्या आएगा, आप कॉलम वन को रिप्लेस करोगे कांस्टेंट के साथ ना, तो कॉलम वन की जगह आ जाएगा जीरो जीरो जीरो, है ना, यहाँ पे समथिंग समथिंग समथिंग, तो इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू जीरो ही आएगा ना। अगर एक पूरा रो या एक पूरा कॉलम अगर जीरो होता है तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो ही आएगा। तो जब भी होमोजीनियस की बात करेंगे उसमें डी वन जीरो ही होता है, उसमें डी टू भी क्या होगा, डी टू भी उसमें जीरो ही होगा, और डी थ्री भी क्या होगा, डी थ्री भी उसमें जीरो ही होगा, है ना, क्योंकि आप थर्ड कॉलम को रिप्लेस करोगे कांस्टेंट टर्म के साथ, है ना। यहाँ पे कुछ भी हो सकता है मतलब बेसिकली, बट अल्टीमेटली वैल्यू आपका कितना जीरो ही है, तो इन तीनों का वैल्यू जीरो ही आता है होमोजीनियस में। होमोजीनियस में D one D two D three zero ही आता है। अब सब कुछ डिपेंड करेगा डी के ऊपर, भाई डी का वैल्यू या तो जीरो हो सकता है या नॉन जीरो हो सकता है, तो दो ही केस आएंगे। तो होमोजीनियस में दो ही केस आते हैं, या तो डी का वैल्यू जीरो है या नॉन जीरो है। तो अगर डी का वैल्यू जीरो है तो आप बोलोगे कि यहां पे इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे। अगर डी का वैल्यू इक्वल टू जीरो है then you will get infinite solution, या फिर उसको नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन भी बोल सकते हो, या फिर उसको नॉन जीरो सॉल्यूशन भी आप बोल सकते हो। तो ये सारे नाम है, ये आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशंस, ये सब एक ही बात है, नॉन ट्रिवियल बोलो, इनफाइनाइट बोलो, या फिर नॉन जीरो सॉल्यूशंस बोलो, सब एक ही बात है, है ना। और अगर डी का value not equal to zero है तो फिर आपके ट्रिवियल सॉल्यूशंस आएंगे। अगेन इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप केवल एक्स वाई जेड निकालो ना, एक्स वाई जेड, तो एक्स का फॉर्मूला होता है डी वन बाई डी, ये होता है डी टू बाई डी, ठीक है, और ये होता है डी थ्री बाई डी, ठीक है, डी थ्री बाई, अच्छा यहाँ पे भी डी, फाइन। तो ये फॉर्मूलाज है। अब देखो आपको पता है कि भाई D one D two D three तो जीरो ही है, न्यूमरेटर जीरो है सबका, फाइन। ये D one D two D three का वैल्यू तो जीरो ही है। अब सब कुछ डिपेंड करेगा डिनोमिनेटर के ऊपर। तो अगर denominator not equal to zero है, जैसे मान लो डिनोमिनेटर का वैल्यू थ्री है, है ना, if it is not equal to zero, तो एक्स वाई जेड का वैल्यू क्या आएगा, एक्स का वैल्यू जीरो आएगा, वाई का वैल्यू भी जीरो आएगा, जेड का वैल्यू भी जीरो आएगा, मतलब all variables equal to zero, मतलब ट्रिवियल सॉल्यूशन। तो यहां पे आपका ट्रिवियल सॉल्यूशन ही आता है। और अगर डी जीरो हो गया तो, तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, नीचे वाला भी जीरो, तो जीरो बाई जीरो, तो हमने ऐसे ही याद किया था, अगर आपको याद हो तो, जीरो बाई जीरो ऐसा होता है ना। अगर इसको हम ऐसे हॉरिजॉन्टल शिफ्ट कर दे तो ये इन्फिनिटी जैसा दिख रहा है आपको, मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। जो ऐसा वर्टिकल होता है ना, इसको लेटा दो, हॉरिजॉन्टल कर दो, तो याद करने का ट्रिक है ये, ओके, ये याद करने का ट्रिक है, इसमें दिमाग मत लगाना। जो जीरो बाई जीरो होता है ऐसा होता है ना, जीरो बाई जीरो, बस इसको ऐसे लेटा दो, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। <laughs> याद करने का तरीका है। यहाँ पे भी इनफैक्ट सेम ही है, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो D one D two D three zero है और डिनोमिनेटर भी जीरो है। यहाँ पे भी ऐसे ही होगा ना, ऊपर वाला जीरो नीचे वाला भी जीरो, तो बस इसको हॉरिजॉन्टल कर दो, इन्फिनिटी बन गया, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। समझ गया ना? तो याद करने का ट्रिक हमने बनाया था इस तरह से, ताकि आप भूल ना जाओ। तो बस इसमें दो ही चीज होती है, तो बस आप ये हमेशा ध्यान रखना, इसमें क्वेश्चन आएगा इसका, इसका क्वेश्चन आता ही आता है jee main में, ये सुपर इंपॉर्टेंट है। हमेशा आप ध्यान रखना कि अगर होमोजीनियस इक्वेशन है, ओके, होमोजीनियस इक्वेशन क्वेश्चन में गिवन है और फिर बाद में बोलेगा कि नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन है, तो उसमें क्या कंडीशन होती है, तो बस उसमें आप डी जीरो कर देना। अगर ऐसा कुछ भी आपको दिखाई दे तो उसका कॉन्सेप्ट होता है डी जीरो कर दो बस, you will get the answer. ये समझ में आया? होमोजीनियस इक्वेशन और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन अगर बोला है, या फिर इनफाइनाइट बोला है, या फिर नॉन नॉन जीरो सॉल्यूशन बोला है, तो उसमें डी जीरो कर देना, you will get the answer. तो इसका क्वेश्चन आता ही आता है। बहुत बार आपने क्वेश्चन देखा होगा ना कि डी जीरो करो आंसर आ गया, सॉल्यूशंस में आपने देखा होगा डी जीरो किया आंसर आ गया। तो हमेशा ये ध्यान रखना कि होमोजीनियस इक्वेशन अगर गिवन है, मतलब कांस्टेंट टर्म जीरो होने चाहिए और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन बोला है, तो डी जीरो कर देना, you will get the answer. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, गॉस जॉर्डन की बात भी कर लेते हैं एक साथ, फिर बाद में सारे क्वेश्चन एक साथ करेंगे। तो गॉस जॉर्डन, गॉस जॉर्डन में भी सिमिलर ही होता है। इसमें बेसिकली आप क्या करते हो, इसमें मैट्रिक्स फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो इसको। तो ये जो तीन इक्वेशन आपको गिवन है, मान लो अगर इसी को मुझे मैट्रिक्स फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? तो यहाँ पे आप एक मैट्रिक्स बना लो जिसमें सारे कोएफिशिएंट है, है ना। तो वन वन वन, फिर वन माइनस वन वन और टू वन माइनस वन, है ना। ये सारे कोएफिशिएंट्स मल्टीप्लाइड बाय आप कर दो एक्स वाई जेड, ऐसे लिख दो, और यहाँ पे आप लिख दो कांस्टेंट टर्म्स। तो ऐसा लिख सकते हैं क्या? इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसका जो ऑर्डर है वो है थ्री क्रॉस थ्री, इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस वन, तो इसका ऑर्डर आएगा थ्री क्रॉस वन, ये दोनों सेम है तो मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, और अल्टीमेटली इसका जो ऑर्डर आएगा वो थ्री क्रॉस वन आएगा। तो हाँ, इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो आपने इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया। अब ये वाला जो मैट्रिक्स है उसको आप थोड़ी देर के लिए बोल दो ए, ये जो वेरिएबल वाला मैट्रिक्स है उसको बोल देते हैं एक्स, और ये जो कांस्टेंट टर्म वाला है उसको बोल देते हैं बी। तो ये इक्वेशन आ गई, अपने को एक्स का वैल्यू निकालना है, ये जो मैट्रिक्स है वो निकालना है। तो आप क्या करो, दोनों तरफ ए इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई कर दो। तो पहले आप इसको थोड़ा दूर लिख लो और फिर प्री मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है, तो just multiply, pre multiply both sides by A inverse. तो ये बेसिकली आपका बन जाएगा आई, है ना। तो I into X, so that will be X, और यहां पे आपका आ जाएगा adjoint of A मल्टीप्लाइड बाई बी और नीचे आ जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो ये आ गया ना एक्स का वैल्यू, ये चमका कि नहीं, मतलब ए इनवर्स को हमने लिख दिया adjoint A by determinant of A. तो किसी को कोई दिक्कत, ए इनवर्स का डेफिनेशन होता है, फॉर्मूला होता है adjoint of A divided by determinant of A multiplied by B. ठीक है, ये तो स्केलर है तो आप होल डिवाइड भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आ गया। अब इसमें क्या न्यूमरेटर और क्या डिनोमिनेटर, तो अगेन मतलब एक केस तो ये बनेगा कि डिनोमिनेटर जो है अगर वो नॉन जीरो है तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है तो दिक्कत आती है ना। तो if determinant of A is not equal to zero, if determinant of A यहाँ पे नॉट इक्वल टू जीरो आएगा, if determinant of A is not equal to zero तो तो आपका यूनिक सॉल्यूशन आएगा। मतलब अगर डिनोमिनेटर जीरो नहीं है तो क्या आएगा, तो यूनिक सॉल्यूशन आएगा। अगर डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है, इसमें अगेन उल्टा है, <laughs> ठीक है, इसको चेंज कर लो, ये बेसिकली इक्वल टू आएगा। आ, एक सेकेंड में इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे इक्वल टू आएगा तो इसको हटा दो और इसको कर दो इक्वल। अगर डिनोमिनेटर इक्वल टू जीरो हो जाता है तो दिक्कत आएगी ना, तो या तो नो सॉल्यूशन आएगा या इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। So if determinant of A is equal to zero, मतलब डिनोमिनेटर जीरो हो गया। अब डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो हमने क्या ट्रिक पढ़ी थी, डिनोमिनेटर अगर जीरो हो गया तो हमने ट्रिक में यही पढ़ा था ना कि अगर नीचे तो जीरो है, अगर ऊपर वाला भी जीरो हो जाए तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे। देखो नीचे वाला तो जीरो हो गया, अब ऊपर क्या है, ऊपर है adjoint of A into B. तो ये adjoint of A into B, अगर ये नल मैट्रिक्स आ गया, adjoint of A into B null matrix, तो न्यूमरेटर भी जीरो डिनोमिनेटर भी जीरो, तो अल्टीमेटली इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे। तो ट्रिक से याद करो आप इसको। और अगर ये नॉन जीरो है तो, अगर ये नॉन जीरो है मतलब न्यूमरेटर नॉन जीरो है, मान लो न्यूमरेटर आपको कुछ ना कुछ है और डिनोमिनेटर जीरो है, तो फिर क्या आएगा, ऊपर मान लो थ्री है और नीचे जीरो है, तो थ्री डिवाइडेड बाई जीरो क्या होता है, नॉट डिफाइंड होता है ना, मतलब नो सॉल्यूशन आएगा। समझ गया? तो इस वाले केस में आपका नो सॉल्यूशन आ जाएगा। तो अगर determinant of A non zero है, मतलब डिनोमिनेटर नॉन जीरो है, यूनिक सॉल्यूशन। अगर डिनोमिनेटर जीरो है तो या तो नो सॉल्यूशन आएगा या इनफाइनाइट आएगा। इसमें लेकिन आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, है ना, आप बस ऊपर नीचे देख लो। अगर ऊपर वाला भी जीरो नीचे वाला भी जीरो तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, अगर ऊपर वाला नॉन जीरो नीचे वाला जीरो तो नो सॉल्यूशन। चमक गया होगा, मतलब अल्टीमेटली ये टेबल्स आपको याद रखना है, ये टेबल्स आपको याद होने चाहिए तभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे। ठीक है, एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लेते हैं हम क्रैमर्स रूल को, क्योंकि वही हम यूज करेंगे क्वेश्चंस में। तो यहां से आप देखना स्टार्ट करो, अगर डी नॉन जीरो है यूनिक सॉल्यूशन, इसकी कंडीशन होती है डी इक्वल टू जीरो, तो या तो ये आएगा या ये आएगा। अगर कोई एक नॉन जीरो है तो नो सॉल्यूशन।
और अगर सब कुछ जीरो है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, प्लेन बस पैरेलल नहीं होने चाहिए, ठीक है, that is the only condition. बाकी आप यहाँ पे होमोजीनियस पे आ जाओ, होमोजीनियस में यही वाला केस आएगा मैक्सिमम टाइम्स। होमोजीनियस इक्वेशन दे देंगे, बोलेंगे नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन, आप डी जीरो कर देना, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। गॉस जॉर्डन वाले क्वेश्चंस नहीं आते है ना, मतलब बहुत कम आते हैं या बिल्कुल नहीं आते। अब क्वेश्चंस पे आते हैं, तो क्वेश्चन पे आ जाओ। पहला क्वेश्चन देखो, अगर पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया तो फिर सारे समझ में आ जाएंगे। तो देखो पहला क्वेश्चन आप समझ लो और बाकी इसके बाद हम जेई वाले क्वेश्चंस करेंगे तो उसका आंसर आप खुद से देना। जेई वाले बाय the way बहुत सारे क्वेश्चंस हम करेंगे जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ जाता है, ठीक है। तो देखो एक एक करके क्वेश्चन करेंगे तो और थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा। अभी तक तो हमने बस थ्योरी थ्योरी पढ़ी है तो उसमें कुछ नहीं समझ में आता है, मैथ्स है ये, ठीक है। तो क्वेश्चन करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको पी और क्यू का वैल्यू बताना है अलग अलग तीन केसेस में। पहला यूनिक सॉल्यूशन, तो एक काम करते हैं, पहले ये जो इक्वेशन गिवन है उसमें कांस्टेंट टर्म राइट साइड में है, तो स्टेप नंबर वन आपको इंश्योर करना है कि जो भी आपके कॉन्स्टेंट्स है वो राइट साइड में होने चाहिए। तो यहाँ पे ऑलरेडी राइट साइड में है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब स्टेप नंबर टू होता है आप सब निकालो, डी निकालो, डी वन निकालो, डी टू निकालो, डी थ्री निकालो, ठीक है। तो इन सब का वैल्यू निकालो। तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी निकाल के रखा है ताकि ज्यादा टाइम वेस्ट ना करना पड़े कैलकुलेशन में। तो डी का वैल्यू अगर आप निकालो, डी मतलब ये two P six one two Q और वन वन थ्री है ना, तो यही है two P six one two Q one one three. तो अगर आप इसको है ना, इसको ओपन करके सॉल्व करोगे तो ये आ रहा होगा। अब यहाँ पे आप फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दो कांस्टेंट के साथ, सेकंड कॉलम को रिप्लेस कर दो, थर्ड कॉलम को रिप्लेस कर दो और सबका वैल्यू निकाल लो। तो बेसिकली ये वैल्यूज तो आप कैलकुलेट कर लोगे, मतलब ये तो कैलकुलेशन हो गया। अब आप दिमाग लगा के बताओ कि यूनिक सॉल्यूशन कब आएगा। तो यूनिक सॉल्यूशन के लिए बताओ कि what should be the condition on P and Q. Unique solution कब आएगा? पहले पार्ट का आंसर क्या होगा? यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन सिंपल होती है, d not equal to zero. तो d not equal to zero मतलब ये नॉन जीरो होना चाहिए। तो ऐसा तभी होगा जब p का वैल्यू टू नहीं होना चाहिए एंड q का वैल्यू थ्री नहीं होना चाहिए, तभी आपका यूनिक सॉल्यूशन आएगा। तो बस this is the answer, simple. ये आपका आंसर है फर्स्ट पार्ट का। ये चमका कि नहीं? सेकंड पार्ट का आंसर बताओ। सिंपल ना, यूनिक सॉल्यूशन तभी आएगा जब d नॉन जीरो होगा। अब दूसरे पार्ट का आंसर नो सॉल्यूशन। तो नो सॉल्यूशन के लिए d जीरो होना चाहिए और d1, d2, d3 में से कोई एक है ना, इन तीनों में से मिनिमम कोई एक वो नॉन जीरो होना चाहिए, ठीक है। मिनिमम कोई एक आप लिख लो, कोई एक, ओके, मिनिमम कोई एक होना चाहिए जो नॉन जीरो है, तो नो सॉल्यूशन आ जाएगा। तो d का वैल्यू जीरो कब होगा सोचो पहले तो। अगर d का वैल्यू जीरो होगा, अगर आप ले लो p इक्वल टू टू या फिर q इक्वल टू थ्री, बट अगर आप p इक्वल टू टू ले लोगे तो सब कुछ जीरो हो जाएगा ना। अगर मैं p का वैल्यू ले लूं टू तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो और ये भी जीरो, तो उसमें तो फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन आ जाएंगे। तो आप p इक्वल टू टू तो नहीं ले सकते, तो क्या लेना पड़ेगा, तो q इक्वल टू थ्री ले लो ताकि एटलीस्ट ये जीरो हो जाए। तो q का वैल्यू आप ले लो थ्री और p का वैल्यू टू मत लो, बस टू के अलावा कुछ भी ले लो। तो this is the answer for no solution. ये चमका कि नहीं? अगर आप q का वैल्यू थ्री ले लोगे तो d तो जीरो हो गया, और p का वैल्यू टू मत लो, बस उसके अलावा कुछ भी ले लो। Okay, p element of R except two, तो ये ये d1 और d3 नॉन जीरो हो जाएंगे ना। अगर आप p का वैल्यू टू नहीं लोगे तो ये नॉन जीरो हो गया बस। अगर कोई एक भी नॉन जीरो हो गया तो चलेगा। तो ये आंसर आ गया। और थर्ड पार्ट का आंसर बताओ। थर्ड पार्ट में आपको चाहिए इनफाइनाइट सॉल्यूशन। तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए, इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए p इक्वल टू टू और q का वैल्यू कुछ भी लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये चमका, क्योंकि अगर आप p का वैल्यू टू ले लोगे तो ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, सब कुछ जीरो। अगर सब कुछ जीरो है तो q का वैल्यू आप कुछ भी लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चमका, तो इसका आंसर आएगा p इक्वल टू टू और q एलिमेंट ऑफ R। ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो बस आपको इतना ही इंश्योर करना होता है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब एक क्वेश्चन करते हैं jee advanced 2016 का क्वेश्चन, बट ये क्वेश्चन चिंदी है, ये मल्टी करेक्ट में आया था, jee एडवांस में आया था, 2016 में आया था, बट इसमें दो इक्वेशन दो वेरिएबल हैं, ठीक है ना, मतलब दो इक्वेशन दो वेरिएबल। तो ये तो टेंथ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन है। टेंथ स्टैंडर्ड में आप पढ़ते थे ना unique solution, A one by A two not equal to B one by B two, उसी को यूज कर लो, है ना। तो बेसिकली आपको ये दो इक्वेशन गिवन है, देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ। यूनिक सॉल्यूशन के लिए कंडीशन आपने बचपन में क्या पढ़ी थी? यूनिक सॉल्यूशन, दो इक्वेशन दो वेरिएबल है, मतलब दो स्ट्रेट लाइन है बेसिकली, ऊपर वाली एक स्ट्रेट लाइन है, ये भी एक स्ट्रेट लाइन है। यूनिक सॉल्यूशन के लिए हमने पढ़ा था कि A one by A two is not equal to B one by B two, यही होता है यूनिक सॉल्यूशन का कंडीशन, ठीक है। तो ये तो यूनिक सॉल्यूशन के लिए कहानी हो गई। Second, no solution. No solution के लिए भी अगेन आपने बचपन में पढ़ा होगा कि भाई A one by A two should be equal to B one by B two but not equal to C one by C two. ये नो सॉल्यूशन के लिए ये होता है, है ना, मतलब बेसिकली लाइंस पैरेलल होनी चाहिए। अगर दो लाइन पर, एक लाइन ऐसी दूसरी लाइन ऐसी, तो इंटरसेक्ट नहीं करेगी, इंटरसेक्ट नहीं करेगी तो मतलब दो लाइन पैरेलल तो स्लोप सेम है, और C one by C two के बराबर नहीं होना चाहिए। और तीसरा हमने पढ़ा था इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आएगा? इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए A one by A two should be equal to B one by B two should be equal to C one by C two. बस ये तो यूनिक सॉल्यूशन कब आएगा? अब इसको आप फर्दर सॉल्व कर लो, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो A not equal to minus three ये आ रहा है, तो देख लो कौन सा ऑप्शन सही है। यूनिक सॉल्यूशन का ये वाला ऑप्शन है, यहां पे लिखा है कि A is not equal to minus three then the system has unique solution for all the values of lambda and mu. तो सही बात है, लैम्डा और म्यू से कोई मतलब नहीं है ना, उसका वैल्यू कुछ भी हो सकता है, बस ए का वैल्यू माइनस थ्री नहीं होना चाहिए। तो ये वाला ऑप्शन सही है क्या? ये ऑप्शन करेक्ट है। अगर ए का वैल्यू माइनस थ्री नहीं है, मतलब स्लोप सेम नहीं है, अगर स्लोप सेम नहीं है तो फिर दोनों मतलब यूनिक सॉल्यूशन आएगा, कहीं ना कहीं तो इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। तो बस ये आएगा ए नॉट। अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करेंगे तो a equal to minus three है ना, a equal to minus three होना चाहिए। और ये वाला जो रेशियो है यहां से आपको पता चलेगा कि minus one is not equal to lambda by mu. इसका मतलब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो minus mu is not equal to lambda, तो basically zero is not equal to lambda plus mu, है ना, ये आना चाहिए। मतलब लैम्डा प्लस म्यू का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, इसको रीअरेंज कर लिया हमने, ठीक है। तो ए का वैल्यू माइनस थ्री जब होगा और लैम्डा प्लस म्यू का वैल्यू नॉन जीरो होना चाहिए, तब आपको नो सॉल्यूशन मिलेगा। तो ये कहाँ पे लिखा हुआ है, ए का वैल्यू माइनस थ्री और lambda plus mu no solution का कौन सा ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन है। तो इसमें चेक कर लो, a equal to minus three तो लिखा हुआ है, है ना, a equal to minus three और lambda plus mu not equal to zero, तो ये भी सही है, this is also correct, ठीक है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन के दो ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है, तो दोनों में से कोई एक करेक्ट होगा। तो देख लो कौन सा वाला करेक्ट है। यहाँ पे बेसिकली ए का वैल्यू तो वही आएगा माइनस थ्री और लैम्डा बाई म्यू इसका वैल्यू आएगा माइनस वन के बराबर, मतलब lambda plus mu equal to zero आएगा, ठीक है ना। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके इधर शिफ्ट कर देना। तो बेसिकली कौन सा करेक्ट है, ये वाला करेक्ट है, lambda plus mu equal to zero और ए का तो ये करेक्ट है, तो B C D is the answer. और ए वाला गलत है क्योंकि इसमें लिखा है ए का वैल्यू तो माइनस थ्री है, बट ये कह रहा है for all the values of lambda and mu, तो फॉर ऑल द वैल्यूज थोड़ी ना होगा, लैम्डा प्लस म्यू को जीरो होना चाहिए ना, तभी तो बात बनेगी। ऐसा थोड़ी कि लैम्डा और म्यू को कुछ भी ले लो, लैम्डा प्लस म्यू मतलब वो जो रेशियो होना चाहिए वो माइनस वन होना चाहिए, तभी बात बनेगी। तो बस B C D is the answer. ये चिंदी क्वेश्चन आया था jee advanced 2016 में, तो कभी कभी चिंदी भी आ जाता है एडवांस में, <laughs> ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब jee main 2021 का क्वेश्चन ट्राई करो। इसमें बोल रहा है नो सॉल्यूशन, तो नो सॉल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, नो सॉल्यूशन मतलब डी का वैल्यू जीरो और D one D two D three में से कोई एक आपका नॉन जीरो होना चाहिए। अगर कोई एक भी आपको नॉन जीरो दिख गया तो खत्म बात, ठीक है। तो अगेन आप इसमें डी निकालो सबसे पहले, तो इसको ट्राई करना, इसको आप ट्राई करो आराम से, कैसे करेंगे, ठीक है। ठीक है, डन। ये कैसे होगा, system of equation has no solution if k is equal to, तो आप देखो मैं डायरेक्टली यहाँ पे ऑलरेडी निकाल रखा है, ठीक है, तो आपको दिखा देता हूँ। डी का वैल्यू ये आएगा, डी वन का वैल्यू ये आएगा, ये डी का वैल्यू समझ में आता है ना, ये कोएफिशिएंट वाला, और ये वन के के स्क्वायर। तो देखो फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दिया, फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दिया कांस्टेंट टर्म के साथ, और दोनों को एक मतलब इसको ओपन करके सॉल्व करना, तो अल्टीमेटली आपका इसका वैल्यू ये आ रहा होगा, इसका वैल्यू ये, तो कैलकुलेशन तो आप कर लोगे। अब, अब ये कैलकुलेशन हो गया, अब आप दिमाग लगा के बताओ कि व्हाट इज द आंसर.
मुझे चाहिए नो सॉल्यूशन। तो नो सॉल्यूशन के लिए डी का वैल्यू पहली बात तो जीरो होना चाहिए, है ना। डी का वैल्यू जीरो तभी होगा जब आप के का वैल्यू या तो माइनस टू लोगे या वन लोगे, है ना। इसको माइनस टू लेना पड़ेगा या वन लेना पड़ेगा, मतलब इसका आंसर या तो माइनस टू है या वन है, ये दोनों तो आप रिजेक्ट कर दो, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अब वन होगा कि माइनस टू होगा? अगर आप के का वैल्यू लेते हो माइनस टू, ये तो जीरो है बट ये नॉन जीरो है ना, तो बस बात बन गई। ये के का वैल्यू माइनस टू ले लो, अगर आप माइनस टू ले लोगे तो यहां पे डी का वैल्यू तो जीरो है, लेकिन डी वन का वैल्यू जीरो नहीं है। यहां पे लेकिन अगर आप देखोगे तो डी जीरो है और डी वन भी जीरो है, बट यहां पे आपको आंसर मिल गया ना ऑलरेडी, के का वैल्यू माइनस टू ले लो। अगर आप माइनस टू ले लोगे तो कोई एक ऐसा आ गया जो कि नॉन जीरो है, तो बस उसमें नो सॉल्यूशन आएगा। इसमें आपको further D two D three निकालने की जरूरत है क्या? डी टू डी थ्री निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो थोड़ा स्मार्टली आप कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। इसको निकालने की जरूरत ही नहीं है, आपको दिख गया कि भाई के का वैल्यू माइनस टू लेंगे तो बात बन जाएगी, क्योंकि ये जीरो आ रहा है, ये नॉन जीरो आ रहा है, तो बात बन गई, नो सॉल्यूशन ही आएगा। तो डी टू डी थ्री निकालने की जरूरत नहीं है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, तो डी इज द आंसर. आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो अगेन 2021। इसमें लेकिन एक्स वाई जेड वेरिएबल नहीं है, बस इतना ही डिफरेंस है कि यू वी और डब्ल्यू बोल दिया इन्होंने वेरिएबल। ओके, तो एक्स वाई जेड की जगह बस यू वी और डब्ल्यू को यूज कर रहे हैं, नाम चेंज कर दिया, हम डर थोड़ी जाएंगे। अल्फा बीटा गामा ये कोएफिशिएंट्स आपके हैं, तो ये होमोजीनियस इक्वेशन गिवन है, ध्यान से देखो, ये राइट हैंड साइड ये सब जीरो है ना, तो मतलब होमोजीनियस इक्वेशन है। और क्वेश्चन में आपको बोल रहा है नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन, ये मैंने आपको बोला था आएगा, यही आता है होमोजीनियस इक्वेशन और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन। तो क्या करते हैं, तो बस डी को जीरो कर दो, ठीक है। तो ये डी निकालो और जीरो कर दो। और डी का वैल्यू भी कैसे निकालेंगे, डी का वैल्यू ये है alpha beta gamma, alpha beta gamma, beta gamma alpha, है ना। तो ये तो अपना स्टैंडर्ड वाला है ना, इसका वैल्यू अपने को डायरेक्टली याद है, तो ज्यादा मेहनत भी नहीं है। स्पेशल डिटर्मिनेंट है, स्पेशल डिटर्मिनेंट का वैल्यू याद करना है, ठीक है। तो इसका वैल्यू ये आ जाएगा बेसिकली, और अगर ये आ गया तो फिर आपको उसके बाद बोला है कि alpha beta gamma are the roots of this equation, वहां पे फिर थ्योरी ऑफ इक्वेशन यूज कर लेंगे। ये इक्वेशन आपको गिवन है, ठीक है। तो एक्स क्यूब, यहाँ पे देखो x cube plus a x square plus b x plus c, इसके रूट है अल्फा बीटा गामा। तो बताओ सम ऑफ रूट्स कितना आ जाएगा। इसमें मेथड होता है change not change change, okay. तो चेंज नॉट चेंज चेंज, अगर ये आपको नहीं आता है तो theory of equation, quadratic equation का वन शॉट देखो, उसमें टॉपिक का नाम है थ्योरी ऑफ इक्वेशन, पढ़ लेना जिनको नहीं आता है, जिनको आता है वो यहाँ से देख लो। सम ऑफ रूट्स का वैल्यू आएगा, है ना, चेंज नॉट चेंज चेंज, तो इसका वैल्यू माइनस ए आ जाएगा, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, इसका वैल्यू आ जाएगा प्लस बी, ठीक है, और alpha into beta into gamma, इसका वैल्यू आ जाएगा माइनस सी। तो ये तीनों वैल्यूज आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। डी को जीरो करना है, ये जो डी है उसको जीरो करना है, इक्वल टू जीरो आएगा, ये भी इक्वल टू जीरो आएगा, और वैल्यू पुट करो तो alpha plus beta plus gamma का वैल्यू कितना है, माइनस ए है, इसका वैल्यू माइनस ए, और इसको आप लिख दो actually alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर, ऐसे लिख दो। और अगर आपने alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर लिख दिया तो माइनस टू और एक ये माइनस वन, तो माइनस थ्री टाइम्स आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा ना, और सिग्मा अल्फा बीटा कर दो आप, ऐसे कर दो। तो ये समझ में आया, बेसिक आइडेंटिटी हमने यूज कर ली, क्योंकि इसमें माइनस टू अल्फा बीटा वो आएगा, माइनस टू आएगा ना, और एक माइनस वन ऑलरेडी है, तो माइनस थ्री चमक गया होगा। अब वैल्यू पुट कर दो तो माइनस ए, ये ए का स्क्वायर और इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू है बी, ठीक है, तो इधर आ गया b and this is equal to zero. अगर ये इक्वल टू जीरो है तो बस a square equal to three b आ गया, ठीक है, a square equal to three b आ गया, तो a square divided by b कितना है, थ्री इज द आंसर, ठीक है ना, चमक गया होगा, a square divided by b तो दैट इज थ्री। चमका तो बस डी जीरो करना था और कुछ नहीं है इसमें। कॉन्सेप्ट इतना ही है कि homogeneous equation non trivial solution, तो डी निकाल के ये डी निकाला है ना, अपने को डायरेक्टली ये पता था और जीरो कर दिया। बाकी हमने ये alpha plus beta plus gamma, sum of roots, ये product of roots taken two at a time, वो सब हमने निकाल दिया और वैल्यू पुट कर दिया, ठीक है, चमका होगा मेरे ख्याल से, <clears throat> ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन ट्राई करो। इसमें भी क्या है, इसमें भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो कॉन्सेप्ट बताओ, चलो फटाफट। यस, ए जीरो क्यों नहीं, ए जीरो क्यों नहीं, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ना आना चाहिए उसके लिए, बहुत ही स्पेशल टाइप का टैलेंट चाहिए। वो कह रहा है कि सर ये भी तो जीरो हो सकता है, ए इक्वल टू जीरो भी तो हो सकता है, इसी को जीरो क्यों किया, हो सकता है ये जीरो हो जाए, उसके लिए तो बहुत स्पेशल टैलेंट चाहिए। स्पेशल टैलेंट यहाँ पे चाहिए क्वेश्चन पढ़ने के लिए। इसको थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट कर देता हूँ। क्वेश्चन में लिखा है कि a comma b not equal to zero, ठीक है, तो नहीं होगा ये जीरो, उसी को जीरो होना पड़ेगा, ठीक है ना भाई। तो पढ़ लेना क्वेश्चन, बाकी आगे बढ़ते हैं, इस वाले क्वेश्चन पे आ जाओ। फाइन, ये कैसे करेंगे, ये लास्ट टॉपिक है? नहीं नहीं, ये लास्ट टॉपिक नहीं है, अभी तो दो तीन टॉपिक और बचे हैं, <laughs> ठीक है। अभी तो कैले हैमिल्टन थियरम पढ़ना है, कैले हैमिल्टन थियरम के ऊपर भी काफ़ी क्वेश्चन है jee main में।
वो भी एक सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो वो इसके बाद अभी पढ़ेंगे, ये पहले ख़त्म करो, फिर एक ब्रेक लेते हैं, फिर दो तीन टॉपिक अभी और कम से कम एक डेढ़ घंटा लगेगा इस टॉपिक के ख़त्म होने के बाद, ठीक है। तो ये बताओ कैसे करेंगे। नॉन ट्रिवियल और होमोजीनियस है ये तो, तो होमोजीनियस इक्वेशन है और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन है, तो क्या करेंगे? Homogeneous equation, non trivial solution, D zero कर दो, तो डी निकालो बस और जीरो कर दो। ये डी निकाला, डी का वैल्यू ये आएगा, आया सबका यही आ रहा है, तो बस आप डी निकालो, यहाँ से डी निकालोगे उसका वैल्यू ये आ रहा है। अब डी जीरो कब होगा सोचो, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? बस ऑप्शन ए आपको दिख गया। आप म्यू का वैल्यू सिक्स ले लो, ये सिक्स ले लोगे तो ये जीरो हो गया, और इसका वैल्यू आप कुछ भी लो, क्या फर्क पड़ता है। बाकी कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं है। देखो लैम्डा का वैल्यू टू थोड़ी ना लेंगे, माइनस टू लेंगे ना, तो ये गलत है। लैम्डा का वैल्यू थ्री, ये तो दूर दूर तक गलत है। और म्यू का वैल्यू सिक्स होना चाहिए, माइनस सिक्स नहीं होना चाहिए, तो ये भी गलत है। तो बस एक ही ऑप्शन है ढंग का, बाकी सारे बेकार ऑप्शन, <laughs> ठीक है ना, चमक गया होगा मतलब। तो डी जीरो कब होगा? म्यू इक्वल टू सिक्स लेने पे। चमक गया? यस और नो? चमक गया होगा, तो option A is the answer. और आगे बढ़ते हैं, ये वाला ट्राई करो, ये ट्वेंटी फोर्थ फेब 2021 का, इसको ट्राई करो। इसमें बहुत सारे ये गिवन है, which of the following statements are correct, तो पांच स्टेटमेंट गिवन है, उसके बेसिस पे आपको आंसर करना है। तो पहले तो आप D, D one, D two, D three सब निकाल दो। एक काम करता हूँ मैं आपको दे देता हूँ, तो ये डी का वैल्यू ऑलरेडी निकाल के रखा है, आप कैलकुलेशन बाद में कर लेना, अभी बस समझ लो, ये वैल्यूज तो आप कैलकुलेट कर ही लोगे। फाइन। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वन, टू और जेड वाला टर्म नहीं है, है ना, तो one minus two zero, one minus two zero, ठीक है, फिर one minus one K, one minus one K, और फिर इसमें एक्स वाला टर्म नहीं है, तो zero K four, zero K four, ठीक है, उसको फिर कैलकुलेट किया तो ये आएगा। फिर यहाँ पर रिप्लेस कर दो, रिप्लेस कर दो, रिप्लेस कर दो, तो ये, ये और ये आ जाएगा। अब आप देख लो कि कौन सा ऑप्शन सही है, मतलब कैलकुलेशन करके मैंने आपको दे दिया, ये आप एग्जाम में खुद कर लेना, बट अभी के लिए आप कॉन्सेप्चुअल आंसर बता दो कि कॉन्सेप्ट समझ में आएगी नहीं, बस मुझे ये चेक करना है, ठीक है। कैलकुलेशन तो आप कर ही लोगे। तो बताओ यूनिक सॉल्यूशन कब आएगा? Unique solution, unique solution, unique solution, तो इन तीन में से कोई एक स्टेटमेंट होगा जो सही होगा, तीन में से कौन सा करेक्ट है? यूनिक सॉल्यूशन तभी आता है जब d का value not equal to zero, d का value not equal to zero मतलब k का वैल्यू टू नहीं होना चाहिए और k का वैल्यू माइनस टू भी नहीं होना चाहिए, तो k का वैल्यू टू नहीं माइनस, तो बस ये स्टेटमेंट सही है, ये गलत है, ये गलत है, ठीक है, चमक गया। क्योंकि अगर आप k का वैल्यू टू ले लोगे तो d zero हो जाएगा ना, d zero हो जाएगा तो कहेगा यूनिक सॉल्यूशन। यस, तो यूनिक सॉल्यूशन मतलब फर्स्ट वाला, तो ये, ये, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, या तो ये आंसर ये वन एंड फोर या वन एंड फाइव, तो फोर फाइव को चेक कर लो, है ना। नो सॉल्यूशन कब आएगा? अच्छा ये एक बात बता दो, इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आएगा? इनफाइनाइट सॉल्यूशन तभी आता है जब सबका वैल्यू जीरो।
इन सबका वैल्यू अगर जीरो हो जाए तो सबका वैल्यू जीरो कब होगा, इधर इधर इधर, तो k का वैल्यू माइनस टू लेना पड़ेगा आपको। तो k का वैल्यू इक्वल टू माइनस टू लोगे तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। इनफाइनाइट सॉल्यूशन k not, ये तो गलत स्टेटमेंट है ना, अगर k इक्वल टू माइनस टू है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। ये बोल रहा है k not equal to, तो ये गलत है। अगर ये गलत है तो यही सही होगा, आप चेक कर लो, है ना। नो सॉल्यूशन कब आएगा, तो नो सॉल्यूशन आएगा जब k इक्वल टू टू। अगर आप k को टू ले लोगे तो ये जीरो आ जाएगा, d जीरो आ जाएगा, but d1 d2 d3 zero नहीं आएगा, ये नॉन जीरो आएगा। चमक गया ना, बस नो सॉल्यूशन के लिए ये सही है। One and four, one and four option C is the answer. ठीक है, तो इसका फाइनल आंसर क्या है, इसका फाइनल आंसर है ऑप्शन सी। चमका कि नहीं, यस और नो? चमक गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये ये वाला एक बार ट्राई करो। इनफाइनाइट सॉल्यूशन आपको ये न्यूमेरिकल करेक्ट में आया था और फेब वाले शिफ्ट का क्वेश्चन है, इसको ट्राई करना। अगेन मैं कैलकुलेशन वाला आपको दे देता हूँ, है ना। तो D, D one, D two, D three निकाला हमने, ये आ रहा है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आएगा बस ये बता दो, है ना। तो ये सब आपको एग्जाम में इधर रिप्लेस रिप्लेस रिप्लेस, ठीक है, तो ये आप कर, कर लोगे कैलकुलेट। और इनफाइनाइट सॉल्यूशन तभी आएगा जब k का वैल्यू आप कितना ले लोगे, 21, बस this is the answer. Okay, तो k का वैल्यू 21 ले लो, तभी आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन बनेगा, ठीक है ना, समझ गए। K का वैल्यू 21 ले लोगे तो इन सब का वैल्यू जीरो हो जाएगा, d, d1, d2, d3 सब जीरो। अगर सब कुछ जीरो है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ठीक है। इधर आ जाओ, ये वाला क्वेश्चन देख रहे हो कितने क्वेश्चन भर भर के क्वेश्चन। अभी तो यहाँ पर हमने कुछ क्वेश्चन लिए हैं, कुछ क्वेश्चन और भी है, ठीक है, तो बट काफी सारे क्वेश्चन है। ये भी 2021, इसको ट्राई करो। ये कैसे करेंगे, इसमें अलग अलग ऑप्शन है, unique solution, has a solution satisfying this, infinite solution, does not have any solution, मतलब नो सॉल्यूशन। तो बस आपको तीनों ऑप्शन गिवन है, unique solution, no solution, infinite solution, उन तीन में से कुछ तो आ रहा होगा, तो चेक कर लो, ठीक है। कैसे करेंगे तो अगेन बोले सब सब कुछ निकालना पड़ेगा। डी निकालोगे, D one, D two, D three, है ना, यहाँ पर रिप्लेस कर देना नाइन नाइन एट, तो ये नाइन नाइन एट, ठीक है, समझ गया होगा। तो बेसिकली क्या आएगा, डी का वैल्यू नॉन जीरो है, अगर डी का वैल्यू नॉट इक्वल टू जीरो है मतलब यूनिक सॉल्यूशन है इसका आंसर। तो बस ये सब आपको निकालने की जरूरत भी नहीं थी वैसे तो, केवल डी निकालो आप, आप, आप केवल डी निकालोगे, डी का वैल्यू आ गया नॉन जीरो, अगर डी का वैल्यू नॉन जीरो आ गया तो यूनिक सॉल्यूशन, खत्म बात। तो सब कुछ निकालने की जरूरत भी नहीं है वैसे तो, इसका आंसर सीधा ही आ जाएगा। बट अगर ऑप्शन सी को चेक करना है तो, तो ऑप्शन सी को चेक करना है तो आपको सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे सारे निकाल के दिखा रखे हैं। जैसे आपका सॉल्यूशन क्या आएगा, x होता है डी वन बाई डी, तो x का वैल्यू आ जाएगा दिस बाई दिस, तो जीरो आएगा। y का वैल्यू वाई होता है डी टू बाई डी, है ना, तो दिस बाई दिस तो वन आएगा, और जेड होता है डी थ्री बाई डी, तो इसका वैल्यू आएगा दिस अपॉन दिस, तो टू आएगा ना, ठीक है। तो ये आपका बेसिकली सॉल्यूशन आ गया। क्या सॉल्यूशन आ गया, जीरो वन टू, तो zero comma one comma two है ना, तो alpha beta gamma zero one two, तो जीरो वन टू करेगा क्या सेटिस्फाई? नहीं करेगा ना, तो ये ऑप्शन गलत है, ठीक है, समझ गए, दिस ऑप्शन इज रॉन्ग क्योंकि ट्वेल्व नहीं आएगा और नाइन आएगा एक्चुअली, ठीक है। तो वो वाला ऑप्शन भी आप चेक कर सकते हो इनफैक्ट कि हाँ वो फॉर श्योर वो गलत ही है, फाइन। वैसे तो आपका आंसर पहले ही आ गया D not equal to zero, तो unique solution is the answer. और आगे बढ़ते हैं, ये ट्राई करो, इसमें आपको बताना है नो सॉल्यूशन, ये आप एक बार खुद से करना ट्राई। ये कैसे करेंगे, आया कुछ क्लियर है? Okay done. अरे चैट में बातें मत करो यार इधर उधर की, तुम इस पे फोकस करो, इसका आंसर बताओ। नो सॉल्यूशन के लिए option A B C D, what is the answer? No solution. इसमें देखो अगर आप थोड़ा स्मार्टली करना चाहते हो तो केवल डी वन और डी डी और डी थ्री निकाल लो। क्यों? क्योंकि पहले तो आपने डी निकाला, ठीक है, डी का वैल्यू आ जाएगा वन माइनस थ्री है, है ना, डी तो आप निकाल ही लिया होगा मेरे ख्याल से काफी लोगों ने, तो वन माइनस थ्री आ गया। अब उसके बाद सीधा डी थ्री निकालो। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इस वाला, ये वाला जो कॉलम है उसमें एक वेरिएबल है ना, इसमें एक वेरिएबल है। अगर आप डी वन और डी टू निकालोगे तो डी वन में क्या होगा सोचो, डी वन में ऐसा होगा ना, डी वन जो है उसमें ऐसा होगा कि आप ये फाइव थ्री बी इधर आएगा और बाकी फिर वन माइनस वन वन और वन वन, तो इसमें ए भी आएगा और बी भी आएगा, दोनों आएंगे। अगर दोनों आएंगे तो फिर वो कंफ्यूजन क्रिएट होगा, दो दो वेरिएबल है, तो इसीलिए आप डी वन मत निकालो क्योंकि इसमें दो दो वेरिएबल आएंगे। आप केवल ये वाला जो कॉलम है इसी को रिप्लेस कर दो कांस्टेंट के साथ, तो एक ही वेरिएबल आएगा ना। ये आपका जो डी थ्री आएगा वो केवल बी के टर्म्स में आएगा, ये चमका कि नहीं? जो डी थ्री आएगा it will be purely in terms of B and this will be purely in terms of A. अब हम चाहते हैं नो सॉल्यूशन, तो नो सॉल्यूशन तभी आएगा जब डी जीरो और इनमें से कोई एक नॉन जीरो होना चाहिए, तो इस वाले को नॉन जीरो कर दो। ओके, तो डी का वैल्यू जीरो, तो ए का वैल्यू वन बाई थ्री और बी का वैल्यू, तो option D is the answer, है ना। ए का वैल्यू वन बाई थ्री तो डी जीरो हो जाएगा और ये नॉन जीरो होना चाहिए, not equal to seven by three, option D is the answer. समझ गया? तो बस आप चालाकी से थोड़ा कम अगर कैलकुलेशन करना है तो हमेशा वो डी थ्री निकाल लिया करो। फाइन, एक और ऐसा क्वेश्चन करते हैं, इसको ट्राई करो। ये कैसे करेंगे? ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई 2021, ठीक है, ये भी एक क्वेश्चन है। मतलब अगेन देख रहे हो काफी सारे क्वेश्चन, इसका एक क्वेश्चन गारंटीड है, आएगा ही आएगा। इतने सारे क्वेश्चन जब 2021 में तो 22 में कुछ ना कुछ तो आएगा ही। <laughs> ठीक है, तो इसको ट्राई करो एक बार, इसका फाइनल आंसर बताओ। डी निकालो और डी थ्री निकाल देना सीधा अगेन, क्योंकि इसमें भी आप देखोगे तो लास्ट वाला जो कॉलम है उसमें ए है। अच्छा ये इक्वल इक्वल दो बार क्यों है? इक्वल इक्वल इसमें कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, इसमें देख लेते हैं एक बार। वो प्लस होगा, इधर ए लिखा हुआ है ना, तो प्लस कर लो उसको, इसको करेक्ट कर लो आप, दिस इज प्लस, ठीक है, ये प्लस है। अब आप सॉल्व करो तो बेसिकली ये डी आएगा, ठीक है, और डी थ्री निकाल लो। तो बताओ आंसर क्या है? नो सॉल्यूशन बोला है। नो सॉल्यूशन के लिए डी का वैल्यू जीरो और इनमें से कोई एक, मतलब इसको आप नॉन जीरो कर दो, तो ए का वैल्यू थ्री और बी का value not equal to thirteen. Option A is the answer. समझ गया? ए का वैल्यू थ्री होना चाहिए और बी का वैल्यू जो है वो थर्टीन तो नहीं होना चाहिए, ताकि वो एटलीस्ट कोई एक नॉन जीरो आ जाए। अगर कोई एक नॉन जीरो आ गया तो फिर काम बन गया ना। तो इसीलिए आप ये डी थ्री निकाल, डी थ्री क्यों निकाला समझ में आया ना, क्योंकि वो थर्ड वाले कॉलम में ए है, तो जिस कॉलम में वेरिएबल होता है ना उसको रिप्लेस कर दो ताकि एक ही वेरिएबल आए। दूसरी कॉलम को रिप्लेस करोगे तो बी भी आएगा फिर ए भी आएगा, तो दो दो वेरिएबल में कौन काम करेगा? टफ कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन से बचने का उपाय ये है। <laughs> ठीक है, यस। और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन ट्राई करो। इसमें भी बोला है नो सॉल्यूशन, यहाँ पे भी नो सॉल्यूशन, ये नो सॉल्यूशन वाले भी काफी क्वेश्चन है। ये कैसे करेंगे? The value of lambda and mu such that the system of equation has no solution. तो ये ट्राई करना एक बार, फाइन। ये कैसे करेंगे? ये जेई मेगा रिवीजन कौन है भाई? अगर तुम्हें लगता है कि कहीं और से क्वेश्चन आते हैं तो तुम वहां जाके कर लो ना, फिर टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो, कर लो फिर जाके, बाद में मत रोना फिर। <laughs> ठीक है, हाँ ये बताओ कैसे करेंगे? अच्छा side, okay. The value of lambda and mu such that system of equation has no solution. तो निकाला, डी निकाला, ये निकाला कि नहीं? डी का वैल्यू निकालो, D one D two D three, उनमें से कोई एक निकाल लो, डी थ्री निकाल लो फिर से मेरे ख्याल से, क्योंकि लैम्डा जो है वो थर्ड कॉलम में है। तो दिखा दे क्या एक बार, रिवील करते हैं डी। अच्छा इसमें केवल डी का वैल्यू से भी आंसर आ जाएगा।
केवल डी निकालो आप, तो आपने डी तो निकाल लिया होगा, तो डी का वैल्यू इधर आ रहा है ऊपर, उधर वन वन वन, इधर थ्री फाइव फाइव, तो थ्री फाइव फाइव और one two lambda, one two lambda, तो ये आ रहा है। और नो सॉल्यूशन के लिए डी का वैल्यू तो जीरो होना ही चाहिए ना, तो इसको तो जीरो होना ही चाहिए, तो लैम्डा का वैल्यू तो टू होना ही चाहिए। तो लैम्डा इक्वल टू टू केवल एक ही ऑप्शन में है, तो इसके ऑप्शंस काफी बेकार है। इस वाले में एक्चुअली आपको डी थ्री भी निकालने की जरूरत नहीं है, ये D one D two D three कुछ निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसके ऑप्शन बेकार है। तो सिंस इसके ऑप्शन बेकार है तो हम तो फायदा उठाएंगे ना, बस आप केवल डी निकाल दो। और नॉन जीरो के लिए डी तो जीरो होना ही चाहिए minimum, that is the minimum condition. तो बस डी को जीरो कर दिया, आपका लैम्डा इक्वल टू टू आ गया। ठीक है, यस, समझ में आया। एक और क्वेश्चन करो, ये कैसे करेंगे? इसमें बोल रहा है infinitely many solution. Infinite solution की कंडीशन होती है कि D, D one, D two, D three सब जीरो, ठीक है, इन सब का वैल्यू जीरो आना चाहिए, तभी आपके इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे। यस, तो you need to find out the value of k for which the system of equation has infinite solution. Yes sir, break दे दो, अभी ब्रेक लेते हैं, अभी ये टॉपिक खत्म हो जाए बस। ओके, तो ये ट्वेंटियथ ऑफ जुलाई और शिफ्ट टू, ये ट्राई करो। ये सारे क्वेश्चन बन रहे हैं अभी, अभी मेरे ख्याल से क्रैमर्स रूल पढ़ लिया तो अब सारे हो जाने चाहिए और ये पक्का आएगा। ठीक है, तो ये कर लेना बस, कैलकु-, इसको राउंड टू में कर लेना अगर बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन लग रहा है तो, बट कर लेना, इसको छोड़ना मत। ठीक है, इसको छोड़ दिया तो फिर करेंगे क्या, ये तो हो ही जाना चाहिए फॉर श्योर। फाइन, इसका आंसर कुछ आया A B C D, yes और नो? इसका कुछ आंसर फटाफट बताओ। D, D one, D two, D three, तो करे रिवील करे। बी आ रहा है, किसी का सी आ रहा है, सब अलग अलग आ रहा है, बी या सी। ओके, देखते हैं, डी निकालो। डी का वैल्यू आपका I think seven K plus thirty five आ रहा होगा और इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो डी जीरो होना चाहिए, बस खत्म। Again D one, D two, D three निकालने की जरूरत थी नहीं, केवल डी निकाल लो आप। और डी का वैल्यू जीरो होना चाहिए ना, वो तभी आएगा जब के का वैल्यू माइनस फाइव। एक ही ऑप्शन है तो ऑप्शन चिन्ह दिए मतलब अगेन, बस ये आंसर है, option B is the answer. भाई इनफाइनाइट सॉल्यूशन तभी आएगा ना जब सबका वैल्यू जीरो, सबका वैल्यू जीरो तो इसको भी जीरो होना पड़ेगा, तो माइनस फाइव आ गया, बस एक ही ऑप्शन में है माइनस फाइव। ठीक है, चलो और आगे बढ़ते हैं। अब यहां से फिर हम कंटिन्यू करेंगे। अभी दो टॉपिक बचे हैं मेरे ख्याल से, एक तो ये है कि how to differentiate a determinant, और जो मेन अपना टॉपिक बचा है that is Cayley Hamilton theorem. ठीक है, तो वो ब्रेक के बाद करते हैं। अभी एक ब्रेक आप फिर से ले लो। After the break will do two main topics, एक ये how to differentiate determinant और एक हम करेंगे कैले हैमिल्टन थ्योरम। ठीक है, तो एक फटाफट एक ब्रेक ले लो, After that will continue this, ठीक है। चलो तो मिलते हैं ब्रेक के बाद फिर, ठीक है। दो टॉपिक है, दो या हाँ दो ही टॉपिक है बेसिकली, ये और केले हैमिल्टन थ्योरम, ओके। तो ये दोनों हम करेंगे after the break, fine, yes. चलो फिर मिलते हैं।
हेलो हेलो हेलो, आगे क्या सब लोग, है ना? एक बार फटाफट कंफर्म कर दो, यस लेट्स रिज्यूम बोल दो, है ना, चैट में, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। तो एक बार फटाफट कंफर्मेशन दे दो, उसके बाद लेट्स बिगिन। दो टॉपिक अपने बचे, how to differentiate a determinant, और उसके बाद एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is Cayley Hamilton theorem, ठीक है, तो उसको भी पढ़ेंगे। एक एक करके दोनों जो टॉपिक है उसको डिस्कस करते हैं। यस, प्रेजेंट, कौन कौन प्रेजेंट है, अपनी अटेंडेंस मार्क करो पहले फटाफट, है ना। आ, सब लोग आगे क्या स्टार्ट करें, रिज्यूम करें, लेट अस रिज्यूम फटाफट से। यस, तो पहला टॉपिक आप हेडिंग डाल लो, which is how to differentiate a determinant. इसके ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चंस बन जाते हैं, हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, बट कभी कभी मतलब अपने को चांस नहीं लेना है, कभी कभी क्वेश्चन आने के चांसेस भी है, ठीक है। तो मतलब अगर आ गया तो आपको आना चाहिए। <laughs> यस, तो डिटर्मिनेंट को डिफरेंशिएट कैसे करते हैं, तो मान लो फॉर एग्जांपल ये एक फंक्शन ऑफ एक्स है, उसके अंदर ये जो डिटर्मिनेंट है उसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स है वो सारे एक्स के फंक्शन है, ये भी एक्स का फंक्शन है, ये भी एक्स का फंक्शन, ये सारे फंक्शंस है। अब इसको डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, आपको निकालना है एफ डैश ऑफ एक्स, इसको डिफरेंशिएट करना है। तो देखो इसमें हमेशा आपका रूल जो होता है ना, आप ये ऐसे ध्यान रखो कि हमेशा एक एक करके डिफरेंशिएट करते हैं, वन बाय वन होता है इसमें हमेशा। इसमें हमेशा क्या होता है, डिटर्मिनेंट को जब भी आप डिफरेंशिएट करते हो तो वन बाय वन होता है हमेशा। मतलब फर्स्ट रो को करोगे, फिर सेकेंड रो को करोगे, फिर थर्ड रो को करोगे, एक एक करके करोगे, सब कुछ एक साथ नहीं कर दोगे, ठीक है। तो हमेशा मतलब बेसिकली रूल ये होता है कि आप एक एक करके डिफरेंशिएट करो। तो पहले हम केवल फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा, केवल आप फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट करो और बाकी सब सेम, ठीक है। इधर सेम रहेगा जी वन एक्स, फिर जी टू एक्स और जी थ्री एक्स, ये चमका, यहाँ पे सब कुछ सेम रहेगा और ये भी सेम रहेगा, H one X, H two X और एच थ्री एक्स, ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। केवल आप फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट करो, फिर केवल आप सेकेंड रो को डिफरेंशिएट करो, ये जो सेकेंड रो है उसको डिफरेंशिएट कर दो, यहाँ पे आ जाएगा जी वन डैश एक्स, ठीक है, उसके बाद जी टू डैश एक्स, फिर जी थ्री डैश एक्स और बाकी सब सेम, ठीक है। तो इधर सेम रहेगा, मतलब एफ वन आएगा, एफ टू आएगा, एफ थ्री आएगा। तो ये चमका कि नहीं, कितने लोगों को चमक गया? इधर भी सेम रहेगा, एच वन फिर एच टू और एच थ्री, ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। तो ये आ गया। और अब आप यहाँ पे डिफरेंशिएट कर दो लास्ट वाले रो को, लास्ट वाला जो रो है एच वन डैश, ठीक है, उसके बाद एच टू डैश और एच थ्री का डैश, बाकी सब सेम, ठीक है। तो यहाँ पे बाकी आपका सेम रहेगा, F one F two F three. तो एक एक करके करते हैं, मतलब बेसिकली ये बेसिक आइडिया है। जब भी आपको डिफरेंशिएट करना है तो एक एक करके करो, और इसको कॉलम वाइज भी कर सकते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हो कि पहले फर्स्ट कॉलम को कर लो, फिर सेकंड कॉलम को कर लो, फिर थर्ड कॉलम, तो कॉलम वाइज भी आप कर सकते हो, रो वाइज भी कर सकते हैं, कॉलम वाइज भी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हमने रो वाइज किया है, फर्स्ट रो को कर दिया, फिर सेकेंड रो को कर दिया, फिर थर्ड रो को कर दिया। तो रो वाइज भी कर सकते हो, कॉलम वाइज भी कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट एक एक करके करोगे, है ना। First row, second row, third row, या फिर first column, second column, third column, इस तरह से आप किसी भी डिटर्मिनेंट को डिफरेंशिएट कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे एक एग्जांपल करते हैं, इस वाले क्वेश्चन को बताओ ये कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक बेसिकली एक फाई ऑफ एक्स एक फंक्शन गिवन है, अपने को ये प्रूव करना है, we need to prove that this phi of x is a constant polynomial, है ना। ये कांस्टेंट पॉलिनोमियल आना चाहिए, अपने को ये प्रूव करना है कि फाई ऑफ एक्स जो है ना वो एक कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, मतलब basically phi of x will be equal to some constant, तो उसका डिफरेंशिएशन जीरो होना चाहिए, मतलब इन शॉर्ट। तो आप ये प्रूव कर दो, है ना, समझ गए ना। आपको ये प्रूव करना है कि ये जो फाई ऑफ एक्स है वो कोई ना कोई एक कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, मतलब this is equal to some k, तो इसका जो डिफरेंशिएशन आएगा वो क्या आएगा, वो जीरो आएगा ना। तो बस आपको ये प्रूव करना है, आपको सिंपल ये प्रूव करना है कि इसका जो डिफरेंशिएशन आएगा वो जीरो आएगा। अगर डिफरेंशिएशन जीरो आएगा तो फिर वो फाई ऑफ एक्स जो भी होगा वो कांस्टेंट ही होगा। और इसमें क्वेश्चन में आपको ये भी गिवन है कि ये जो एफ एक्स, एच एक्स और जी एक्स है ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स है, मतलब इसका डिग्री टू है, ठीक है। ये जितने भी है वो सब डिग्री टू वाले हैं, क्वाड्रेटिक है वो, ठीक है। तो ये आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में स्पेसिफाइड है। अब इसको डिफरेंशिएट करो, चलो तो फाई डैश निकालेंगे, ठीक है। फाई डैश निकालेंगे तो सबसे पहले इसको डिफरेंशिएट करो, रो वन को डिफरेंशिएट कर दोगे तो यहाँ पे शॉर्ट में लिख देते हैं f dash g dash h dash, और नीचे वाला सब कुछ सेम ही रहेगा, ठीक है। तो second row will be same, third row will be same, तो ये आपका सेम ही रहेगा, ये चमक गया होगा। अब सिमिलरली आप क्या करो, सेकेंड रो को डिफरेंशिएट करो, इसको डिफरेंशिएट करो, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो f double dash, g double dash और एच डबल डैश, यहाँ पे सब कुछ सेम रहेगा, एफ जी एच, और यहाँ पे भी सेम रहेगा, f double dash, g double dash और एच डबल डैश, ठीक है। तो ये आ गया। अब आप थर्ड वाला जो रो है उसको डिफरेंशिएट करो, इसको डिफरेंशिएट करो, तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो एफ ट्रिपल डैश आ जाएगा, है ना, एफ के बाद जी और जी के बाद एच, तो ये आ गया अल्टीमेटली आपके पास। और फर्स्ट और सेकंड जो भी है वो सेम रहेगा, तो यहाँ पे एफ जी एच और यहाँ पे आ जाएगा एफ डैश। तो ये समझ में आया कि नहीं, यहाँ तक क्लियर है?
अगर यहां तक क्लियर है, देखो ये ये चमका ना, फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट किया, फिर सेकेंड रो को डिफरेंशिएट किया, फिर थर्ड रो को डिफरेंशिएट किया। अब इसका वैल्यू कितना है, इसमें तो दो रो सेम है, अगर दो रो सेम है तो इसका वैल्यू तो जीरो है ना, this particular determinant is zero, क्योंकि दो रो सेम है, इसमें भी दो रो जो है वो सेम है, तो इसका वैल्यू भी जीरो। और इसका वैल्यू कितना आएगा, यहां पे अगर आप देखोगे तो एफ, जी और एच, आपको क्वेश्चन में बोला है कि ये तीनों ही ये तीनों ही क्वाड्रेटिक है। जैसे मान लो एफ एक्स को आप ऐसे मान लो ये क्वाड्रेटिक है, अगर आप क्वाड्रेटिक को तीन बार डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, एक बार डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा, एक बार और डिफरेंशिएट करोगे एफ डबल डैश, तो एफ डबल डैश का वैल्यू कितना आएगा, वो कांस्टेंट आएगा, और एक बार और डिफरेंशिएट करोगे तो, तो वो जीरो ही आएगा ना। तो अगर आप किसी भी एक क्वाड्रेटिक को तीन बार डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। मतलब इसका वैल्यू जीरो है, इसका वैल्यू भी जीरो है और इसका वैल्यू भी जीरो है, तो जीरो जीरो जीरो, तो इसका वैल्यू भी जीरो ही आएगा ना। मतलब एक पूरा रो ऐसा है जिसमें सब कुछ जीरो है, then the value of determinant will also be zero. तो ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये दोनों जीरो इसलिए है क्योंकि इसमें दो रो सेम है, और वो लास्ट वाला जीरो इसलिए क्योंकि उसमें एक पूरा रो जीरो है, जीरो जीरो जीरो, अल्टीमेटली उसका वैल्यू भी जीरो ही आएगा। तो आ गया ना phi dash equal to zero आ गया। अगर ये इक्वल टू जीरो आ गया तो जो फाई ऑफ एक्स होगा वो कुछ ना कुछ कॉन्स्टेंट होगा, चमक गया होगा। तो ये हेंस प्रूवर्ड, चमका, सिंपल। यस, तो इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे। डिफरेंशिएट कैसे करते हैं बस वो आपको आना चाहिए और इसमें कोई खास बात नहीं है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे जैसे एफ डैश निकालना है, इसको ट्राई करो, चलो ये कैसे करेंगे, तो इसमें अगेन आपको एक एक करके डिफरेंशिएट करना है। एफ डैश ऑफ एक्स, तो सबसे पहले आप फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट कर दो, इसको डिफरेंशिएट करो, इसको एक्स का डिफरेंशिएशन वन, ये तो कांस्टेंट है तो जीरो, ये भी कांस्टेंट है तो जीरो, और बाकी सब कुछ सेम आएगा। तो ए बी, यहाँ पे ए सी, यहाँ पे x plus b square B C और बी सी और एक्स प्लस सी स्क्वायर, तो ये आ जाएगा। सिमिलरली अब सेकेंड रो को डिफरेंशिएट करो, तो सेकेंड रो को डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा, बाकी सब कुछ सेम होगा, ठीक है। तो x प्लस ए स्क्वायर, फिर ए बी और ए सी, ठीक है, ये आ गया। इधर भी आपके पास है ए सी बी सी और एक्स प्लस सी स्क्वायर, और लास्ट में आप क्या करो कि ये जो लास्ट वाला है उसको डिफरेंशिएट कर दो, लास्ट वाले को डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। ये क्लियर है क्या, x plus a square A B और ए सी, और यहाँ पे क्या आ जाएगा A B x plus b square, और इधर आपका आ जाएगा बी सी। तो ये क्लियर है क्या, है ना। फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट करो, सेकंड रो को डिफरेंशिएट करो, थर्ड रो को डिफरेंशिएट करो, और अब इन सबको ओपन कर देना। तो इसको ओपन करेंगे तो क्या आएगा, इसके रिस्पेक्ट में ओपन करोगे तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ना, तो एक्चुअली ये कितना आएगा बताना, ये आ जाएगा एक्स का स्क्वायर और मिडिल टर्म क्या आएगा, ये बी स्क्वायर एक्स और सी स्क्वायर एक्स ना, तो b square plus c square into x ये आएगा, और फिर बी स्क्वायर सी स्क्वायर और इधर भी बी स्क्वायर सी स्क्वायर, तो वो तो कैंसिल हो जाएगा। ये चमका ना b square into c square और minus b square into c square, तो वो तो कैंसिल, तो बस इतना ही आएगा, ठीक है। सिमिलरली अगला वाला, ये वाला, यहाँ पे भी आप इसको कैंसिल, इसको ओपन कर लो इसके रिस्पेक्ट में और इसको ओपन कर लेना इसके रिस्पेक्ट में, तो सब कुछ ओपन कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो इसका वैल्यू भी कितना आएगा, इसका वैल्यू आएगा एक्स स्क्वायर और एक्स का कोएफिशिएंट आ जाएगा कितना, एक्स इंटू ए स्क्वायर और एक्स इंटू सी स्क्वायर, तो a square plus c square into x ये आएगा, और a square c square a square c square वो तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली इसको ओपन कर दो, इसको ओपन करेंगे तो अगेन एक्स स्क्वायर और a square plus b square into x, तो ये आ गया। तो अल्टीमेटली एक्स स्क्वायर आएगा तीन बार और एक्स का कोएफिशिएंट कितना आ जाएगा, एक्स में सब कुछ दो दो बार आ जाएगा, तो आप कर दो टू टाइम्स, है ना, two times a square plus b square plus c square into x, तो this is your final answer. ये चमका एफ डैश ऑफ एक्स, ये आएगा आपका। ये कितने लोग आ रहे हैं, अरे सिंपल ना, मतलब बेसिकली आपको डिफरेंशिएट करना और कुछ नहीं। इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे। अब इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे बनते हैं, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरह के बन सकते हैं। इनफैक्ट इस तरह के पैराग्राफ भी आपको मिल जाएंगे जो कि पुराने जेई में आते थे, आजकल थोड़ा ये पॉपुलर नहीं है, बट पुराने जेई में इस तरह के पैराग्राफ भी आए। जैसे आपको दे देंगे कि भाई ये this equation is equal to this determinant, है ना, तो यहाँ पे एक पॉलिनोमियल है और ये डिटर्मिनेंट को ओपन करोगे तो मतलब ऐसा कुछ आ रहा होगा, ये डिटर्मिनेंट को ओपन करोगे तो डिग्री फोर की इक्वेशन कुछ आ रही होगी। तो अब यहाँ पे आपको A B C D E का वैल्यू पूछ सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करेंगे, अगर मान लो ई का वैल्यू पूछा है यहाँ पे जैसे, है ना, तो अगर ई का वैल्यू पूछा है तो तो कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप बस x equal to zero put कर दो बोथ साइड्स, है ना, दोनों तरफ x equal to zero put कर दो, सीधा ई का वैल्यू आ जाएगा। तो x equal to zero put करोगे तो ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ई आएगा डायरेक्टली। और x का वैल्यू जीरो पुट कर दो तो ये जीरो माइनस वन, इधर वन, x का वैल्यू जीरो पुट कर दो मतलब डायरेक्टली e का वैल्यू आ गया, ठीक है। ये वन, ये माइनस वन, ये जीरो, ये वन, ये माइनस वन और यहाँ पे भी जीरो, ठीक है। तो ये आ रहा है। अब इसको ओपन कर लो, ओपन करेंगे तो ये वन, ठीक है, ओपन करके बताना अल्टीमेटली कितना आ रहा है, ये आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, और प्लस वन के साथ, प्लस वन के साथ वन आया तो अल्टीमेटली जीरो आ रहा है ये तो, ठीक है। Ultimately we are getting option A, option A आ रहा है क्या, x equal to zero put कर दो, आपका ई का वैल्यू तो आ जाएगा, सिंपल एज दैट, ठीक है। ये तो आपको चमक गया। अब अगर मान लो d का वैल्यू पूछा है तो they are asking you the coefficient of x, इसका वैल्यू, तो एक बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा और फिर x को जीरो पुट करोगे। तो पहले एक बार डिफरेंशिएट कर दो, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो फोर ए एक्स क्यूब ठीक है, इसका डिफरेंशिएशन आ जाएगा थ्री बी एक्स स्क्वायर, इसका डिफरेंशिएशन टू सी एक्स, इसका डिफरेंशिएशन डी, और ई का डिफरेंशिएशन जीरो, ठीक है, क्योंकि वो तो कांस्टेंट है। और इसको कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे एक एक करके ना, पहले फर्स्ट रो को डिफरेंशिएट करोगे, है ना, इसका डिफरेंशिएशन और इसका डिफरेंशिएशन, फिर सेकंड वाले रो को डिफरेंशिएट करोगे, यहाँ पे सेकंड वाले को डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, वन आएगा, फिर टू एक्स माइनस वन आएगा और इधर वन आएगा, ठीक है। फिर थर्ड वाले को डिफरेंशिएट करोगे तो थर्ड वाले को डिफरेंशिएट करोगे तो वन, वन और थ्री, तो ये आ रहा है, ठीक है, और बाकी सब कुछ सेम होगा, तो बाकी आप सेम टू सेम लिख दो और फिर आप एक्स का वैल्यू जीरो पुट कर दो, put x equal to zero, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे एक्स का वैल्यू जीरो पुट कर दो तो डी का वैल्यू आ जाएगा, तो ये जीरो हो जाएगा ना, ये सब, ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, डी आएगा डायरेक्टली। तो कर लोगे क्या कैलकुलेशन, कितने लोग कैलकुलेशन कर लेंगे? यस, एक्स का वैल्यू जीरो पुट करते ही ये जो तीनों डिटर्मिनेंट है तीनों का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा, इसका वैल्यू निकालो, इसका निकालो, इसका निकालो और फिर ऐड कर दो, ultimately you will get the answer. Yes और नो? चमका कि नहीं? ये मेरे ख्याल से चमक गया होगा। यस, स्क्यू सिमेट्रिक, अरे स्क्यू सिमेट्रिक कैसे हो सकता है? स्क्यू सिमेट्रिक में डायगोनल एलिमेंट जीरो होता है, <laughs> ठीक है, तो बात वहीं पे खत्म हो गई, उससे आगे हम बढ़ेंगे नहीं। स्क्यू सिमेट्रिक में डायगोनल एलिमेंट्स जीरो होते हैं, ठीक है, बात खत्म, आगे बढ़े। <laughs> ठीक है, तो मतलब धोखे में मत रहना। यस, स्क्यू सिमेट्रिक नहीं है, कौन बोल रहा था ये? फाइन, चमक गया होगा, तो निकाल लोगे ना कैलकुलेशन करके, जो भी डी का वैल्यू आएगा, तो हम कैलकुलेशन में नहीं पढ़ रहे, समझ में आया बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर सी का वैल्यू पूछा है तो, तो एक बार और डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, मतलब टोटल दो बार डिफरेंशिएट करके फिर जीरो पुट करो, तो इसीलिए वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, इसीलिए जनरली मतलब सी का वैल्यू नहीं पूछते, क्योंकि आपको दो बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। और जब भी आप डिफरेंशिएट करते हो तो एक का तीन होता है, मतलब एक डिटर्मिनेंट के तीन डिटर्मिनेंट होते हैं। एक बार और डिफरेंशिएट करोगे तो फिर से एक के तीन होंगे, इसके तीन, इसके तीन, इसके तीन, टोटल नौ हो जाएंगे। <laughs> ठीक है, तो वो काफी लेंदी हो जाएगा, तो इसीलिए सी का वैल्यू जनरली नहीं पूछते, either they will ask E, जिसमें आप सीधा ही पुट कर दो जीरो, या तो एक बार एटलीस्ट डिफरेंशिएट करवा लेंगे और फिर बोलेंगे कि जीरो पुट करो, मतलब ई या डी में से कोई ना कोई आने के चांसेस है, क्योंकि जब भी आप डिफरेंशिएट करोगे तो एक का तीन है, एक का तीन ऑफर है। <laughs> ठीक है, एक का तीन ऑफर है। लास्ट वाला, अच्छा लास्ट वाला स्क्यू सिमेट्रिक है, लास्ट वाला मतलब, अच्छा ओ ये वाला स्क्यू सिमेट्रिक, हाँ ये है, ये बात सही है, हाँ इसमें आप, हाँ ये बात सही है, दिस इज करेक्ट, ये स्क्यू सिमेट्रिक है, ये बात तुम्हारी सही है, इसका वैल्यू जीरो ही आएगा, ठीक है। अच्छा ये कह रहे थे क्या, फिर ठीक है, ओके दिस इज करेक्ट, सही है, मतलब एनवीएंस काफी मचा रहे हैं, <laughs> पहले ही देख रहे हैं स्क्यू सिमेट्रिक। ओके, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं केले हैमिल्टन थ्योरम, है ना। केले हैमिल्टन थ्योरम भी अगेन काफी आसान है, इसके क्वेश्चन भी काफी सारे आते हैं, स्पेशली jee main में, है ना। jee advanced में भी आते हैं बट थोड़े कम आते हैं, yes, but specially JEE main के लिए ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली अभी काफी सारे, मतलब ये ट्रेंडिंग टॉपिक है आजकल के हिसाब से देखोगे तो। यस, तो पहले तो समझ लो कि भाई ये केले हैमिल्टन थ्योरम क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होती है, कैसे निकालते हैं, वो सारी चीजें हम पहले देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात, अगर कोई भी आपको मैट्रिक्स गिवन है, मान लो आपको मैट्रिक्स ए गिवन है, कोई भी एक मैट्रिक्स आपको गिवन है, तो आप क्या करोगे, ए माइनस लैम्डा आई, इसका डिटर्मिनेंट कर दोगे जीरो, इसका डिटर्मिनेंट जीरो कर दो। तो इसका डिटर्मिनेंट आप जैसे ही जीरो करोगे ना, ये ए माइनस लैम्डा आई उसको जीरो कर दो, तो यहां पे आपके पास लैम्डा में एक इक्वेशन आ जाएगी, है ना, लैम्डा में एक इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है, एक इक्वेशन आ जाएगी, लैम्डा में एक इक्वेशन आ जाएगी। वो जो इक्वेशन होती है उसी को हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। लैम्डा में एक इक्वेशन आ जाएगी, सिंपल, है ना। अगर आप ए माइनस लैम्डा आई निकालो, उसका डिटर्मिनेंट जीरो कर दो, डिटर्मिनेंट जीरो कर दोगे तो एक इक्वेशन आ जाएगी लैम्डा में, उसी को बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। अब केले हैमिल्टन थ्योरम क्या कहता है, तो केले हैमिल्टन थ्योरम ये कहता है कि every matrix, every square matrix will satisfy its own characteristic equation. तो जो भी आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन होती है उसमें मैट्रिक्स खुद हमेशा सेटिस्फाई करेगा। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, let's take a small example. जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने आपको एक मैट्रिक्स दे दिया और वो मैट्रिक्स है ऐसा वन वन, और इधर आप ले लो टू और इधर आप ले लो जीरो, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स मैंने आपको दे दिया। अगर ये मैट्रिक्स दे दिया तो सबसे पहले आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालो। तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन कैसे निकालते हैं, ए माइनस लैम्डा आई निकालो, तो ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट निकालो बेसिकली और उसको जीरो कर दो। तो ए माइनस लैम्डा आई क्या हो जाएगा बताओ, ए माइनस लैम्डा आई, ठीक है। तो बेसिकली ये जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं ना, उसमें से माइनस लैम्डा कर दिया करो, उसका भी शॉर्टकट है ना। तो जो भी आपके डायगोनल एलिमेंट्स है उसमें से आप कर दो माइनस लैम्डा माइनस लैम्डा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है। इसको आप जीरो कर दो, ये आपने ये बेसिकली है A minus lambda I, okay, उसको आप जीरो कर दो। उसको जैसे ही जीरो करेंगे तो यहां पे कितना आ जाएगा बताओ, दिस एंड दिस, अल्टीमेटली आपके पास आ जाएगा वन माइनस लैम्डा का whole square equal to zero. मतलब बेसिकली ये आ गया one minus two lambda plus lambda square equal to zero. और ये जो है ना, इसी को हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। तो ये आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ गई, ठीक है, this is your characteristic equation. अब केले हैमिल्टन थ्योरम क्या कहते हैं, ये जो केले हैमिल्टन थ्योरम है, शॉर्ट में आप लिख दो सी एच, ओके। तो सी एच थ्योरम।
ये जो सी एच थियरम है वो ये कहता है कि जो भी मैट्रिक्स होगा ना, जो ओरिजिनल मैट्रिक्स है वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में हमेशा सेटिस्फाई करेगा। जो भी मैट्रिक्स है वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में ऑलवेज इट विल सेटिस्फाई। दुनिया का कोई भी मैट्रिक्स ले आओ, वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में हमेशा सेटिस्फाई करेगा। मतलब आप लैम्डा का वैल्यू ए पुट कर सकते हो, है ना। तो ये लैम्डा स्क्वायर, ये लैम्डा स्क्वायर बन जाएगा ए स्क्वायर, फिर माइनस टू लैम्डा तो माइनस टू ए, और जो भी कांस्टेंट टर्म होता है उसको हम रिप्लेस कर देते हैं आई के साथ, क्योंकि अल्टीमेटली ये सारे मैट्रिसेस है ना, मैट्रिक्स में हम कांस्टेंट को ऐड नहीं कर सकते, तो इसीलिए हम जो भी ये कांस्टेंट होता है उसको आई से रिप्लेस कर देते तो, तो ये आपका आ गया, ठीक है। तो यही है हमारा कैले हैमिल्टन थ्योरम, समझ गए। अब कैले हैमिल्टन थ्योरम आपको क्लियर है क्या? मतलब सिंपल आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालो और दुनिया का जो भी मैट्रिक्स है वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में सेटिस्फाई करेगा। तो सेटिस्फाई करा दो, कैले हैमिल्टन लगा दिया आपने, खत्म। ये कैले हैमिल्टन लगा के ये आ गया। अब इसका यूज क्या है, हम क्यों लगाए कैले हैमिल्टन फालतू में, है ना, तो क्यों लगाएंगे, तो इसको हम क्यों लगाते हैं उसका आंसर समझना काफी जरूरी है कि भाई हम क्यों यूज करें, कब यूज करें, है ना। अपने को चमकना तो चाहिए ना कि ये क्वेश्चन कैले हैमिल्टन का है। तो वो तभी लगाते हैं जब ए की बड़ी बड़ी पावर या तो आपसे पूछी है या फिर ए इनवर्स पूछा है, ठीक है। तो बेसिकली कैले हैमिल्टन भाई साहब ने यही बोला कि अगर आपको ए की बड़ी बड़ी पावर्स निकालनी है तो उसके लिए हमारा थ्योरम यूज कर लो, या फिर अगर आपको ए इनवर्स निकालना है तो भी आप हमारा थ्योरम यूज कर लो। कैसे निकालेंगे ए इनवर्स? तो अगर आपको ए इनवर्स निकालना है तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक, ये जो बेसिकली इक्वेशन आ गई है उसको आप ए इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो देखो ऐसा बन जाएगा ना। यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, A into A, A square minus two A और प्लस आई, ये लिखा हुआ है, this is equal to zero. तो आप पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दो ए इनवर्स के साथ, तो यहाँ पे आ जाएगा ए इनवर्स, इधर भी आ जाएगा ए इनवर्स, इधर भी आ जाएगा ए इनवर्स और इधर भी आ जाएगा ए इनवर्स। तो ये ए इंटू ए इनवर्स क्या बन गया, ये तो आई बन गया। तो अगले स्टेप में ये आ जाएगा ए, यहाँ पे ए इंटू ए इनवर्स, तो फिर से ये आई बन गया, और यहाँ पे आ जाएगा A inverse, this is equal to zero. तो यहाँ से ए इनवर्स का वैल्यू आ गया ना तुम्हारे पास, ए इनवर्स का वैल्यू इन दोनों को उधर शिफ्ट कर दो तो टू आई माइनस ए आ गया बस, तो दिस इज ए इनवर्स. तो अगर आपको ए इनवर्स निकालना है तो वैसे तो जो मेथड था वो काफी लेंदी होता है ना, adjoint of A divided by determinant of A, अगर वो यूज नहीं करना तो आप ऐसे भी ए इनवर्स निकाल सकते हो। और यहाँ पे स्पेशलिटी यही है कि जो भी आपका ए इनवर्स आएगा वो एक इक्वेशन के फॉर्म में आएगा, it will be in terms of A and I, एक लीनियर इक्वेशन जैसा आपको कुछ दिख रहा है, कभी क्वाड्रेटिक भी आ सकता है, बट कुछ ना कुछ ए और आई का फंक्शन होगा वो हमेशा। तो you can find out A inverse. A की बड़ी बड़ी पावर्स भी आप निकाल सकते हो, वो कैसे? तो वो ऐसे ना, यहां से आपको ए स्क्वायर दिख रहा है, यहां से आपको ए स्क्वायर का वैल्यू कितना दिख रहा है, इन दोनों को उधर शिफ्ट करो तो ये टू ए माइनस आई। अगर आपसे कोई पूछेगा ए क्यूब निकालो तो ए क्यूब निकालने के लिए ए इंटू ए स्क्वायर होता है और ए स्क्वायर का वैल्यू पुट कर देना आप, ये टू ए माइनस आई, ये चमका ना, तो यहां से ये बन जाएगा two A square minus A, ऐसा बन जाएगा। और ए स्क्वायर का वैल्यू वापस पुट कर दो आप यहां से, ये चमका कि नहीं, तो ए स्क्वायर का वैल्यू आप वापस पुट कर सकते हो टू ए माइनस आई, तो बेसिकली ए क्यूब आपका आ जाएगा। ए क्यूब आ गया तो ए की पावर फोर भी निकाल सकते हो, ए की पावर फाइव भी निकाल सकते हो, ए की पावर सिक्स भी निकाल सकते हो, सारी वैल्यूज आप आराम से निकाल सकते हो। ये चमका कि नहीं, ठीक है। तो अभी एग्जांपल्स करते हैं। तो बेसिक आइडिया यही है कि आप इसका डिटर्मिनेंट जीरो कर दो, एक इक्वेशन आएगी, उसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। जो भी दुनिया का मैट्रिक्स होगा वो उसमें सेटिस्फाई करेगा। सेटिस्फाई कराने के बाद आप ए की बड़ी पावर निकाल सकते हो या ए इनवर्स निकाल सकते हो, दैट्स इट। केले हैमिल्टन खत्म, इतना ही होता है, ठीक है। आगे बढ़े, क्वेश्चंस करते हैं। जैसे इसमें ए की पावर फोर पूछा है, ए इनवर्स पूछा है बाय यूजिंग केले हैमिल्टन थ्योरम, तो एक बार करते हैं। इसमें मेथड मैंने आपको क्या सिखाया था, मेथड यही होता है कि जो भी ये डायगोनल एलिमेंट्स है उसमें से माइनस लैम्डा कर दो, तो ये आपका ए माइनस लैम्डा आ गया, बाकी सब सेम, ठीक है। ये आ जाएगा जीरो जीरो, इसको आप कर दो इक्वल टू जीरो। अब इसको ओपन करो, इसको ओपन करेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर लो क्योंकि यहाँ पे दो जीरो है, ठीक है। सिंस यहाँ पे दो जीरो है तो आप इसके रिस्पेक्ट में ओपन कर लो, तो यहाँ पे आपके पास है वन माइनस लैम्डा और क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one minus lambda into minus one minus lambda, ठीक है, दिस इंटू दिस और माइनस फोर, ठीक है, माइनस फोर, ये आ गया, this is equal to zero. अब इसको सिंप्लीफाई करना, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस वन, ठीक है, अल्टीमेटली यहाँ पे कितना आएगा बताना फटाफट एक बार। इसको सॉल्व करोगे तो minus one minus lambda plus lambda और plus lambda square minus four, तो ये आ रहा है, तो ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है, this is equal to zero, और यहां से आ जाएगा वन माइनस लैम्डा और ये आपका बन गया लैम्डा स्क्वायर माइनस फाइव। अब इसको मल्टीप्लाई करना, इसको फर्दर आप मल्टीप्लाई करोगे तो वन माइनस लैम्डा और लैम्डा स्क्वायर माइनस फाइव, इसको फर्दर मल्टीप्लाई करना, मतलब एक क्यूबिक इक्वेशन आ रही है और वो क्या आ रही है, lambda square minus five minus lambda cube और plus five lambda equal to zero, ये आ रहा है, ठीक है। मतलब basically lambda cube minus lambda square minus five lambda plus five, ये आ रही है क्या, ये आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ गई। और अगर कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ गई तो जो भी अपना ओरिजिनल मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स को आप बोल दो ए, तो जो भी आपका ओरिजिनल मैट्रिक्स है वो इसमें सेटिस्फाई करेगा। तो A cube minus A square minus five A plus five I, ये ध्यान रखना, इक्वल टू जीरो। तो बस ये आ गया, बस यहां से आप ए क्यूब निकाल सकते हो, है ना, ए क्यूब, ए क्यूब निकाल सकते हैं, तो वो आ जाएगा A square plus five A minus five I, ये आ जाएगा ए क्यूब। और आपसे क्वेश्चन में पूछा है ए रेस टू फोर, तो ए रेस टू फोर जो भी बड़ी बड़ी पावर्स होती है वो आप निकाल सकते हो। तो ए रेस टू फोर कैसे निकालेंगे, ये ऐसे निकालेंगे ए इंटू ए क्यूब, ए क्यूब का वैल्यू आपके पास ऑलरेडी है तो सब्सटीट्यूट कर दो a square plus five a minus five i, ठीक है ना, ये आ गया। अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो a cube plus five a square minus five a, ठीक है, ये आ गया। फिर से ए क्यूब का वैल्यू पुट कर दो, तो फिर से ए क्यूब का वैल्यू है a square plus five a minus five i, ठीक है, ये plus five a square minus five a, तो ये और ये कैंसिल हो गया। अल्टीमेटली आपके पास आ रहा है six a square minus five i, तो बस ये आ गया ए रेस टू फोर आ गया, simple as that. A raise to four का वैल्यू आ गया और that is a function of a and i, a और आई का फंक्शन है, चमक गया ना। तो ए की पावर फोर तो आप इस तरह से निकाल सकते हो, और अगर ए इनवर्स निकालना है तो, अगर ए इनवर्स निकालना है तो वो भी निकाल सकते हैं, इसी इक्वेशन को यूज कर लो। देखो यहाँ पे इक्वेशन हमारे पास है ए क्यूब, ठीक है, minus a square minus five a और प्लस फाइव आई। अब इस पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देना ए इनवर्स के साथ, इस पूरी इक्वेशन को आप मल्टीप्लाई कर दो विथ ए इनवर्स। अब इसका फायदा क्या होगा, इसका फायदा ये होगा कि जब यहां पे मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा ए स्क्वायर, क्योंकि ए इंटू ए इनवर्स वो तो आई बन जाएगा ना, तो एक ए और एक ए इनवर्स मिलके आई बना लेगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो माइनस ए आ जाएगा, क्योंकि अगेन एक ए और एक ए इनवर्स, ओके, तो वो आई बन जाएगा। यहाँ पे ए इंटू ए इनवर्स तो दैट विल बी आई, और यहाँ पे आ जाएगा five times A inverse equal to null matrix ये। तो बस यहाँ से ए इनवर्स आ गया आपका, कितना आएगा ए इनवर्स, तो ए इनवर्स के लिए इन सबको उधर भेज दो, उधर भेज देंगे तो माइनस ए स्क्वायर, ठीक है, plus a plus five i और डिवाइडेड बाई फाइव, तो बस this is your A inverse. ये चमक गया, तो ए इनवर्स भी आप निकाल सकते हो आराम से, यस और नो। ये कितने लोगों को चमक गया? तो बस कैले हैमिल्टन में यही होता है कि आप ए माइनस लैम्डा आई को जीरो करो, एक इक्वेशन आएगी, उसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, ए को सेटिस्फाई करा दो, एक इक्वेशन आएगी, उसको यूज करके या तो ए इनवर्स निकाल सकते हो या बड़ी बड़ी पावर निकाल सकते हो। दो ही इसके एप्लीकेशन है, या तो इनवर्स निकालने के लिए या फिर हायर पावर निकालने के लिए, ठीक है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, jee main का क्वेश्चन करते हैं, इसको ट्राई करो। तो ये तो टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स गिवन है और इसको देख के समझ में आ रहा है कि भाई कुछ ना कुछ, मतलब इसमें ए इनवर्स निकाल के फायदा नहीं है, आपको ए इनवर्स निकालना है but as a function of A and I. तो क्या चमका, ये फंक्शन फंक्शन कब खेलते हैं, Cayley Hamilton theorem, characteristic equation से बात बनेगी यहाँ पे। तो बस आप यहाँ पे कर दो one minus lambda, four minus lambda, और इधर टू और माइनस वन, इसको कर दो जीरो, इसको जीरो करेंगे, one minus lambda four minus lambda plus two equal to zero. तो ये बेसिकली आपका आ गया lambda square minus five lambda plus four plus two, तो सिक्स आ जाएगा इक्वल टू जीरो। तो this is your characteristic equation. और ये जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है उसमें ए पुट कर दो, तो ए पुट कर देंगे तो ये आ गया। और अगर ये आ गया तो ए इनवर्स कैसे निकालेंगे, ए इनवर्स निकालने के लिए पूरे को मल्टीप्लाई कर दो, ए इनवर्स है तो ये बन जाएगा ए, ये बन जाएगा फाइव आई, यहाँ पे आ जाएगा six A inverse equal to zero. इन सबको उधर भेजो तो यहाँ से सिक्स ए इनवर्स, इसका वैल्यू कितना आएगा, तो इसका वैल्यू आएगा फाइव आई माइनस ए, ये आ जाएगा, ठीक है। ये फाइव आई इधर जाएगा, ए भी इधर जाएगा, और डिवाइड बाई सिक्स कर दो, तो five by six I minus one by six A, ये आ गया ना बेसिकली आपके पास। अब कंपेयर कर लो, क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, क्वेश्चन में आपको गिवन है A inverse is equal to alpha I और प्लस बीटा ए। तो बस what is the value of alpha, what is the value of beta, compare कर लो। तो अल्फा का वैल्यू है फाइव बाई सिक्स और बीटा का वैल्यू है माइनस वन बाई सिक्स। तो चमका तो अल्फा बीटा आ गया, तो यहां पर सब्सटीट्यूट कर दो। What is the final answer, alpha plus beta कितना आ रहा है, अल्फा माइनस बीटा कितना आ रहा है, अल्फा माइनस बीटा आ रहा है वन, सिंस ये वन आ रहा है, option D is the answer. ये चमक गया ना, अल्फा बीटा दोनों का वैल्यू पुट कर दो, तो option D is the final answer. चमका होगा मेरे ख्याल से, ठीक है, सिंपल। और ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, चलो इसको ट्राई करना। अगेन यहाँ पे पूछा है कि P की पावर कितना करे, ये कैपिटल P है, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है this is capital P की पावर n, इसको करेक्ट कर लो, कैपिटल P की पावर n, मतलब P की पावर कितना करे ताकि ये आ जाए, तो आपको अलग अलग पावर निकालनी पड़ेगी। तो पहले आप P स्क्वायर निकालो, P क्यूब निकालो, P की पावर फोर निकालो, P की पावर फाइव निकालो, P की पावर सिक्स निकालो, सेवन निकालो, एट निकालो, तब तक निकालो जब तक ये five I minus eight P नहीं आ जाता है। तो n का वैल्यू कितना हम ले ले ताकि five I minus eight P आ जाए। मतलब अगेन आपको ये तो क्लियर कट दिख ही गया कि भाई कुछ ना कुछ फंक्शन है, तो केले हैमिल्टन तो लगेगा ही, इतना तो क्लियर है ना कि भाई P raise to something is as a function of P and I, तो फंक्शन है तो केले हैमिल्टन लगाओ पहले तो, ठीक है। तो पहले के, केले हैमिल्टन यूज करो, उसके बाद बात करते हैं, <laughs> ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बता दो एटलीस्ट, फाइन। <clears throat> तो यहां तक पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन चलो मैं निकाल ही देता हूं। यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस लैम्डा।
Minus three minus lambda minus one और फाइव, ठीक है, ये आ रहा है, इसको जीरो कर दो। So two minus lambda minus three minus lambda plus five equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से बनेगा minus six minus two lambda plus three lambda plus lambda square plus five equal to zero. तो lambda square plus lambda minus one equal to zero, मतलब P square plus P minus I equal to zero, ये आ रहा है। इसका मतलब पी स्क्वायर कितना आ गया, पी स्क्वायर का वैल्यू आ गया, इसको उधर भेजो तो आई माइनस पी, तो ये आ गया पी स्क्वायर का वैल्यू। तो पी क्यूब निकालो, तो पी क्यूब आएगा पी इंटू पी स्क्वायर, तो पी इंटू पी स्क्वायर, ठीक है, तो ये बन जाएगा पी माइनस पी स्क्वायर। अब पी स्क्वायर का वैल्यू फिर पुट करो, तो पी स्क्वायर का वैल्यू फिर से है आई माइनस पी, तो ये एक्चुअली आपके पास आ जाएगा टू पी माइनस आई, चमका। तो ये तो पी स्क्वायर का वैल्यू आ गया। अब पी स्क्वायर का वैल्यू मैच कर रहा है क्या, नहीं कर रहा है ना, तो अब पी क्यूब निकालो, तो पी क्यूब निकालना जरा, पी रेस टू थ्री, तो होता है पी इंटू पी स्क्वायर, तो पी इंटू पी स्क्वायर का वैल्यू कितना है टू पी। अच्छा पी पी क्यूब तो निकाल दिया ना, पी रेस टू फोर निकालो, सॉरी, ठीक है, पी रेस टू फोर, तो पी रेस टू फोर कितना आएगा, पी इंटू पी क्यूब, तो पी क्यूब का वैल्यू कितना है टू पी माइनस आई, ये एक बार कैलकुलेट करना, तो ये बन जाएगा two P square minus P, तो ये आ जाएगा टू, और पी स्क्वायर का वैल्यू फिर से, तो पी स्क्वायर का वैल्यू है आई माइनस पी, ठीक है, ये और माइनस पी, तो अल्टीमेटली ये आ गया two I minus three P, ये आ रहा है। अगेन मतलब इससे मैच नहीं कर रहा है, अगर इससे मैच नहीं कर रहा है तो और आगे बढ़ो, पी रेज टू फाइव निकालो, तो that will be P into P raise to four, तो P into P raise to four कितना है two I minus three P, ठीक है, ये कैलकुलेट करोगे तो two P minus three P square, और पी स्क्वायर का वैल्यू फिर से पुट करो, पी स्क्वायर का वैल्यू है आई माइनस पी, तो अल्टीमेटली ये आ गया two P minus three I plus three P, तो फाइव पी तो आ गया, लेकिन थ्री आई आ रहा है, तो अभी भी ये मैच कर रहा है क्या, अभी भी मैच नहीं कर रहा है, तो और आगे बढ़ो, <laughs> ठीक है, और आगे बढ़ो। अब आप निकालो पी रेस टू सिक्स, तो पी रेस टू सिक्स, तो P into P raise to five, ये आ जाएगा P into P raise to five कितना, five P minus three I, तो यहाँ पे बन जाएगा five P square, P square का वैल्यू है आई माइनस पी, ठीक है, and minus three P, yes, तो ये आ गया, तो ये आपका आ गया five I minus eight P, तो बस what is the answer, N equal to six, समझ गया ना, ये वही आ गया five I minus eight P. तो एन का वैल्यू कितना ले लोगे?
एन का वैल्यू सिक्स ले लोगे तभी बात बनेगी, अदरवाइज बात नहीं बनेगी। चमक गया ना, मतलब अल्टीमेटली आपको पी की बड़ी बड़ी पावर्स कैलकुलेट करनी पड़ेगी, तभी पता चलेगा कि भाई कौन सी पावर पे कितना आएगा। यस, अगर आप पैटर्न देख सकते हो तो बहुत बढ़िया, पैटर्न नहीं देख सकते हो तो ये फिर सारे निकालने पड़ेंगे। यस, यस और नो, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हो गया, ये JEE 2005 JEE advance का क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो, है ना। मतलब JEE एडवांस कहना भी गलत हो गया क्योंकि 2005 में जो पेपर था वो आ, अलग होता था ना, iit अलग था, ए आई ट्रिपल ई अलग था। तो बेसिकली iit का आप समझ लो, iit 2005, ठीक है। कैसे करेंगे ये वाला, इसमें ए इनवर्स निकालना है और जो ए इनवर्स है वो कुछ एक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसा है, मतलब that is the function of A and I. तो क्या चमका, आपको ए इनवर्स तो निकालना है लेकिन वो adjoint A by determinant A मत कर देना, ठीक है। वो तो फिर ए इनवर्स का वैल्यू आ जाएगा कि what is the matrix, but आपको मैट्रिक्स नहीं चाहिए, आपको तो चाहिए in terms of A and I. तो केले हैमिल्टन, ठीक है। तो आप यहाँ पे सबसे पहले जो भी आपका मैट्रिक्स है उसमें से, है ना, ये माइनस कर दो लैम्डा, इधर जीरो जीरो वन और जीरो जीरो माइनस टू, ठीक है। तो इसको आप जीरो कर दो, इसको जीरो करेंगे तो कितना आएगा, इसके अबाउट ओपन कर लो तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस लैम्डा है यहाँ पे और उसके साथ आ जाएगा one minus lambda into four minus lambda plus two, तो ये आ गया इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो वन माइनस लैम्डा और इधर आपका बन जाएगा lambda square minus five lambda, ठीक है, प्लस सिक्स आ जाएगा, this is equal to zero, ठीक है। सिंप्लीफाई करो, उसके बाद ये आएगा फिर lambda square minus five lambda plus six minus lambda cube plus five lambda square और minus six lambda equal to zero. तो बेसिकली लैम्डा क्यूब और माइनस सिक्स लैम्डा स्क्वायर और प्लस इलेवन लैम्डा, ठीक है, और plus six minus six equal to zero. ये आ रही क्या कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, मतलब सॉल्व आप कर लेना खुद से, बट ये आएगी, ठीक है। सॉल्व आप खुद से करना, मेरे वाले में कुछ नहीं समझ में आएगा, <laughs> ठीक है। तो A cube minus six A square plus eleven A minus six I, this is equal to zero. ये आ गया ना। अब ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो ए इनवर्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा A square minus six A plus eleven I minus six A inverse equal to zero. अब इसको इधर शिफ्ट कर दो तो A square minus six A plus eleven I This is equal to A inverse और सिक्स जाएगा नीचे तो वन बाई सिक्स हो गया। बस अब कंपेयर कर लो, तो कंपेयर करोगे तो सी का वैल्यू कितना दिख रहा है आपको, ये जो ए का कोएफिशिएंट है ना, तो सी का वैल्यू दिख रहा है माइनस सिक्स दिख गया, और यहाँ पे इलेवन है, मतलब बेसिकली डी का वैल्यू कितना है, तो डी का वैल्यू है इलेवन, तो माइनस सिक्स और इलेवन, माइनस सिक्स और eleven, option C is the answer. चमका कि नहीं? तो बस आपको क्या करना है, A minus lambda I characteristic equation आएगी, सेटिस्फाई कराओ, ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करो, कंपेयर कर लो, आंसर खत्म। ठीक है, सिंपल ना। और आगे बढ़ते हैं, ये आप खुद से ट्राई करो। चलो अगेन आपको ए इनवर्स निकालना तो है, लेकिन as a function of A and I, सारे ऑप्शन देख लो आप। तो ए और आई का फंक्शन है ना, तो ए इनवर्स नहीं पूछा है, they are they are asking you A inverse as some function of A and I. तो कैले हैमिल्टन लगा दो आप एक बार, ठीक है, इसमें कैले हैमिल्टन लगा के फाइनल आंसर बताना एक बार कितना आ रहा है। या ये आप होमवर्क में ट्राई कर लोगे क्या? इसको होमवर्क कर देते हैं, अगर ये आप होमवर्क में ट्राई कर लोगे तो yes that was the last question. ठीक है, तो आप होमवर्क में ट्राई कर लेना और बता देना जो भी आंसर आ रहा है, कमेंट करके बता देना डेफिनेटली। ठीक है, बट I hope कि आज का जो वन शॉट है उसमें डेफिनेटली आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से आप वीडियो देख सकते हो। एंड डेफिनेटली मतलब मैट्रिसेस का भी देख लेना अगर किसी ने नहीं देखा है तो। मैट्रिसेस एंड determinants अब फाइनली कंप्लीट है, तो दोनों चैप्टर्स आप देख सकते हो। प्लेलिस्ट अभी अपडेट हो जाएगी, शॉर्ट नोट्स इसके बना लेना, स्पेशली जो क्रैमर्स रूल है, कैले हैमिल्टन थियरम है, प्रॉपर्टीज है determinants की, ये सारी स्पेशल determinants है, ये सारी चीज़ें बार बार रिपीट होती है। तो जो भी रिपीटेड क्वेश्चन है उस पर ज़्यादा फोकस करना और जो छोटे मोटे टॉपिक्स है उस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना। ठीक है, तो स्मार्टली थोड़ा करो क्योंकि टाइम अभी कम बचा है। पीवाईक्यूज वगैरह आप प्रैक्टिस कर सकते हो, हालांकि मोस्टली आप देखोगे बहुत सारे पीवाईक्यूज तो हमने ऑलरेडी कर लिए, रिमेनिंग जो पीवाईक्यूज है उसको आप प्रैक्टिस कर लो अपने एंड से, ताकि यहाँ पे आपसे सारे क्वेश्चन बन जाना चाहिए। ठीक है, तो एक बार आई थिंक थ्योरी की प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा ट्विस्ट नहीं आता है, ऑलमोस्ट सिमिलर क्वेश्चन ही आते हैं, स्पेशली jee main में तो आप सिमिलर क्वेश्चन ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। एडवांस में हाँ आप मतलब ऐसा कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हो कि डिटर्मिनेंट के साथ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नंबर मिक्स कर दिया, या थोड़ा सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन या ट्रिग्नोमेट्री मिक्स मिक्स कर दिया, है ना। हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन देखे एडवांस के जिसमें ट्रिगो था, या बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन भी देखे जिसमें जैसे 2016 का था, 2010 का था, जिसमें कॉम्प्लेक्स नंबर मिक्स था। तो एडवांस में मिक्स करने के फुल चांसेस है, बट jee main में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं जो आप एक टॉपिक से ही आएगा, जो आप डायरेक्टली आंसर कर सकते हो। ठीक है, यस, चलो बाकी डेफिनेटली आप यहाँ पे शॉर्ट नोट्स बना लेना। Live daily dot me slash atoms पे आपको पूरा कंटेंट मिल जाएगा। एंड डेफिनेटली आप यहाँ पे एक चीज़ और करना है ना, शॉर्ट नोट्स तो बना ही लो, एंड uh, इसके साथ साथ आप रिविजन करते रहना, ठीक है, जो भी पुराने टॉपिक्स है, क्योंकि अब ऑलमोस्ट हमारे दो ही चैप्टर बचे हैं, स्टैटिस्टिक्स और रीजनिंग, बाकी सारे चैप्टर्स हमने कवर कर दिए। तो जो पुराने पुराने चैप्टर्स है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपने ऑलरेडी देख रखा है बट फिर भी उसको एक बार, दो बार, तीन बार रिवाइज करने की ज़रूरत है, क्योंकि जैसे जैसे ये एक्सटेंड होता जा रहा है, सबको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिलता जा रहा है, ज़्यादा टाइम मिलेगा तो कंपटीशन ऑब्वियसली थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज होगा। तो आपको मल्टीपल टाइम्स रिविजन करना है ना, एक ही चैप्टर को दो तीन बार देख लो, अच्छे से समझ में आना चाहिए, सारे कॉन्सेप्ट जो होते हैं ना एकदम दिमाग में घुस जाने चाहिए। आज हमने कैले हैमिल्टन थियरम पढ़ा तो वो डायरेक्टली एग्जाम में उसका क्वेश्चन आएगा, उस टाइम पे आप उस स्टेट ऑफ माइंड में होने चाहिए कि आपसे हो जाए वो क्वेश्चन, ठीक है। तो उतना रिवीजन आपको करना पड़ेगा कि ये नेचुरल हो जाए, मतलब कि अगर ऐसा कुछ फंक्शन आ गया तो आपको पता ही होना चाहिए कि इसमें यही लगाना है और इसका कोई उपाय नहीं है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। और अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आओगे तो definitely it will help you, है ना। यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स की क्लासेस है, है ना, आप यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स, मल्टीपल बैचेस को फॉलो कर सकते हो। Total 75 plus educators are there, best of the best educators है। Vibrant classes, Bansal classes, Nucleus, China batch आपका स्टार्ट हो गया है जिसमें चैतन्य और नारायणा के एजुकेटर्स है। तो आपको फुल ऑन जितने भी best of the best educators है वो सारे एक प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे। मल्टीपल बैचेस है, बहुत सारे रिविजन कोर्सेज है, क्रैश कोर्सेज है, jee main का अलग है, एडवांस के अलग है, वो सारे कोर्सेज का आपको एक्सेस मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात ही यही है कि यहाँ पे आप मल्टीपल कोर्सेज को फॉलो कर सकते हो, आप किसी भी एक सिंगल बैच को कभी भी सब्सक्राइब नहीं करोगे, ठीक है। तो आप अगर एक साल का या दो साल का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो एक साल दो साल तक आप जितनी भी क्लासेज है, जितनी भी टेस्ट सीरीज है, जितने भी डाउट क्लासेज है, है ना, सारे फीचर्स का आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। इवन आप लास्ट ईयर की रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो, इस साल के जो कोर्सेज है उसके लाइव क्लासेस आप देख सकते हो। तो आप मल्टीपल एजुकेटर्स का आपको एक्सेस यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। बाकी अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो मेरे ख्याल से अभी बेस्ट टाइम चल रहा है, अभी offers are also going on. कैसे लेना है, सबसे पहले आपको अनअकैडमी का जो लर्निंग ऐप है उसको इंस्टॉल करना है, डाउनलोड कर लो, अकाउंट क्रिएट कर लो, आपको अपना गोल सिलेक्ट करना है, iit jee, इधर प्लस पे चले जाना, वहां पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिख जाएंगे। यहाँ पे आप कोड एंटर कर देना and that code is NVLIVE, ठीक है। इसको आप एंटर करोगे तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो NVLIVE is the code, इसको डेफिनेटली आप अप्लाई कर देना। अभी अपना मंजिल बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। मंजिल बैच में मैं एक बार फटाफट आपको बता देता हूँ, हम इलेवेंथ के सारे चैप्टर्स कवर करेंगे, है ना, जैन, फेब और मार्च, ये तीन महीने के अंदर अंदर हमारा टारगेट है कि इलेवेंथ के जितने भी चैप्टर्स होते हैं, एकदम हमने यहाँ पे स्टार्ट किया है सेट्स के साथ। सेट्स, बेसिक मैथमेटिक्स, इनइक्वालिटीज, ये सारी चीज़ें हम अभी पढ़ रहे हैं और एकदम एडवांस लेवल तक इसको लेके जाएंगे। बट तीन महीने के अंदर जितने भी चैप्टर्स आपके हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, सभी सारी चीज़ें इसमें कवर होने वाली है, है ना, मंजिल बैच में। तो तीन महीने में आपका प्रॉपर रिवीजन हो जाएगा। तो जो भी 22 एस्पिरेंट है वो मंजिल बैच को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ रैपिड रिवीजन बैच को भी फॉलो कर लो, वहां पे आपके ट्वेल्थ के टॉपिक कवर हो जाएंगे। मंजिल बैच में आपके इलेवेंथ के टॉपिक कवर हो जाएंगे। तो दोनों आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ का जो रिवीजन है वो पैरेलली चलता रहेगा, ठीक है। बाकी जो 23 एस्पिरेंट है उनके लिए भी काफ़ी अच्छा मौका है कि अगर आप अभी तक आपने मान लो इलेवेंथ के टॉपिक्स उतने अच्छे से नहीं पढ़े या पढ़े हैं बट उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, है ना, तो इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स का इसमें रिविजन हो रहा है। तो जो 23 एस्पिरेंट्स है वो भी डेफिनेटली इसमें आ सकते हैं। ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स के लिए मंजिल बैच में तीन महीने में आपका इलेवेंथ का रिवीजन खत्म हो जाएगा। फिर आपका ट्वेल्थ का जो नया बैच है, अगले साल का जो बैच है वो भी स्टार्ट हो जाएगा, जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। तो जल्दी स्टार्ट होगा तो जल्दी खत्म भी हो जाएगा, तो आपको ज़्यादा टाइम मिलेगा रिवीजन के लिए, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरे ख्याल से जो भी 22 एस्पिरेंट है, है ना, आप यहाँ पे छः महीने का सब्सक्रिप्शन अगर इंश्योर कर लोगे तो आपको मंजिल बैच का एक्सेस मिल जाएगा, आपको रैपिड रिवीजन का एक्सेस मिल जाएगा, मॉक टेस्ट सीरीज का एक्सेस मिल जाएगा, है ना। तो ये सारी चीज़ों का एक्सेस आपको मिल जाएगा, तो आपको इसका बेनिफिट तो डेफिनेटली होगा। इनफैक्ट बहुत सारे और भी जेई एडवांस का क्रैश कोर्स है, jee main का लास्ट मिनट रिवीजन कोर्स है, तो इन सब का आपको एक्सेस मिलता है। आप मेरी प्रोफाइल पे जाके देखोगे अनअकैडमी के ऊपर तो डेफिनेटली बहुत सारे कोर्सेज आपको दिख जाएंगे। थ्योरी कोर्सेज भी है, प्रैक्टिस कोर्सेज भी है, क्रैश कोर्स है, रिविजन कोर्स है, डिटेल कोर्स है। तो जो भी आपको देखना है उसके हिसाब से आप देख सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। तो 22 एस्पिरेंट के लिए छः महीने का बेस्ट रहेगा अभी के लिए, और जो 23 एस्पिरेंट है उनके लिए 18 मंथ का बेस्ट रहेगा, ठीक है। जितना भी टाइम बचा है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। NVLIVE यूज कर लेना ताकि Maximum DISCOUNT मिल जाए। बाकी ऑफर अभी चल रहा है twenty three, ten, twenty four plus three है, एटीन प्लस टू है, ठीक है। तो डेफिनेटली इसको आप यूटिलाइज कर सकते हो। Twelfth January is the last date, उससे पहले आपको यहाँ पे परचेज करना पड़ेगा। ट्वेंटी फोर प्लस थ्री और एटीन प्लस टू, ठीक है। ये प्लस का ऑफर है, आइकॉनिक में नहीं है। ये प्लस का सब्सक्रिप्शन जो भी है उसके लिए वैलिड है iit jee कैटेगरी में, ठीक है। बाकी प्लस और आइकॉनिक में डिफरेंस क्या होता है, तो देखो प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिलती है, सारी क्लासेस आप लाइव अटेंड कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपने क्लास मिस कर दी तो आप रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो। वीकली बेसिस पे आपकी टेस्ट सीरीज होती है, है ना, तो आप टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हो, आपको एनालिसिस मिल जाएगा, है ना, जिसको आप फर्दर इंप्रूव भी कर सकते हो। You will get unlimited access of all the educators. Structured courses होते हैं जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। बाकी Iconic is the super set of plus, जिसमें आपको प्लस वाले फीचर्स तो मिलेंगे ही, साथ ही साथ आपको वन ऑन वन गाइडेंस मिल जाएगा, आपको एक पर्सनल कोच असाइन किया जाएगा। ये जो पर्सनल कोच है वो आपको गाइड करेंगे, इंश्योर करेंगे कि आपकी जो ऑल इंडिया रैंक है वो काफी अच्छी आए। टेस्ट का एनालिसिस आपको इसमें मिलता है जो कि प्लस में नहीं है। एक्सपर्ट गाइडलाइंस जिसमें बहुत सारे वर्कशॉप्स आपको मिल जाते हैं, ठीक है, तो वो भी आप अटेंड कर सकते हो। ऑल इंडिया के जितने भी टॉपर्स है वो भी आ-, आके आपको गाइड करते हैं, और जितने भी टॉप एजुकेटर्स है उनका भी गाइडेंस आपको मिल जाएगा, ठीक है। स्टडी मटेरियल, तो स्टडी मटेरियल में जितना भी स्टडी मटेरियल है वो आपको हार्ड कॉपी में मिल जाएगा, आपके एड्रेस पे डिलीवर किया जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, हर एक सब्जेक्ट की हर, हर एक चैप्टर की बुकलेट है, वो सारी बुकलेट्स आपको मिल जाएगी। Complete study material of IIT JEE वो आपको मिल जाएगा। इनफैक्ट ये जो स्टडी मटेरियल है वो आजकल छः महीने के साथ भी, अगर आप छः महीने का भी आइकॉनिक खरीदते हो तो उसमें भी आपको मिल रहा है, ठीक है। बाकी स्टडी प्लानर है जिसमें आपको बाई वीकली रिव्यूज मिल जाते हैं, प्रॉपर आपका टाइम टेबल बनेगा जिससे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो बेस्ट सब्सक्रिप्शन इज आइकॉनिक, अगर आप उसको अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो प्लस वाला भी ले सकते हो, बाद में यू कैन अपग्रेड, ठीक है, बाद में अपग्रेड करने का ऑप्शन भी है। बाकी ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज आपकी चल रही है, हर संडे को दो बजे आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। इसमें बहुत सारे प्राइजेज है और सबसे अच्छी बात है कि जैसे ही आपका टेस्ट खत्म होगा वैसे ही आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, इनफैक्ट वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो वीडियो सॉल्यूशन के थ्रू आप एनालाइज कर सकते हो कि क्या क्या गलतियां आपने करी थी, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, ठीक है। NVLIVE यूज करके इसमें एनरोल कर लेना, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा अनअकैडमी प्रोडिजी का एग्जाम होने वाला है, ठीक है, तो डेफिनेटली इसमें आपके पास मौका है कि मतलब you can win education for life. आप कॉलेज में भी जाते हो तो कॉलेज की जो फीस है वो भी अनअकैडमी भरेगा, बट इसमें आपकी अच्छी रैंक आनी चाहिए। अनअकैडमी प्रोडिजी का जो एग्जाम है वो ट्वेंटी थर्ड को है, सुबह दस बजे आप ये एग्जाम दे सकते हो। सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, IIT सारे ये दे सकते हैं, ठीक है। इलेवेंथ, ट्वेल्थ सबके लिए एग्जाम है। यस, इसमें आपको बहुत सारी एक्साइटिंग स्कॉलरशिप्स है, रिवॉर्ड्स है, and definitely you can compete at all India level. तो ये अनअकैडमी प्रोडिजी में आप डेफिनेटली पार्टिसिपेट कर लो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप अभी का अभी इसमें एनरोल कर सकते हो, ठीक है। यूज द कोड NVLIVE ताकि आपको इ-, इसको अनलॉक कर लेना। बेसिकली अनलॉक करने के लिए आपको एक कोड रिक्वायर्ड होता है, तो आप वहां पे NVLIVE को यूज कर सकते हो, ठीक है। बाकी ये प्राइजेस है, यस। और अनअकैडमी कॉम्बैट होता है हर संडे को सुबह ग्यारह बजे, इसमें भी आपको बहुत सारी स्कॉलरशिप्स और प्राइजेस मिल जाएगी, ठीक है। यस, चलो बाकी मिलते हैं अगली क्लास में। तो स्टैटिस्टिक्स और रीजनिंग का जो वन शॉट है वो भी फिर हम बहुत जल्दी करेंगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care, bye.